होगी या नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। सफल व्यक्ति भी आप में से ही है, ऐसा तो नहीं अलग से आते हैं। वही चीज़ वो पढ़ रहे हैं, वही आप पढ़ रहे हो, अंतर क्या है? सबसे बड़ी चीज़ होती है आकलन करना। क्या पढ़ रहे हो कोई फर्क नहीं पड़ता, कैसे पढ़ रहे हो, जो आप पढ़ रहे हो उसमें से आपने कितना ऑब्जर्व किया। देखो सफलता की ये कहानी नहीं होती सर मैं चौदह घंटे पढ़ रहा हूं। आपने यदि पांच घंटे पढ़ाई की, छोटा सा उदाहरण है और आपको लगेगा कि वास्तविकता है आज के जीवन की, आपने यदि पांच घंटे पढ़ाई की और आप सफल हो गए तो निश्चित है आने वाला व्यक्ति जो आपसे गाइडेंस मांगेगा आपके शब्द चेंज हो जाएंगे। आप पांच घंटे नहीं बताओगे। आपसे अगर किसी ने पूछा भाई आपको सफलता प्राप्त हुई कैसे हुई, तो आप उस पांच घंटे को सीधा बारह और चौदह पे लेके जाओगे कि मैं बारह घंटे पढ़ता था, चौदह घंटे। पढ़ाई के समय से सफलता का कोई वो नहीं है, लिंक नहीं है। आप कितना पढ़ रहे हो, कम पढ़ रहे हो, उसको सीख पा रहे हो, नहीं सीख पा रहे, मेन चीज है ये। आप बारह घंटे पढ़े और बारह घंटे में आप ऑब्जर्व ही नहीं कर पाए, उस बारह घंटे पढ़ाई का क्या मतलब? आप पांच घंटे पढ़े लेकिन पांच घंटे का आपको पता है कि मैंने क्या पढ़ा, क्या मेरे को समस्याएं आई, तो वो पढ़ाई आपके काम की है। जो भी पढ़ रहे हो सिलेबस के अकॉर्डिंग, सबसे मेन चीज। सबसे बड़ी समस्या आजकल देखिए इतने सालों में स्टूडेंट की, सर ये भी हो सकता है, जो अपने हाथ में उसकी चिंता नहीं है, क्योंकि आपको पता है हर एग्जाम पैटर्न में बहुत बड़ा बदलाव आ चुका है। पहले की स्थिति और आज की स्थिति में बहुत ज़्यादा अंतर है। पहले आपने कोई रट लिया तो भी काम चल जाता था, अब क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा। अब आपको समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, अब रटने से काम नहीं चलेगा। समझने सीखने में सबसे बड़ी चीज़ होती है कि अपन कितना कवर कर पा रहे हैं। आप कोई भी एग्जाम पैटर्न उठा के देखना किसी भी भर्ती का, सिक्सटी परसेंट के आसपास क्वेश्चन वो आते हैं जो आपने कहीं ना कहीं पढ़ा है, आपने क्लास में पढ़ा हो, आपने कोई बुक पढ़ी हो वहां पढ़ा हो, आसानी के साथ मिलने वाले क्वेश्चन हर भर्ती में बीस से पच्चीस क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो आप अच्छे लेवल पे यदि पहुंचे हो तो आपको वो मिलेंगे। हर भर्ती में दस से बीस परसेंट क्वेश्चन वो आते हैं जो आपको ऐसा लगता है कि ये पता ही नहीं कहां से आए हैं। अब हमारी आदत क्या होगी, दस परसेंट को कवर करने के लिए सिलेबस को इतना ज़्यादा लेंदी कर लेते हैं कि हमसे कवर नहीं हो पाता। और ये आपको अच्छे से पता है, एक बार कितना ही पढ़ लेना याद नहीं होता। ऐसा हो सकता है कि मैं आपको आज आठ दस बुक्स बता दूं और आप कह दो सर दस बुक्स मैंने पढ़ ली, क्या सफलता प्राप्त हो जाएगी? नहीं होगी। सफलता प्राप्त होती है रिवाइज करने से। जितनी ज़्यादा बार आप सिलेबस को निकालोगे, और सिलेबस कब निकलता है? जब आप अपने उस विषय को सिलेबस के अनुसार कवर करने की कोशिश कर रहे हो।
एक आप घबराया मत करो, जो मैंने देखा है किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी स्टूडेंट आता है, सर मैंने ये बुक तो पढ़ ली, अब कौन सी बुक पढ़ूं? बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि आप एक बुक को ही यदि चार से पांच बार पढ़ोगे तो आप सीख पाओगे। आज मैं आपको कोई भी चीज़ बताऊं, वही चीज़ दूसरा टीचर बताए, फिर उसके बाद आप तीसरे से पढ़ो, तो मेरे हिसाब से वो टॉपिक आपका खत्म हो चुका है, क्योंकि मेरे बोलने का समझाने का तरीका अलग था, दूसरे टीचर का बिल्कुल अलग था, तीसरे का बिल्कुल ही अलग था, आपका टॉपिक ही गायब हो गया। यदि मैं ही उस लाइन को तीन बार बोलता तो शायद आपको याद हो जाती। तो सिलेबस जो भी है उसी को बार बार रिवाइज करने की कोशिश करो। पढ़ाई की शुरुआत जो लोग पहले भी पढ़ चुके हैं उनको बहुत ज़्यादा जोर नहीं पड़ेगा शुरुआत करने में, लेकिन जिनकी शुरुआत ही आज कि भाई हम पहली बार किसी भर्ती को देखेंगे, शिक्षक बनने के लिए आप आए हो, तो सबसे पहले सिलेबस, सिलेबस को समय दो। अपनी आदतें ऐसी बना ली हमने, जैसे करंट जीके के हम कोई भी बुक पढ़ते हैं, लाते हैं, सबको पढ़नी पड़ेगी। एक महीने के लिए एक बुक आती है, भाई कोई भी आता है मंथली निकलती है, आप उसको लाओगे और दो दिन में पढ़ के खत्म कर दोगे, क्या आप सीख पाओगे? नहीं सीख पाओगे। डेली आदत बनाओ। सबसे पहली चीज कि आप कोई भी काम करने की पहले आदत तो डालो। आज आपको आज आए और आज ही मैं आपके बारह घंटे क्लास लगा दूं, पढ़ लोगे आप? नहीं पढ़ पाओगे। घर पर भी शुरुआत करो छोटे स्टेप से, दो घंटे चालू हुए, दो से तीन पे पहुंचोगे, तीन से चार पे। जब आप दो से चार पे पहुंचे वो आपका स्थायी टाइम है। अब आपको चार घंटे पढ़ना ही पड़ेगा, आदत हो गई। कहते हैं ना कोई भी गलत आदत छोड़ने के लिए इक्कीस दिन आप मत कीजिए, उस आदत को छूट जाती है, और आपने इक्कीस दिन लगातार कर ली, वो आदत अपने आप आ जाती है। तो पढ़ाई भी एक आदत हो गई, पढ़ने की आदत डालो। आदत कैसे डालोगे? छोटे छोटे टारगेट लेके चलो कि दो घंटे का टारगेट है मेरा, दो घंटे कंप्लीट होना चाहिए। टारगेट कभी भी मिस नहीं होना चाहिए, क्योंकि टारगेट मिस करने का मतलब है आप में जिद और जुनून की अभी कमी है। चार घंटे पढ़ना है, आपको लग गया कि आज शाम को मेरे को कोई काम है, सुबह चार घंटे पढ़ो, शाम को काम करने में मजे भी आएंगे। और यदि आपके अंदर थोड़ा सा जुनून है और यदि आप नहीं पढ़ पाए चार घंटे, तो आप काम भी नहीं कर पाओगे अच्छे से। तो सारी चीज़ें आपको पता है, लेकिन आप कई बार भावनाओं में बह जाते हो और गलत रास्ते की तरफ अग्रसर हो जाते हो। आपके साथ आपके ही सपने नहीं जुड़े हुए, परिवार के भी सपने, उन माँ बाप के भी सपने जो आपके लिए बहुत बड़ा संघर्ष कर रहे हैं। करते नहीं करते माँ बाप संघर्ष? और मेरे हिसाब से उनसे बड़ा अपने जीवन में कोई होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि वही माँ है, चाहे खुद भूखी रहेगी लेकिन आपकी सारी शर्तों को और सारी आपकी आकांक्षाओं को पूरा करने की कोशिश करेगी। पढ़ाई का सबसे पहले सिलेबस, सिलेबस में अपन को करना क्या है, हर स्टूडेंट की अलग अलग रणनीति होती है। कभी भी कोई भी चीज भेड़ चाल के अनुसार मत चलना।
मैं सबको ध्यान में रखते हुए आपको कुछ समझाऊं तो मेरे द्वारा समझाया हुआ, मेरे द्वारा बताई हुई कोई भी बात हर स्टूडेंट पर हंड्रेड परसेंट सही साबित नहीं हो सकती। सुनो सबकी, अपना उसको जो आपके लिए सर्वोत्तम है। मैंने कहा लिख के पढ़ा करो, अब हर स्टूडेंट की लिख के पढ़ाई नहीं होती। आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो बिगर बोले याद ही नहीं होता। आते हैं ना ऐसे स्टूडेंट, आपने एग्जाम हॉल में भी देखा होगा, लगे हुए होते हैं, वो क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो हर स्टूडेंट की अलग अलग रणनीति होती है, लेकिन केवल रणनीति बनाने से भी काम नहीं चलेगा। मैं देखता हूं बहुत ज़्यादा स्टूडेंटों के एक पेपर लगा होता है जहां पढ़ते हो उस स्थान के आगे, उसमें समय लिखा होता है चार से पाँच हिंदी पढ़नी है, पाँच से छः राजस्थान जी के पढ़नी है। अब 90 परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जिनसे ना तो चार बजे जगा जाता और ना आज तक हिंदी पूरी हुई। ऐसा बता दो, ऐसा है या नहीं है? ऐसा ही है। पढ़ने का कभी भी समय नहीं होता, पढ़ने का कभी भी समय नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि आपको ये नहीं पता कि आप कितने बजे सोओगे, नौ बजे सोओगे, दस बजे सोओगे, क्योंकि चार बजे तभी संभव है जब आप दस बजे तक सो चुके हो। अब आप सोए ही दो बजे हो तो ये टारगेट तो खत्म हो गया, ये टारगेट तो खत्म हो गया, इसका मतलब आप अगले दिन पढ़ोगे ही नहीं। तो पढ़ने का कोई समय नहीं होता। हाँ, समय में एक सबसे बेहतर चीज होती है, जिस समय आपको लग रहा है कि मेरा मन कर रहा है, उस समय आपकी ऑब्जर्व करने की क्षमताएं सबसे ज्यादा हैं। हम लोग खूब पढ़ते हैं, आप लोग जबरदस्त मेहनत करते हो। एक लाइब्रेरी का क्रेज बड़ा जबरदस्त चल रहा है आजकल, और लाइब्रेरी में स्टूडेंट जाता है और वो सीधा वो निकालता है समय, सीधा बताएगा सर सात बजे जाता हूँ, नौ बजे आता हूँ, चौदह घंटे की पढ़ाई चल रही है। यही है ना? ईमानदारी से बताओ, क्या वो चौदह घंटे पढ़ सकता है? संभव ही नहीं। आपकी भी क्षमताएं, ये भी एक मशीन ही है, ये भी काम करना, इसकी क्षमताएं इतनी नहीं है कि आप लगातार वर्क कर सको। चौदह घंटे पढ़ सकते हो दिन में, लेकिन आप लगातार नहीं पढ़ सकते। चौबीस घंटे में से चौदह घंटे निकालने होंगे। सबसे अच्छा है एक से डेढ़ घंटे, दो घंटे पढ़ो लगातार। पढ़ते समय एक चीज विशेष याद रखना, पढ़नी पढ़ने से काम नहीं चलेगा, मंथन करना भी जरूरी है। कोई भी चीज, आज आप किसी भी रास्ते से लगातार आ रहे हो, वह रास्ता आपको याद हुआ नहीं हुआ? हुआ। क्यों? क्या आपने याद किया?
आपने याद थोड़ी किया था कि इतने थोड़ा सा चलेंगे ब्रेकर आ जाएगा, याद नहीं किया वो हो गया, क्योंकि आपने अभ्यास किया है, आपने उसको समय दिया है। आप इसी क्लासरूम में लगातार बैठ रहे हो, क्लास ले रहे हो, आप इसका पूरा स्ट्रक्चर बता सकते हो, बता सकते हो? याद थोड़ी किया है, नहीं किया, मंथन किया है। पढ़ने का आपने कोई भी सब्जेक्ट पढ़ी, दो घंटे आपने कोई भी सब्जेक्ट पढ़ी, दो घंटे पढ़ने के बाद बुक क्लोज करो, बुक क्लोज करने के बाद पंद्रह से बीस मिनट उन दो घंटों को दो। क्यों? क्योंकि वो तो आपने सहायक सामग्री के द्वारा पढ़ा है, और जब तक सामने सहायक सामग्री होती है हमको कठिनाई होती नहीं है, बिल्कुल ही नहीं होती। अब इसको बंद करने के बाद आपने पंद्रह बीस मिनट में जब मंथन किया तो आपको पता लगा कि दो घंटे में कितना मैंने ऑब्जर्व किया, और जो ऑब्जर्व आपको पता लग रहा है वो स्थायी मेमोरी में है, आप उसको नहीं भूलोगे, कन्फर्म में नहीं भूलोगे। अब आप वापस से जब उसका रिवीजन करोगे तो निश्चित है स्टार्टिंग में आपका लास्ट फिफ्टी परसेंट टारगेट पहुंचेगा। दोबारा जब रिवीजन करोगे तो हो सकता है फिफ्टी से सेवेंटी पे पहुंच गए, और तीन और चार में जाके आप नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर कर पाते हो। अब नाइन्टी परसेंट जब हमारा सिलेबस कवर हो गया, अब आप भागदौड़ कर रहे हो इसके लिए, सब करते हैं। आपने कोई भी सब्जेक्ट बहुत अच्छे से पढ़ ली, उसके बाद आपके दिमाग में सिर्फ ये चल रहा है सर ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, आप इसको खो रहे हो। अब यहाँ से नेगेटिव होना स्टार्ट हो गया है। बताओ ऐसा होता है नहीं होता? तो ये सारी चीजें इनको सीखो, इनमें सुधार करो कि सिलेक्शन तो ये कराएगा, ये तो आपको रोकने के लिए बैठा है, ये तो आपको रोकने के लिए बैठा है, क्योंकि आप इसकी जब चिंता करोगे और इसके चक्कर में समय खराब करोगे तो निश्चित है यहां से भी फिर माइनस में जाओगे। हर एग्जाम में नॉर्मल रेशो यही रहता है सौ क्वेश्चन का, स्टैंडर्ड जो पेपर होता है सौ में से आप देख लेना, पेपर सॉल्व करने का भी एक तरीका होता है। फर्स्ट अटेम्प्ट में आपने जितने भी क्वेश्चन किए, जितने भी किए, कभी भी रेशो निकाल लेना, नाइन्टी परसेंट प्लस आपके सही हैं, कभी भी देख लेना आप। अब आता है आपकी अग्नि परीक्षा स्टार्ट होती है, क्योंकि आरपीएससी के हर एग्जाम में समय इतना होता है कि वो मजबूर करता है कि आप पेपर को फिर खोलो। दोबारा फिर पेपर खोला हमने, दोबारा फिफ्टी फिफ्टी आता है। अपने दस क्वेश्चन के तो पाँच छः सही निकलेंगे, चार पांच गलत ही जाएंगे। अब लास्ट जब ये चल रहा है ना आपका अंतिम चरण, इस अंतिम चरण में आप भावनाओं में बहते हो और आप माइनस में जाते हो। इसमें आप कोई तुक्का लग गया तो बात अलग है, नहीं हंड्रेड परसेंट नेगेटिव है।
क्यों? एक बार पेपर पढ़ा, दूसरी बार पढ़ा, क्वेश्चन तब भी नहीं हुआ, तीसरी बार में आंसर कैसे निकला आपका? भाई आप सोच के देखो, एक क्वेश्चन आप दो बार पढ़ चुके हो, लेकिन तीसरी बार में आप उसका ऑप्शन पे टिक कर रहे हो। आपको ऐसा लगता है क्वेश्चन मुझे आता है, मेरा पढ़ा हुआ है, लेकिन आपका दिमाग इतना काम नहीं करता, दो घंटे में दो बार पढ़ लिया, इसलिए थोड़ी सी जानकारी हो गई क्वेश्चन से, फिर आप उस पर आंसर गलत है। रिस्क लेनी पड़ेगी, लेकिन रिस्क वहां लीजिए जहां पर चार ऑप्शन में से दो का तो कंफर्म पता है कि ये गलत है, अब रिस्क ले सकते हो आप, चांस हैं। लेकिन आप इतने घबराए हुए हो कि चारों ऑप्शन का नहीं पता कौन सा सही है कौन सा गलत है, और उस पर रिस्क ले रहे हो। रिस्क थोड़ी है, वो तो तुक्का है भाई, चारों ऑप्शन का ही हमें कंफर्म नहीं है कौन सा कहाँ है, ये चीज है। तो पेपर अटेम्प्ट करते समय विशेष याद रखना है, पेपर दो ही बार करना होता है। जो क्वेश्चन को आपको कंफर्म हो गया कि इसका तो मुझे पता ही नहीं, किस सब्जेक्ट का यही नहीं पता, उस क्वेश्चन पे हाथों हाथ क्रॉस कीजिए, क्योंकि दोबारा वो आपको कहीं ना कहीं गुमराह करेगा। क्योंकि एग्जाम हॉल में प्रेशर होता है, ये आपकी गलती नहीं है, एग्जाम हॉल की गलती है कि वो ऑटोमेटिक कहते हैं ना, हम आपको कहेंगे रिलैक्स रहा करो, रिलैक्स एग्जाम हॉल में घुसने के बाद कोई रह ही नहीं सकता, वो प्रेशर आता है हमारे माइंड पे, कोई ना कोई ऐसा लगता है बैठा है। जैसे आप खूब बाइक चलाना जानते हो, बहुत अच्छे से जानते हो, कभी गलती नहीं हुई, पिताजी को पीछे बिठा लो बाइक पे और बैठने से पहले एक लाइन बुलवा लो, लाला आराम से चलियो, कोई गड़बड़ मत कर दीजिए, निश्चित आपसे गलती होगी ही होगी। वही एग्जाम हॉल है। एग्जाम हॉल में बैठने के बाद आपको बार बार ये सोच आ रही है माइंड में, क्वेश्चन गलत नहीं हो जाए, गलत नहीं हो जाए, गलती होगी ही होगी। एक सबसे बड़ी जो आपकी समस्या आ रही है बार बार, अभी भी देखने को मिली है, ऑप्शन चेंज करने की समस्या। ईमानदारी से बताना, आप सब लोग यहाँ शिक्षा के मंदिर में बैठे हो, जिन्होंने एग्जाम दिया है, जो भी एग्जाम अब तक दिए हैं, ऑप्शन चेंज करने के बाद क्या कमरे पे आके पछतावा नहीं होता पहले वाला सही था, क्यों चेंज किया? जब हमें हमारी गलती पता है और बार बार आपको क्लासरूम में बताया जा रहा है कि ऑप्शन चेंज मत क्या करो, फिर आप क्यों करते हो? यही तो है बस एग्जाम हॉल का पेशेंस, धैर्य रखना। क्या एक्चुअली होता क्या है कि लाइफ का ये माइंड का सिस्टम है, आप कहीं पर भी किसी भी रास्ते पे जा रहे हो और वो बहुत अच्छे से याद नहीं है, आप कहीं पर भी रुके और आपको लगा इसी गली में जाना है, माइंड ने एकदम सही बताया इसी गली में जाना है। अब आप यहाँ खड़े खड़े सोच रहे हो अगली गली और है क्या ये हो सकती है ये हो सकती है, अब आप वहां से चलते हो और आप यहाँ पहुंचते हो, ऑप्शन आप चेंज कर चुके हो, क्योंकि दिमाग भी आपका साथ कब तक देगा। आप जब भरोसा ही नहीं कर रहे हो उस पर, वो भी कह देता है भाई रहने दे तू अगली में चला जा। वो आपका क्या, आपने टिक को टिक तो कर दिया ए पे, सही है, कोई दिमाग नहीं लगाया। अब जब आप गोले काले करने पे आते हो ना, तो अब और दिमाग लगाते हो जबरदस्ती, ए ठीक नहीं लग रहा है इसमें, ए को हटाओ, डी कर दो। अब कमरे पे आके देखते हो, अरे ये तो गड़बड़ हो गई, ए सही था। अब आपको पता है एक क्वेश्चन हजारों स्टूडेंटों से पीछे लेके जा रहा है, एक ही क्वेश्चन हजारों स्टूडेंटों से पीछे, और वह क्वेश्चन जो आपका सही था। कठिन जो क्वेश्चन आता है एग्जाम हॉल में वो गलत हो जाए कोई अफसोस नहीं करना चाहिए। लेकिन आपकी गलतियां ये भी हैं, आप तीन तीन चार चार क्वेश्चन उनको गलत करके आ रहे हो जिनको आपसे सोते समय नींद में पूछा जाए ना इसका आंसर क्या होगा तो भी आप बता दो। अब वो गलती किसकी है भाई, वो गलती किसकी है? वो आपकी गलती आप हाथों से कर रहे हो। तो छोटी छोटी सी इसको कहते हैं रणनीति। क्या आप किस रणनीति के तहत आप पढ़ना चाह रहे हो, क्या आपने दिमाग में सोच रखा है? क्योंकि सफलता प्राप्त करना कठिन हो सकता है, असंभव नहीं है, क्योंकि असंभव आजकल कुछ भी नहीं है। आप एक टारगेट लेके यदि आगे बढ़ रहे हो तो निश्चित है आप असफल नहीं हो सकते। और यदि आप टारगेट को मिस कर गए तो फिर आपके सामने समस्या ही समस्या है। एक दिमाग में कभी भी ये मत सोचा करो सर मेरी परिस्थितियां, मैं देखते हैं स्टूडेंट आके बोलते हैं सर थोड़ी सी परिस्थिति विपरीत है। शायद आप में से, आपके साथ मैं भी इंक्लूड हूं, ऐसा कोई इंसान नहीं होगी जिसकी परिस्थिति आपके साथ चल रही है। यदि परिस्थिति मेरी विपरीत नहीं होती तो मैं भी यहाँ खड़ा नहीं होता, आराम से अभी नाश्ते का टाइम हुआ है, नाश्ता वास्ता कर रहा होता कहीं बैठ के। परिस्थिति सबके अलग है, किसी के साथ शारीरिक विपरीत परिस्थिति है, किसी के साथ आर्थिक है, किसी के साथ सामाजिक है। क्योंकि आप सफलता प्राप्त करना क्यों चाह रहे हो, उस परिस्थिति से निकलने के लिए ही तो आए हो। तो मन में एक टारगेट लेके चलो, समय खराब नहीं होना चाहिए। एक दिन भी आप समय खराब कर रहे हो, एक दिन नहीं है वो कई घंटे हैं और कहीं ना कहीं क्वेश्चन है। तो समय शुरू से ही, क्योंकि स्टूडेंट जब निकलता है ना घर से, जब फड़फड़ाहट होती है, आप अगर अभी आए हो पढ़ने के लिए तो आप में भी बहुत जोश है। आप कमरे पे देखना किताब इधर से उधर फेंक के मारोगे कि आज दस घंटे पढ़ेंगे, बारह घंटे, और वो कब धीरे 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 पता ही नहीं किताबें कहाँ हैं और हम कहाँ हैं। इसलिए आदत बनाओ, दो घंटे से स्टार्टिंग करो, दो घंटे आपके आठ घंटे में बदलेंगे, वो स्थायी समय। अब आपको आदत हो गई। पेपर का पैटर्न बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है, पहले वाली स्थितियां नहीं है आज की तारीख में कि यदि आप सोचो कि मैं रट लूं काम नहीं चलेगा। मैं आपको पॉलिटिकल साइंस से संबंधित, संविधान से संबंधित जो भी अपने सिलेबस में होगा सारी चीज़ें लेके आऊँगा। अब सब्जेक्ट की बात करते हैं, बहुत छोटा सा सब्जेक्ट है लेकिन आजकल एग्जाम पैटर्न में सबसे ज़्यादा जोर इसी पर दिया जा रहा है, यानी जो कठिनाई स्तर बढ़ाया है वो शायद संविधान से ज़्यादा किसी का नहीं बढ़ाया। अब फर्स्ट ग्रेड देख लीजिए, सेकंड ग्रेड देख लीजिए, हर जगह। अब यहाँ से दो प्रकार के क्वेश्चन आते हैं हर सब्जेक्ट में है। एक आता है कॉन्सेप्ट बेस का, एक आता है फैक्चुअल बेस का, तथ्यात्मक। हमेशा याद रखना, तथ्यात्मक क्वेश्चन को कवर करने के लिए आप कहीं ना कहीं जो बेसिक चीजें उनको खोगे। जैसे आजकल मैंने देखा है आरपीएससी के पैटर्न में, ऐसे कौन से मुख्यमंत्री थे, मतलब नाम दे दिया उसके पिताजी का संबंध किस खेल से था। अब ये क्वेश्चन आप कहां तक कवर करोगे, नहीं कर सकते। इसलिए तथ्यात्मक क्वेश्चन करने, ऐसा नहीं है नहीं करने, लेकिन उस लेवल तक कि जहां तक हमसे गलती नहीं हो। जैसे देखो आपको उदाहरण देता हूं, राष्ट्रपति के नाम आप याद कर सकते हो, कर सकते हो, करने पड़ेंगे। उपराष्ट्रपति हम पता कर सकते हैं, करने पड़ेंगे। प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, ये सीमित है बस। अब आपसे मैं कहूं कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों के नाम रट लो, पचास, कितने रह चुके हैं, पचास, और क्रम से कितना समय खराब होगा, नहीं याद कर सकते, क्योंकि हमारा उनसे कहीं ना कहीं डायरेक्ट कनेक्शन नहीं रहा। भाई मुख्यमंत्री से तो डायरेक्ट कनेक्शन है, पांच साल हमारे सामने बैठा है तो नाम कहीं ना कहीं हमको याद है। आज राजस्थान के मुख्यमंत्री में अगर आपसे पूछूं इनमें से कौन सा नहीं, आप बता सकते हो। वहां केवल छोटी सी मेहनत करने क्रम से, लेकिन मुख्य न्यायाधीश में तो नाम ही याद करने में हमको बहुत मेहनत करनी है। फिर हमारी सबसे बड़ी गलती कराता है एग्जामिनर। आज मेरे और आपके बीच में प्रतिद्वंदता है, कंपटीशन मेरे और आपके बीच में है। आप कह रहे हो सर मैं सब कुछ पढ़ चुका हूं आपके सब्जेक्ट में, आप पूछो, वो एग्जामिनर की स्थिति है। भैया जब एग्जाम हॉल में घुसते हो आपकी क्या थिंकिंग रहती है कि अब तो पढ़ लिया जितना पढ़ना था तो पेपर आने दो, और एग्जामिनर ये सोच के बैठा है कि कितना ही पढ़ लो, गलती वहीं से कराऊंगा जहां से आपने पढ़ा है। और ये हो रहा है छोटे छोटे से क्वेश्चन। जैसे एक एसआई में क्वेश्चन आया था, बहुत सिंपल सा है, काफी बार चर्चा हो गई थी। उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति नहीं होता, काम कौन करता है? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति भी नहीं होता तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है और उपराष्ट्रपति सूचना किसे भेज रहा है? लोकसभा के अध्यक्ष को। सिंपल सा है। उसने क्वेश्चन पूछा, उपराष्ट्रपति पद रिक्त होने पर, उपराष्ट्रपति पद क्या है? रिक्त है, तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा? लोकसभा स्पीकर, सीजेआई, लोकसभा महासचिव, उपरोक्त में से कोई नहीं।
भाई जिन्हों का, जिनका पढ़ा हुआ है वो तो सीधे पहुंच रहे हैं। अब उसने क्वेश्चन में ही चालाकी की है, उपराष्ट्रपति पद रिक्त हो गया। हमारे माइंड में सबसे पहला तो एग्जामिनर ने घुसा दिया उपराष्ट्रपति तो है ही नहीं, इसकी तरफ तो हमको देखना ही नहीं है। अब मैं ऑप्शन में आपको डाल ही देता हूं उपराष्ट्रपति, और आंसर ही क्या है इसका, उपराष्ट्रपति। लेकिन उसने हमको पहली लाइन में हमारे माइंड में उसने कंफ्यूजन पैदा कर दिया, उपराष्ट्रपति तो है ही नहीं, इसकी तरफ नहीं जाएंगे हम। लेकिन उसने दूसरा कहा है संबोधित। अब यहां जिस स्टूडेंट ने दिमाग लगाया थोड़ा सा उस सोच तक पहुंचा कि संबोधित पूछ रहा है वो, और हमेशा याद रखना संबोधन किसी भी परिस्थिति में चेंज नहीं हो सकता, इससे ही मतलब नहीं है कहीं पर भी। आज अगर इस कोई भी आपका प्रोग्राम चल रहा है और कोई भी मुख्य अतिथि कोई आना है, या आप अपने स्कूल में जाने के बाद अपने प्रिंसिपल को लेटर लिखना चाहते हो और प्रिंसिपल है नहीं, पद रिक्त है, लेकिन आप सेवा में श्रीमान क्या लिखोगे, वही लिखोगे, चाहे पद रिक्त है या नहीं है। तो अब उसने आपके ज्ञान से नहीं खेला, आप क्या पढ़ के वो नहीं देखा, उसने देखा कि वह पढ़ रहा है, क्वेश्चन को समझ रहा है नहीं समझ रहा। तो सिंपल सा क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन आता है, सब वही है जो आपके पढ़े हुए हैं, ऐसा नहीं है कि मैं आपसे कुछ ऐसा प्रस्तुत करूं कि कुछ अलग से, कुछ नहीं है, वही आपके दिमाग, सिर्फ एग्जामिनर की चालाकी। राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा पद से हटाया जाता है, किस अनुच्छेद में वर्णित है? राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा पद से हटाया जाता है, किस अनुच्छेद में, किस आर्टिकल में वर्णित है? कि क्या आएगा? 56। आंसर क्या होगा? 56। क्यों? अब देखो नॉर्मल सी चीज है, ये आपकी गलतियां नहीं है, ये गलती एग्जामिनर की है, आपकी गलती नहीं, गलती किसके? एग्जाम। अब देखो उसने क्या पूछा, अनुच्छेद 61 में महाभियोग दे रखा है, अनुच्छेद 61 में क्या दे रखा है? महाभियोग। अब एक क्वेश्चन नहीं है ये, हमेशा याद रखना, जिस भी पद का आप कार्यकाल, जिस भी पद का आप कार्यकाल जिस आर्टिकल में पढ़ रहे हो, पद से हटाने का उल्लेख भी उसी आर्टिकल में ही मिलेगा, कोई भी संविधान का कोई सा भी पद हो।
इसमें क्या है? राष्ट्रपति का कार्यकाल। अब देखो कार्यकाल से ही क्वेश्चन बन रहा है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष? पांच वर्ष। कब से? पद ग्रहण की तिथि से। दूसरा क्वेश्चन जिसको बोलते हैं क्रॉस क्वेश्चन, सर पांच वर्ष तो रहता है लेकिन पहले भी तो जा सकता है, जा सकता है तो त्यागपत्र वो भी किस में आ गया? सर त्यागपत्र तो दे दिया लेकिन हम हटाना चाहें तो वो भी तो कार्यकाल का ही क्वेश्चन है, वो भी किस में दे रखा है? छप्पन में। छप्पन कहता है, इसकी लैंग्वेज सुनना, कि राष्ट्रपति को संविधान के उल्लंघन के आधार पर अनुच्छेद इकसठ में वर्णित महाभियोग द्वारा, तो अनुच्छेद इकसठ में तो महाभियोग प्रक्रिया दे रखी है, पद से हटाने का उल्लेख तो किस आर्टिकल में दे रखा है? छप्पन में दे रखा है। ये चालाकियां हैं, अलग से नहीं लाया वो, अलग से नहीं लाया, लेकिन वो देख रहा है कि आप उस लेवल पे पहुंच पा रहे हो नहीं पहुंच पा रहे। और हर एग्जाम में हो रहा है ऐसा, ऐसा नहीं कि दो ही क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन हर एग्जाम में। जैसे देखो एक क्वेश्चन और, विदित प्रमुख है एजी अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी, राष्ट्रपति, सीजेआई, कैग। क्वेश्चन है विदित प्रमुख है महान्यायवादी, राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग। बताइए क्या होगा? ए नहीं है किसी का, सबका ये आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति। है ना, हल्का सा शब्द, और आपको पता, ऐसा नहीं है पता नहीं अंतर दोनों का, लेकिन एग्जाम हॉल में हमें पता क्यों, क्योंकि ये शब्द ज्यादा चर्चाओं में, ये शब्द ज्यादा चर्चाओं में, जबकि उसने क्वेश्चन क्या पूछा? विदित प्रमुख। दोनों शब्दों विधिक कानूनी, कानूनी महान्यायवादी, विदित विधि के अनुसार, और सर्वोच्च विधि क्या है? अपना संविधान, तो संविधान के अनुसार प्रमुख कौन है? राष्ट्रपति। ये चालाकियां हैं। संविधान ते पीएम है, राजनीतिक प्रमुख, मंत्री परिषद का प्रमुख, मंत्रिमंडल का प्रमुख, उपरोक्त सभी। बताइए। भाई नॉर्मल क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछ रहा जो सिर्फ ये हो कि टीचर स्टूडेंट को फंसाने के लिए लाया है। सिर्फ आपकी सोच कि आपने पढ़ा है लेकिन आप शब्द पकड़ पा रहे हो, नहीं पकड़ पा रहे। क्वेश्चन है, संविधानतः प्रधानमंत्री है राजनीतिक प्रमुख, मंत्री परिषद का प्रमुख, मंत्रिमंडल का प्रमुख, उपरोक्त सभी। आंसर क्या होगा? बी। बताऊंगा क्यों, इस शब्द को हटा रहा हूं मैं। क्वेश्चन क्या हो गया? प्रधानमंत्री है, उपरोक्त सभी। अब आपने आर्टिकल पढ़े होंगे दो, 74 और 75 पढ़ते हैं ना, प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद के लिए, दोनों दोनों की लैंग्वेज सुनना। 74 कहता है कि राष्ट्रपति की सहायता के लिए मंत्री परिषद का गठन, जिसका प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। तो मंत्री परिषद का प्रमुख कौन, किसके अनुसार? ये शब्द आपने किसी भी आर्टिकल में नहीं पढ़े होंगे। उसने अटैक किया है कि संविधान प्रधानमंत्री को क्या बना रहा है, ये अलग से पद थोड़ी है। बताओ प्रधानमंत्री का क्या पद है? प्रधानमंत्री भी तो इसी का तो हिस्सा है, प्रधानमंत्री भी तो एक कैबिनेट मंत्री है। लेकिन हम क्या कहते हैं कि मंत्रियों के समान, प्रधानमंत्री का पद क्या है? मंत्रियों के समान, लेकिन समानों में प्रथम, यानी मंत्रियों का प्रधान। हमने किसको बोला? प्रधानमंत्री को। तो मंत्री परिषद में ही कौन शामिल है? पीएम। जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है बार बार कि मंत्री परिषद में मंत्रियों की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? कितनी होती है लोकसभा की? 15। क्या इसमें पीएम शामिल है या नहीं है? है। तो प्रधानमंत्री केवल किसमें है? मंत्री परिषद का प्रमुख। भाई मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग तो एक ही जगह है, मूल संविधान में मंत्रिमंडल शब्द है ही नहीं। भाई संविधान अपना दो प्रकार का, एक तो मूल संविधान जो प्रारंभ में बना और एक वर्तमान, क्योंकि हमारे संविधान में संशोधन हो चुके हैं। कितने हो गए? 105। तो 105 संशोधन यानी वर्तमान स्वरूप आ गया। अब मूल संविधान जब था तब तो ये शब्द ही नहीं था, क्योंकि मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग केवल एक आर्टिकल में, किसमें? तीन सौ बावन, वो भी कब जोड़ा? चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठाईस, और उसमें भी किस रूप में जोड़ा?
कि तीन सौ बावन में क्या दे रखा है, राष्ट्रीय आपातकाल। और राष्ट्रीय आपातकाल में पहले चलता था कि राष्ट्रीय आपातकाल का प्रयोग राष्ट्रपति किसकी सिफारिश पर, मंत्री परिषद की सिफारिश पर। लेकिन जैसे ही संशोधन किया, इसमें क्या कह दिया, मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश। और इस मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग केवल उस आर्टिकल में, किसमें, 352 में। तो कहने का मतलब मेरा तात्पर्य केवल एक ही है, पढ़ना तो है ही, सब पढ़ोगे आप, आपके ऊपर ये आरोप नहीं लग सकता कि आपने मेहनत नहीं की, लेकिन मेहनत हमको सही दिशा में करनी है। उस मेहनत का हमको फायदा मिलना चाहिए और फायदा तभी मिलेगा जब आपके द्वारा की हुई मेहनत का आप आकलन करोगे, और आकलन होता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से। सिलेबस लेना, सिलेबस में सबसे पहले देखो, अभी अपने पास समय है, अभी हमारे माइंड पे बर्डन है। जिस दिन फॉर्म फिल हो जाता है उस दिन हमारे दिमाग पर एक बहुत बड़ा बोझ हो जाता है कि पेपर कब होगा, पहला क्वेश्चन। पेपर से पहले सिलेबस हम कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, दूसरा क्वेश्चन। अब आप फ्री हो, सिलेबस पे मेहनत कीजिए। सिलेबस में सबसे पहले उन चीजों को अलग से निकालिए जिन चीजों से हम दूर हैं। देखो हर स्टूडेंट अलग-अलग सब्जेक्ट का है। आज मैं कहूँ पॉलिटिकल साइंस छह घंटे पढ़ो, जबकि आप पॉलिटिकल से पीजी करके बैठो, मेरे हिसाब से समय खराब कर रहे हो। अब आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी राजस्थान जी के बहुत अच्छी है और आप घर पर सबसे ज्यादा पढ़ भी राजस्थान जी के रहे हो, ये तो आपने अन्याय किया, क्योंकि अब वो स्थिति नहीं है सर दो सब्जेक्ट छोड़ दूं मैं ना, अब तो एक एक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, एक एक टॉपिक। तो इसलिए पहले घर पर उन चीजों को हल्का सा पढ़ लो जिन चीजों से आप दूर हो, जिन सब्जेक्ट से आप दूर हो। क्यों? क्योंकि जैसे वो चीज आपके सामने प्रस्तुत होगी आपको लगेगा कि हाँ मैं जानता हूं। कुछ देखो, हर स्टूडेंट का, हर टीचर का समझाने का और समझने का तरीका अलग है। कुछ कहते हैं कि जैसे कोर्स पढ़ाया, क्लास ली, आप घर पे जाके रिवाइज कीजिए, सब करते हैं। लेकिन आपको पता है आप जब रेगुलर स्टूडेंट हो, क्लास में उपस्थित हो, तो पहले उस टॉपिक को पढ़ के आइए, क्योंकि आपकी जो समस्याएं वो आप मेरे तक कैसे लेके आओगे। मैं आप सोच के देखो, मैं आज कोई भी टॉपिक पढ़ा रहा हूं, आज पंचायती राज चालू करूं और पंचायती राज के बारे में आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है, आप मेरे ऊपर निर्भर हो या नहीं हो, क्या क्रॉस क्वेश्चन हो सकता है? लेकिन आप थोड़ा सा पहले उसको देख के आए तो आप मेरे से क्वेश्चन कर सकते हो, और क्वेश्चन करने का मतलब है टॉपिक क्लियर करना। हमेशा याद रखना, जिस क्वेश्चन पे क्लास में टीचर के साथ कुछ भी वार्तालाप होगी वो क्वेश्चन पूरी क्लास को याद हो चुका है। कोचिंग आए हो, माध्यम में एक आए हो, हम सफलता प्रदान करने की गारंटी नहीं देते, लेकिन माध्यम है, हम आपको उस रास्ते पर लेकर जा सकते हैं यदि आपने मेहनत की तो। ना तो मैं आपका सिलेक्शन करा सकता हूँ ना रोक सकता, हाँ लेकिन यदि आप साथ दोगे तो ऐसी बात नहीं है कि सफलता दूर है, लेकिन मेहनत तो।
आपके हाथ में, पढ़ना आपको ही पड़ेगा, सीखना आपको ही पड़ेगा। तो इसलिए अब इसे एक स्पेशल रणनीति के तहत कि सर मैं इन सब्जेक्टों से अभी तो उनको थोड़ा सा रिवाइज, माइंड पे कभी भी ये बर्डन मत डालना कि मुझको याद नहीं होता, याद किसी को ही नहीं होता। अगर एक बार पढ़ने से याद हो जाता तो बार बार घर वाले ये नहीं कहते बेटा पढ़ाई लोहे के वो चने हैं इनको चबा लो, बोलते थे ना। क्यों बोलते थे? क्योंकि पढ़ाई करना बहुत टेढ़ी खीर है। आप में से शायद ही कोई ऐसा होगा कि मन से पढ़ता होगा, और जो इसका मन कर रहा है ना पढ़ने का, समझ लो उसके अंदर एक आग लगी हुई है कि एग्जाम हॉल तक तो पहुंचूं, मौका तो मिले। बनोगे शिक्षक? अभी भी जोश की कमी है। बनोगे नहीं बनोगे? यस सर, खुद के ऊपर पूरा भरोसा। अब आपके बीच आ रहे हैं geography विशेषज्ञ बड़े भाई साहब की तरह KULDEEP YADAV जी, और बहुत अच्छा सब्जेक्ट प्लस मार्गदर्शन। तो KULDEEP sir.
देखो शुभम जी, तो नहीं, good morning all of you. अच्छा, अभी आपके बीच में सुखवीर चौधरी जी पॉलिटिकल साइंस के बारे में कुछ बातें की होंगी और उन्होंने कुछ पैटर्न भी बताया होगा। पैटर्न बताया क्या? अच्छा अच्छा, तो मेरी कुछ अपेक्षाएँ आपसे ऐसी है कि अब कोचिंग क्यों की जाए? पहले भी की हुई है क्या? कोचिंग की हुई है क्या पहले? क्यों करते हैं?
हैं? मार्गदर्शन के लिए। अच्छा, ये खुला सेशन है, ये आपके अपने बीच में खुला सेशन है जिसमें आप भी समझ पाए कि क्या तो आप कर रहे हो और क्या करना चाहिए। और मूल उद्देश्य यही होता है सेमिनार का कि जब विद्यार्थी गलती करके और कभी एक अवसर में असफल होकर फिर सबक ले, तो प्रयास करें कि वो सबक अनुभवी व्यक्ति पहले ही बता दे जिससे वो गलतियां नहीं हो पाई। तो महत्वपूर्ण सेशन तो इसी रूप में है। एक बार शुभम जी देखे लाइव में, हाँ ठीक। तो अपना जो सेशन मूल रूप से इस बात के ऊपर रहेगा कि कोचिंग क्यों की जाए, अब तक आपने की है, क्या पढ़ा है और किस तरीके से आपने तैयारी की कि लगातार भर्तियां रही हैं। अभी पिछले दिनों फर्स्ट ग्रेड का भी एग्जाम हुआ था, ग्रेड सेकंड का भी हुआ था और अभी ग्रेड थर्ड का भी हुआ है। मेरा मानना है कि ज़्यादातर आप में शिक्षक पेशे से ही ज़्यादा हैं, उसके अलावा कोई जूनियर अकाउंटेंट से हैं या फिर अन्य कोई एग्जाम से संबंधित है। और तीनों भर्तियों में आपने एग्जाम तो दिए ही होंगे। कोई ऐसा भी है कि आप में से कोई एग्जाम नहीं दिया है अभी तक? ऐसा है कि आप में से कोई एग्जाम नहीं दिया है? तो आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, पहली बार हैं, चलो अच्छी बात है। देखिए, मैं दो सेशन पे बात करूंगा। एक तो पहला सेशन तो आपके बीच में ये रहेगा, अब कोचिंग और सेल्फ स्टडी में क्या फर्क है और आपको क्या करना चाहिए, निर्णय आपको लेना है। दूसरा एक सेशन ये रहेगा कि अपन कैसे सफल हो सकें, और मूल उद्देश्य यही है। हालांकि मैं विषय की बात नहीं करूंगा और ये कृष्ण जी लास्ट में आपके बीच में आएंगे तो बताएंगे अगर बैच कल से प्रारंभ है, क्या उनका टाइमिंग है, और जहां भी भूगोल विषय होगा तो वहां मैं आपके बीच में उपस्थित होऊंगा। और भूगोल का जो सब्जेक्ट का बैच है वो बैच का निर्धारण है, उसके समय की बातें भी अलग से की जाएंगी। अभी अपन जो क्लास में जो बात कर रहे हैं वो कॉमन सेशन की बात कर रहे हैं। आप तक जो पढ़ा है उसको भी ध्यान रखना, ये कोचिंग क्लास है। अच्छा, कोचिंग क्यों की जाती है? अधिकांश विद्यार्थियों से ये भी रहता है, अगर सब सब करते हैं तो हम भी कर लेते हैं, ये भी रहता है ना कई बार। अच्छा, कुछ इसलिए भी कर लेते हैं, घर वाले कह देते हैं कि सब पढ़ रहे हैं, तू बेकार में घर बैठा है, सब बच्चे पढ़ रहे, तू भी जाके तैयारी कर ले। तो वो कहीं ना कहीं जब भी किसी शहर में आता है तो निश्चित रूप से वो फिर कोचिंग का सहारा लेता है। लेकिन कोचिंग क्लास का रोल क्या है ये आपको पता होना चाहिए। कहीं ऐसा नहीं हो कि एक्स या वाई कोचिंग में एडमिशन ले लिया और देखा कि इसमें तो केवल पास ही हो जाएंगे, ऐसा कोई तर्क नहीं है। दूसरा एक पार्ट है सेल्फ स्टडी।
सेल्फ स्टडी समझते हो ना, स्वयं ही अध्ययन करना। ठीक, पहले मैं दोनों की बातें स्पष्ट कर दूं। सेल्फ स्टडी क्या है? यदि आप स्वयं मेहनत करें, स्वयं कठोर मेहनत करें, वह सटीक रणनीति अपनाएं। हर शब्द का अपने आप में मायना है। स्वयं हार्ड वर्क करें और एक अच्छी सुनियोजित सटीक रणनीति अपनाएं और सेल्फ अध्ययन करें लगातार। जैसे अभी आप देख रहे हो कि ये चुनावी वर्ष है, चुनावी वर्ष में भर्तियों का वर्ष है और अभी अभी सारे एग्जाम हुए, फिर सारी भर्ती आ रही है। भर्ती आ भी रही है कि नहीं आ रही है क्या? बजट में तो नहीं आई थी, बाद में आई है। अच्छा, अब भी बहुत से विद्यार्थी ये प्रश्न कर लेते हैं कि साहब भर्ती आई जाएगी क्या? सही मायने में जब सरकार ने घोषणा की है तो निश्चित रूप से भर्ती तो होगी, भर्ती की प्रक्रिया में थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है। देखो, तीन बातें ये जरूर आप ध्यान रखना, इसके संदर्भ में बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करें। क्या भर्ती कब आएगी, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न, भर्ती में हमारे विषय के या हमारे पद से संबंधित कितने पद आएंगे। तीसरा प्रश्न, परीक्षा कब होगी। भर्ती कब आएगी ये सरकार तय करती है, लेकिन एक निश्चित पैटर्न होता है, दो तीन साल के अंदर भर्ती का रूटीन रहता ही है। कभी-कभी भर्ती दो तीन साल में भी होती है, कभी-कभी एक साल में भी हो जाती है। इसमें आपको एक उदाहरण दूं, पिछला school lecturer का जो एग्जाम था अप्रैल दो हज़ार अठारह में नोटिफिकेशन आया, एग्जाम जनवरी दो हज़ार बीस में हुआ और दो बार भर्ती एक्सटेंड हो गई थी। दो हज़ार बाईस में नई भर्ती आई और अक्टूबर में ही एग्जाम हो गया, तो एक वर्ष में ही हो गया। तो कई बार जल्दी भी हो जाता है एग्जाम, कभी लेट भी होता है। भर्ती कब आएगी आपके और मेरे बस में नहीं है। पद कितने आएंगे ये भी आपके और मेरे बस में नहीं है, और एग्जाम किस डेट का होगा ये भी तय नहीं है। लेकिन आपके और मेरे बस में ये जरूर है आगे आने वाली भर्ती में अपना क्या होगा, ये सबसे महत्वपूर्ण है। मेरा काम पढ़ाना है और आपका काम पढ़ना है, तो अपन अपना काम ईमानदारी से करें। हाँ, इतना जरूर है कि यदि आप शिक्षक भर्ती से हैं तो मैं आपको ये बता दूं, विभाग से संबंधित अभी अभी दस हज़ार वाइस प्रिंसिपल बने हैं और दस हज़ार वाइस प्रिंसिपल बने हैं तो दस हज़ार जो लेक्चरर थे उनके पद खाली हो गए।
और दस हजार में पाँच हजार तो सीधी भर्ती से आएंगे जो आप में से जाने हैं, और पाँच हजार की डीपीसी होगी जो ग्रेड सेकंड से होगी। अब ग्रेड सेकंड की दो वर्षों की पहले की डीपीसी रुकी हुई है, पहले तो वो बनेंगे, साथ में ये जो अभी प्रिंसिपल बने हैं इनकी जगह पाँच हजार और आएंगे, तो सेकंड ग्रेड के भी बहुत से पद खाली हो जाएंगे। और सेकंड ग्रेड के पदों को भरने के लिए फिर ग्रेड थर्ड से आने हैं, तो ग्रेड थर्ड के जो विद्या जो भी टीचर हैं उनके द्वारा उनका प्रमोशन होगा, वो ग्रेड सेकंड में आएंगे। और ग्रेड थर्ड के अंदर कोई डीपीसी नहीं होती, उसमें केवल सीधी भर्ती होती है। और अभी जो सीधी भर्ती हो चुकी है, एग्जाम हो चुका है ना रीट मुख्य परीक्षा का, तो ये जो अभी पदों की भर्ती हुई है ये वर्तमान के पदों से कोई संबंध नहीं है, ये पहले के पदों से संबंधित है। इसका मेरा कहने का तात्पर्य ये है, चाहे ग्रेड थर्ड हो, ग्रेड सेकंड हो, ग्रेड फर्स्ट हो, तीनों के अंदर यानी बहुत भर्ती की संभावना है। दूसरा क्या है, आप में से पांच चार विद्यार्थियों को छोड़कर बाकी के सारे विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया है। हो सकता है उसको अवसर कम मिला है, समय कम मिला है, या हो सकता है कि उसकी तैयारी बहुत अच्छी नहीं हो पाई, लेकिन उसने एग्जाम तो दिया है। और एग्जाम दिया है तो ये माने कि उसकी तैयारी कुछ तो है। अब उसी तैयारी से उसको अप करना है, अपनी तैयारी को धार देना है। तो आपके पास दोबारा एक अच्छा अवसर आया है और इस वर्ष को ये माने ये आपकी भर्ती का वर्ष है। तो कहने का तात्पर्य कि अभी आने वाला ये जो वर्ष का जो टाइम है, इसमें अधिकांश जो भी भर्तियां हैं वो बहुत सी भर्तियों की संभावनाएं हैं। तो मैं कह रहा था कि स्वयं यदि कठोर मेहनत करें, हार्ड वर्क करें और सटीक रणनीति अपनाएं तो आप यहां भी सफल हो सकते हैं, सफल हो सकते हैं। इसमें बिना कोई कोचिंग की कोई आवश्यकता नहीं है। ऐसा नहीं कि कोचिंग से ही मायने से सफल होते हैं, लेकिन अब की जो परिस्थितियों में थोड़ा चेंज है, वो चेंज क्या है, अपने को जरूरत भी क्या पड़ती है, उसके लिए मैं बात करना चाह रहा था। यहां भी विद्यार्थी सफल हो सकता है। कोचिंग का काम क्या है? कोचिंग क्लास का सही मायने में तो कोचिंग में चार पांच बातें महत्वपूर्ण होती हैं। कोचिंग में पहला कार्य तो यह है कि कम से कम आपके कुछ पांच से सात घंटे अध्ययन के निर्धारित हो गए। पांच सात घंटे तो पढ़ेंगे क्लास। कोचिंग में आएंगे तो आप कम से कम मान लें छह से सात घंटे आप पढ़ेंगे ही, ये निर्धारित हो गए, फिक्स हो गए।
आप ना चाहते हुए ही पढ़ेंगे कोई क्लास में आ गए। अच्छा, पाँच सात घंटे तो ये पढ़ाई आपकी शुरू होगी। इसका तात्पर्य ये है, और कोचिंग आपको एक कंटिन्यूटी प्रदान करती है, आप में कार्य करने, लगातार करने को जोड़ती है। कम से कम इधर उधर की जो बातें हैं या अड़ोसी पड़ोसी की बातें हैं, कुछ साथियों की बातें हैं, कोई उड़ता तीर आए उससे बचा जा सकता है। छः सात घंटे आप क्लास में आएंगे, पहला काम। दूसरा काम है कि कोई अच्छा एक्सपर्ट आपको पढ़ाएगा, कोई विषय का एक्सपर्ट ही पढ़ाएगा। और आपने बीएड किया होगा तो उस समय भी सीखा होगा, और खुद के पढ़ने की बजाय जब शिक्षक पढ़ाता है, शिक्षक ने पढ़ाया है तो आपने कानों से सुना है, हाथ से लिखा है, आंखों से देखा है, इससे बेहतर सीखने का कोई तरीका नहीं है। ये मनोविज्ञान कहता है। तो एक एक्सपर्ट पढ़ा रहा है तो वो आपको एक अच्छा गुड मटेरियल प्रदान करता है। और एक्सपर्ट पढ़ा रहा है तो कम से कम बहुत ज़्यादा किताबों से माथाफोड़ी भी नहीं करनी पड़ेगी, भाई कौन कौन सी किताबें लाएं, कौन सी गाइड लाएं, तो एक्सपर्ट आपको उस विषय से संबंधित विशेष जानकारी। तीसरा, कोचिंग क्लास में क्या होता है, नियमित टेस्ट होते हैं, हैं? यूनिट वाइज टेस्ट होते हैं, लास्ट में परीक्षा नज़दीक आती है तो टेस्ट सीरीज भी होती है। तो उस टेस्ट से अपना स्वयं का आत्ममूल्यांकन हो पाता है। आप पता चल पाए कि किस तरीके से आप कितने प्रश्न अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, कितने नहीं कर पा रहे हैं। तो ये स्वयं का आत्ममूल्यांकन भी होता है और साथ में एक दूसरे से तुलना भी हो पाती है टेस्ट से। और कोचिंग से ये भी रहता है कि आप कोचिंग में आते हो रेगुलर तो आपका लगातार आत्मविश्वास बना रहता है, आप मोटिवेट रहते हैं, आत्मविश्वास बना रहता है, मोटिवेट रहते हैं। क्लासें मोटिवेशन की चलती है, हर शिक्षक अपने अनुभव बताता है, जो रास्ते सुझाता है। तो आप जो डिप्रेशन और तनाव की स्थिति है जो अकेले में आती है, वो स्थिति भी नहीं आती है। अभी अभी आपने देखा है कि जब कोचिंग की पॉलिसी बन रही थी तो उसमें बार बार आ रहा था, बहुत से विद्यार्थियों ने आत्महत्या भी कर ली, चल रहा था। लेकिन जो टीचर वाले स्तर के हैं वो आत्महत्या ज़्यादातर कौन करते हैं, जो ग्यारहवीं बारहवीं के बाद कोई आईआईटी या नीट जेई का एग्जाम देता है, जो बच्चे सुभेद्य हैं, जिनको ज्ञान कम है, जिनको भाई अपना जीवन कैसा होगा, इसलिए उन बच्चों में ऐसी घटनाएं ज़्यादा होती हैं। जबकि इन कोचिंग लाइन के अंदर ऐसा विद्यार्थी नहीं है जो ऐसी मानसिकता का, लेकिन फिर भी आप मोटिवेट बने रहते हैं, डिप्रेशन तनाव से दूर रहते हैं। ये कोचिंग के लाभ हैं अपन कहीं कोचिंग को अटेंड करने से।
नियमितता बनी रहेगी, अच्छे एक्सपर्ट रहेंगे, एक गुड मटेरियल मिलेगा, एक टेस्ट से नियमितता आप अपना आत्ममूल्यांकन कर पाएंगे, लगातार मोटिवेटेड रहेंगे, परीक्षा तक आत्मविश्वास बना रहेगा। और मेरा मानना है कि यदि हम इसी बात में सफल हैं, यदि कोई विद्यार्थी पढ़ के और लास्ट में जब एग्जाम देने जाए तो उसकी दो बातें क्लियर हो जाएं। पहला तो उसका ये क्लियर हो जाए कि हाँ मेरी पूरी तैयारी है और मैं पूरा तैयार हूँ एग्जाम देने के लिए, उसका ऐसा आत्मविश्वास हो जाए। और दूसरा उसका एक महत्वपूर्ण ये है, जब वो एग्जाम देने जाए उस दिन उसको ये लग जाए कि हाँ मैं इस पद के योग्य हूँ और मेरा सिलेक्शन होना चाहिए, ये उसमें भाव आना चाहिए अंदर से। यानी भाई मोटिवेशन टीचर दे सकता है, माता पिता दे सकते हैं, भाई बहन दे सकता है, लेकिन सेल्फ मोटिवेशन, स्वयं से ही मोटिवेट होना, ये बहुत जरूरी है। और ये एग्जाम हॉल तक वही आपको साथ देगा। तो आपको ये ऐसा लग जाएगा कि हाँ मैं इस पद के योग्य हूँ और मेरा सिलेक्शन होना चाहिए, तो मैं मानता हूँ कि हमारा जो कार्य था वो सफल हो। अब तीसरी बात है, इस वाले काम से ये आपने कोचिंग क्लास ली, लेकिन केवल कोचिंग की, केवल क्या किया, केवल कोचिंग की, तो मेरा मत है कि सफल नहीं होंगे। आपका मत हो सकता है, मेरे सत्रह अठारह सालों का अनुभव है, यदि केवल किसी व्यक्ति ने, किसी विद्यार्थी ने अमुक एक्स वाई जेड कोचिंग में एडमिशन लिया है और केवल कोचिंग की है और उसने ये सेल्फ स्टडी नहीं की, तो उसकी संभावनाएं नगण्य हैं। मैं ये नहीं कह सकता कि नहीं होगा, लेकिन उसकी संभावनाएं सबसे कम हैं। यदि आपने कोचिंग भी की है प्लस आपने सेल्फ स्टडी भी की है, तो आपकी सबसे ज्यादा संभावना है। शायद कोचिंग का रोल समझ में आ गया होगा आपको। यानी केवल कोचिंग के नाम से घर वालों के कहने से या किसी साथी मित्र के कहने से ज्वाइन किया हो और आप समझे कि कोचिंग में पाँच छः घंटे में जाके आ जाऊं और घर सेल्फ स्टडी नहीं करूं, तो आप समझ लें आप जो सफलता की तरफ नहीं जा रहे हैं। आप कोचिंग भी करेंगे जो एवरेज रूप में छः से सात घंटे हैं, और ये सेल्फ अध्ययन है जो अभी मैं आपके सामने रख दूंगा, तो ये सेल्फ अध्ययन के लिए भी आपके चार से पाँच घंटे जो आपके घर भी रहेंगे, तब आपकी सफलता की अधिक संभावना सुनिश्चित होगी। ये तब भी जरूरी नहीं है कि ये दोनों काम कर लें फिर कह दें साहब अब तो हो ही जाएगा क्या, ये जरूरी नहीं तब भी होगा ही, लेकिन दोनों कार्य करने से सफल होने की ज्यादा संभावनाएं हैं।
तो बहुत से विद्यार्थी तो ऐसे भी आते हैं कि जो केवल कोचिंग के नाम से रखे कि भाई कोचिंग कर लेंगे। कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं कि केवल ये ये काम है, लेकिन आज का जो समय है, जो आप भूगोल की पांच पुस्तकें तैयार करके फिर उसमें से मैटर तैयार किया और पता चला दस घंटे में आपने एक घंटे का मटेरियल तैयार किया, वो कार्य मैं करके आपको एक घंटे में प्रोवाइड कर दूं और फिर भी आपकी कोई जिज्ञासा है तो जिसको मैं कन्वर्सेशन के माध्यम से उस बातचीत को दूर कर दूं, तो आपका नौ घंटे का समय बच जाए जिसे आप बाकी कामों के ऊपर दे सकें और आपकी तैयारी हो सके। ये तो पार्ट इससे संबंधित है। इससे कोई आपका कोई डाउट है, कोई प्रश्न है तो आप रखें, अन्यथा मैं दूसरे पार्ट पे आना चाहूंगा। फिर इससे कोई है किसी को कोई कोचिंग के नाम से ही सिलेक्शन की गारंटी दे सकता है क्या? मिल सकता है क्या ऐसा? अच्छा, बिना सिलेक्शन बिना कोचिंग के भी हो सकता है क्या? हो सकता है, लेकिन उसके लिए आज वर्तमान में कठिन स्थिति है। देखो, एक तो ये समझ लें, आज का जो टाइम है ये पास और फेल का कंसेप्ट तो है ही नहीं। पद आए, जैसे मैं कहूं कि अभी दिखाया कि फर्स्ट ग्रेड के अंदर चार हजार चार सौ चौवालीस पदों की घोषणा की, तो चार हजार चार सौ चौवालीस ही लगेंगे, पैंतालीसवां नहीं लगेगा। इसका मतलब केवल छटनी होनी है, छटनी उनकी होनी है जो टॉप है। अभी जैसे आपने रीट का दिया, रोजाना विद्यार्थी पूछ सब कट ऑफ कितनी रहेगी, कट ऑफ का मतलब कहां तक है। किसी ने कहा कि साहब जिसके नब्बे परसेंट है वहां तक सिलेक्शन होगा, लेकिन नवासी वाले की मेहनत कम है क्या? थोड़ा सा है तो कम है, लेकिन नब्बे वाला तो सफल और नवासी वाला क्या है? असफल नहीं, दुनिया का सबसे बेकार व्यक्ति है। घर वालों की नजर में भी सबसे बेकार है, पड़ोसियों के सबकी नजर में है, कुछ नहीं किया और आपने जी तोड़ मेहनत करके केवल एक प्रश्न कम किया है, लेकिन आप दुनिया के सबसे बेकार व्यक्तियों में हो गए, असफल हो गए। और नब्बे वाला क्या हो गया? सक्सेस हो गया, सफल हो गया। तो यहाँ तो केवल छटनी है, पास फेल का कंसेप्ट नहीं है। अब मैं थोड़ी सी दो बातें आपसे इस संदर्भ पे करूंगा कि ये कैसे आप कठोर मेहनत कर सकते हैं, कैसे आप सटीक रणनीति अपना सकते हैं। रणनीति का जो सेशन है उस हर सेशन का अलग-अलग पार्ट है जो क्लास में आपके बीच में आएगा। सक्सेस, सफलता, यदि सौ प्रतिशत सफलता का जो पैमाना है उस पैमाने को यदि आप देखें तो इसके दो पार्ट है। एक ए पार्ट है जिसको अपन कहें कड़ी मेहनत, और एक दूसरा बी पार्ट है जिसको अपन कहें रणनीति, स्ट्रेटजी। लगभग आप देखेंगे तो ये 80% इसका योगदान है और लगभग इसका 20% योगदान है। और आज के समय में पॉइंट टू में सफल और असफल का निर्धारण होता है। तो अपन ये तो दोनों को एक डिमार्केशन किया है, आप इसको थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हो आपके अनुसार, लेकिन निर्धारण इसका यही है। यदि आपको सफल होना है तो आपको ये दोनों काम करने होंगे। मैं दोनों को प्रूव करूंगा आपको, और दोनों जब एग्जाम में आगे भी बात होंगी तब भी आपके सामने आएंगे। और मैंने इसमें भी ये केवल ये नहीं लिखा है, मैंने इसके साथ क्या सब जोड़ा है, कठोर मेहनत, हार्ड वर्क, कड़ी मेहनत। और ये इसका कोई विकल्प भी नहीं है। आप ये देखें कि इसका कोई विकल्प, कोई विकल्प नहीं है, ये करना ही पड़ेगा आपको। हालांकि जो घर से माता-पिता की जो पुण्य कमाई का पैसा लेके जयपुर आया है और जो मेहनत तो करेगा ही, यानी ये कार्य तो उसका है ही, ये तो कंफर्म है। फिर भी आप इसको समझ ले, मेहनत और कड़ी मेहनत में फर्क क्या है। जब जिस कार्य को करते करते आपका मन ऊब जाए और शरीर थक जाए, उसके बाद भी उसी शिद्दत से, उसी मेहनत के साथ, उसी जज्बे और जुनून के साथ उस कार्य को करते रहना, दैट्स ऑल हार्ड वर्क। आपने देखा कि अलार्म, आपने टाइम भरा सुबह चार बजे का, सर्दी का समय था, तो चार बजे अलार्म तो बजनी थी, और चार बजे जैसे अलार्म बजी तो हाथ निकाला, पता चला कि बाहर तो सर्दी है, तुरंत अलार्म को बंद किया और हाथ को वापस ले लिया। फिर उसके बाद भी नहीं उठे, और फिर आप सुबह वही छह बजे के आसपास उठे और फिर आपने अध्ययन किया। यानी वो जो एक सामान्य मेहनत है, लेकिन चार बजे ही अलार्म बजी और उसी समय आपका जज्बा था, आप उठ खड़े हुए और उस कार्य को करना प्रारंभ कर दिया। ये आपका हार्ड वर्क है। और ये हार्ड वर्क ये मानता हूं कि जो विद्यार्थी जयपुर में आ रहा है, जो इतनी समझ है, जिसकी उम्र लगभग बीस साल के आसपास है, तो मैं मानता हूं कि निश्चित रूप से वो हार्ड वर्क तो करेगा ही। और हार्ड वर्क करे तो दिन में कितना पढ़ सकता है? चौबीस घंटे में। घंटे तो सबके लिए चौबीस ही है। कितना पढ़ सकता है? आठ से दस। मैं दस से बारह तो ठीक है, खूब है। वैसे ये अपना जो मस्तिष्क है ना, इसमें चाहे कितना ही पढ़ लो, ये कभी थकता नहीं है। ये सोने के बाद भी कुछ ना कुछ चलता ही रहता है इसमें। कई बार रहता है ना कि काफी देर होगी पढ़ते हुए, थोड़ा सा आराम कर लें, चाय की चुस्की ले लें। ये अपना सोचना है, मस्तिष्क का नहीं है। ये कभी नहीं रुकता है। सोने के बाद सपने लेने लग जाता है। अपन तो जा रहे हैं सो रहे हैं, फिर भी सपने ले लेता है, दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, हैं? तो मैं कह रहा हूँ कि 10 से 12 घंटे, यदि 24 घंटे का आप कैलकुलेशन करेंगे तो आप देखेंगे कि 6-7 घंटे की नींद भी है, सुबह शाम को नहाना धोना खाना पीना भी है, समाचार पत्र पत्रिकाएं भी पढ़नी है, या यार दोस्तों के साथ सुबह शाम को आपको एक बार चाय की चुस्की भी लेनी है किसी थड़ी पे बैठ के। ये प्रचलन कुछ ज़्यादा ही चला है इस समय, ये चाय वाला तो जगह जगह। तो मैं कह रहा हूँ कि इसमें से 10-12 घंटे बचते हैं, लेकिन जब परीक्षा नज़दीक आएगी तो ये 12 से 14 घंटे भी पढ़ सकते हो आप। जब एग्जाम का 1-2 महीना रहता है ना, उस समय हम ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं, तो काम ज़्यादा करने लग जाते हैं। तो 10 से 12 घंटे भी आप कंटिन्यूअस पढ़ते हैं, रेगुलर पढ़ते हैं, तो इसका मतलब हार्ड वर्क तो कर ही रहे हैं। और ये हार्ड वर्क 10-12 घंटे तभी पढ़ सकते हैं जब आपकी इच्छा शक्ति दृढ़ इच्छा शक्ति हो, यानी आपकी विल पावर मजबूत हो। विल पावर का मतलब आपका जुनून। ये सब जो एग्जाम है ना, ये सब जुनून के हैं। यदि आपने ये देखा कि सभी को मैं खुश करके और फिर पढ़ाई कर लूं, जो संभव ही नहीं है। ये पढ़ाई भी कीमत मांगती है, ये आपकी विवाह शादी भी छुड़वा देगी, आपका आना जाना भी इधर उधर का छुड़वाएगी। ये जो बहुत ज्यादा लोगों से आप सामाजिक सरोकार करते हो वो भी छुड़वा देगी। उसका कारण है कि इसको समय चाहिए, टाइम चाहिए। ऐसे बहुत विद्यार्थी हैं जो बहुत एक्सीलेंट थे, जिनका एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत शानदार है, बहुत अच्छी परसेंटेज है, चयन नहीं हो पाया। उसका कारण है कि वो इतना समय नहीं दे पाए, उन्होंने समय को और कहीं दे दिया। लगता है, दिखने में लग रहा है एकेडमिक रिकॉर्ड ये कह रहा है कि बहुत शानदार है, इसका तो हो जाना चाहिए, फिर भी नहीं हो रहा। तो उसका कारण है कि कहीं ना कहीं कोई खामी है, उनको चेक करेंगे तो। और ये आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति होगी तो आप ये कर पाएंगे। और ये दृढ़ इच्छा शक्ति आपके मस्तिष्क में होगी। कोई भी कार्य जीवन में आप करेंगे, सबसे पहले उसका बीज मस्तिष्क से शुरू होगा। कोई किसान पानी इसलिए खेत में देता है, उसको दिखता है कि 4 महीने बाद फसल आएगी।
पहले उसका एक खाका तैयार होता है, फिर उसके बाद वो मूर्त रूप में आता है। जैसे आपने देखा कि ताजमहल कहाँ है? आगरा में। ताजमहल अचानक तस्वीर जो है वो खड़ी नहीं हुई। ताजमहल इमारत का किसी के मस्तिष्क में विचार आया और उस विचार से पेपर के ऊपर उसका नक्शा बना और नक्शा बनके फिर वो भव्य इमारत बनी। तो आपकी भी जो तैयारी है ना, उस तैयारी का पहले आपका मस्तिष्क में इसकी पिक्चर बने, आप किसका एग्जाम देने चाह रहे हो, उसकी क्या प्लानिंग है, कैसे आप उसकी तैयारी करोगे, कैसे गुड मटेरियल है, कैसे आप क्लासेज लेंगे, कैसे उसका आपने निर्धारण किया है, ये सभी आपका हार्डवर्क है। और जो इसकी दृढ़ इच्छा शक्ति होगी तो ये कार्य कर पाएगा, अन्यथा कर भी नहीं पाएगा। आपने खूब इतिहास में पढ़ा है, महाराणा प्रताप लंबे समय तक युद्ध करते रहे, जंगलों में भटकते रहे, क्योंकि उनकी विल पावर मजबूत थी। वो तो पता था अन्यथा वो भी अधीनता स्वीकार कर सकते थे ना, लेकिन उनका निर्णय कैसा था, दृढ़ इच्छा शक्ति थी कि नहीं, मेरे को ये स्वीकार नहीं है स्वाभिमान के रूप में, और वो अंतिम समय तक अपने विल पावर के साथ डटे रहे। कई बार क्या रहता है कि विल पावर कमजोर जैसे ही होगी ना, तो आपकी पढ़ाई यानी कम हो जाएगी। और आज का जो समय है ना, एक तो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी आ गई कि जिसको विद्यार्थी को संभलने में और सोचने समझने में भी कठिनाई हो रही है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। बहुत से विद्यार्थियों का तो जो स्विच है ना, ये विल पावर का, ये मस्तिष्क पे है, चलता हुआ कोई विद्यार्थी आया दबा गया और उसका ऑफ हो गया। ये ऐसी स्थिति है इस समय। ये केवल क्लास का माहौल है जो आपको पॉजिटिविटी देता है, बाकी अपन का ये बहुत कठिन दौर है। मैं कहूं कि आप काम करने लगे, एक विद्यार्थी लगातार काम करने लगा और काम करते करते फिर देखा 10-12 घंटे लगातार पढ़ रहा था और आपने उसको देखा फिर भी चयन नहीं हुआ। क्या कि उसने क्या कठोर मेहनत नहीं की? की, लेकिन 10-12 घंटे पढ़ने के बाद भी सिलेक्शन नहीं हुआ। अब 10-12 घंटे पढ़ने के बाद सिलेक्शन नहीं हुआ, फिर प्रश्न उठता है क्यों नहीं हुआ। फिर पहला प्रश्न तो यह आता है कि साहब भाग में नहीं था, और उस भाग को आज तक न तो आप सही ढंग से जान पाए हो और न मैं जान पाया हूं भाग क्या है। पहला प्रश्न तो यह है कि भाग में नहीं था। दूसरा प्रश्न, जैसे अभी अपन का कौन सा वर्ष चल रहा है, 2023, और 2023 का जो वर्ष है, ये कैलेंडर वर्ष, इसके अंकों का जोड़ अपनी राशिफल में फिट नहीं बैठ रहा।
कई कारण है ना, परीक्षा पता नहीं किस दिन हो, कई बार हो सकता है बाहर से ही हो जाए, हैं भाई किस बार को एग्जाम हो रहा है, तो वो एग्जाम की डेट वगैरह तो आरपीएससी तय करती है। तो ये देखा कि 2023 का वर्ष में जो ये एग्जाम हुआ था ना, ये मेरे लिए शुभ नहीं था, बता दिया था कि ये वर्ष आपके लिए ठीक ठाक नहीं है, ठीक है, स्वास्थ्य का पाया कमजोर रहेगा, हैं, कमाओगे खूब रुकेगा नहीं, हैं, तो इस तरीके की जो बातें हैं। बल्कि मेरा ये मानना है कि ये तो हर वर्ष बदलते हैं। किसी विद्वान ने कहा है कि कैलेंडर बदलने से हालात नहीं बदलते, हालात बदलते खुद के बदलने से। आपको स्वयं को बदलना पड़ेगा, तभी आपका रिजल्ट हो सकता है। तो ये भाग्य नहीं है, कैलेंडर नहीं है, इस बातों को छोड़ें। और आपका काम तो ये था कि आपने कठोर मेहनत ईमानदारी से की, फिर भी चयन नहीं हुआ, तो फिर कहीं आपने इस पे भी क्या ध्यान दिया। ऐसे बहुत विद्यार्थी हैं, अब की बार हमारे पास 2500 विद्यार्थी थे geography में, जो विद्यार्थी ऐसे भी थे जिन्होंने बहुत मेहनत करने के बाद भी फाइनल एग्जाम में उनकी जो स्ट्रेटजी थी वो ध्वस्त हो गई और उनको ये लग रहा है कि ये मेरी गलती हो गई। तो जब मैं देखता हूं कि ये बहुत महत्वपूर्ण है, पाठ जरूर कम है, लेकिन इसके साथ आपने खूब मेहनत करके गए, आपने लंबी छलांग लगानी थी, लेकिन जब आप दौड़ के गए और आपका पैर सही नहीं बैठा, तो आपकी क्या लंबी छलांग लग सकती थी? तो आपका वो अटेम्प्ट फेल हो गया। और ये एग्जाम तो एक ही दिन का है, आपको पता है कि उसी दिन सब कुछ होना है। जो छह महीने, सात महीने, आठ महीने जितना भी पढ़ा वो एक दिन में सब कुछ निचोड़ उसी दिन हो जाएगा और वो तीन घंटे का पेपर हो जाएगा। और आप में से मैं बता दूं कि जो भी तैयारी कर रहे हैं, कम से कम छह महीने की तैयारी होनी चाहिए आपकी, छह माह की। कभी आप समझे कि छह महीने तो खूब है, दो तीन महीने तो घूम लेते हैं। इसका पूरा कैलकुलेशन किया हुआ है मेरा, कैलकुलेशन कर लेना इसको। जो विद्यार्थी पहली बार तैयारी कर रहे हैं उनको कम से कम छह महीने, नया विद्यार्थी है उसके लिए ये हो सकता है वो चार महीने के अंदर चीजों को रिकॉल कर सकता है, लेकिन पहली बार तैयारी करें तो छह महीने तो लगेगा ही। कभी लगे कि जब जाऊंगा, जब डेट आ जाएगी, परीक्षा आ जाएगी या भर्ती आ जाएगी तब तैयारी शुरू करूंगा, उस समय आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, ये ध्यान रखें। और ये आज का जो समय है ना, दस बारह घंटे पढ़ने के बाद भी आप देखेंगे केवल क्लास का माहौल, केवल आपके परिवार के माहौल के अलावा बाहर का माहौल वो पॉजिटिव कभी नहीं रहता है।
और आज के दिन बहुत ज़्यादा जो अपन के पड़ोसी भी है ना, वो ज़्यादा ये नहीं चाहते कि इनका बेटा बेटी बहुत ज़्यादा अच्छा सफल हो जाए, हो जाए कोई थोड़ा बहुत हो जाए, लेकिन ज़्यादा वो भी नहीं चाहते। और आज का समय तो इतना प्रतिस्पर्धी का है, अब यदि 10-12 घंटे पढ़ने के बाद भी सिलेक्शन नहीं हुआ और नहीं हुआ पड़ोसी को पता चल गया, तो सबसे पहले घर वालों से पड़ोसी पूछेगा क्या हुआ आपके बेटा बेटी का। उसको तो पता है, लेकिन फिर भी पूछेगा सुबह सुबह, क्योंकि आपके माजने निकालने ना उसको, अगर भाई आप क्या कर रहे थे। तो घर वाले ने कहा कि भाई नहीं हो पाया सिलेक्शन। तो पड़ोसी ने कहा कि मेरे को तो पता था, लेकिन हमने तो इसलिए नहीं कहा कि आपका मन दुखी नहीं हो, वो तो सारे दिन तो मोबाइल पे लगा रहता था। ये पड़ोसी का कहना है, ये मैं नहीं कह रहा हूं। अच्छा, मोबाइल की एक लिमिटेशन है, इसकी जरूरत है, लेकिन सारे दिन मोबाइल पे लगा रहता था, इस इंडिकेशन को आप समझ गए होंगे कि ये अपने काबू में रहे। मेरा केवल इतना इंडिकेशन ध्यान दिलाने का था। और यदि चयन हो गया आपका, कड़ी मेहनत करने से सफल हो गए, तब पड़ोसी नहीं पूछेगा, तब बताना पड़ेगा घर वालों को भी, अगर हमारे बेटा बेटी का सिलेक्शन हो गया है, आपको मिठाई खिला देंगे। तो कहेंगे होना ही था, रोजाना 10 से 12 घंटे पढ़ रहा था, वो डेली पढ़ रहा था, उसका तो सिलेक्शन कंफर्म था, हमें तो पहले ही पता था। अच्छा, दुनिया में आज तक कितने भी काम कर लेना आप, हर काम का रिएक्शन जरूर होगा, कितना ही काम कर लेना। आप पढ़ाई शुरू करने से आप आगे जीवन में देख लेना, आप जो भी काम करोगे, काम करने का मतलब एक्शन, और उसके जैसे ही आपने काम शुरू किया तो निश्चित रूप से कोई रिएक्शन तो आएगा, ये तय है, जीवन में तय है। तो कहीं आप चले, घर से चले, कहाँ जा रहे हो? जयपुर जा रहा हूं, तैयारी करने के लिए जा रहा हूं, तो कुछ तो वहीं कह दिया अड़ोस पड़ोस में, तेरे जैसे तो खूब गए हैं, चले जाना, कुछ नहीं होगा, वहीं कह दिया उसने। कुछ यहां पहुंचे और कोई पुराना विद्यार्थी था जो 8-10 साल से जयपुर में ही था, उसने पूछा कहाँ से आए हो? यहां से आया हूं, किसी स्थान से बताया, किस लिए आए हो? कोचिंग करने के लिए आए हो, तैयारी करने के लिए। उसने कहा 10 साल हो गई, 10 साल तो मेरे को हो गई। वो क्या कह रहा है, तेरा नंबर 10 साल के बाद आएगा। भाई आपने जो गलती की है, जो गलती करके जिस सबक को आपने सीखा है, वो सबक मैं गलती करके नहीं लूंगा। मैं अच्छे गाइड या मेंटर टीचर से समझूंगा। सर करोल सर 10 मिनट दे मेरे को एक बार, 10 मिनट।
तो यानी कि मैं वो गलती करके और फिर मैं आगे जाके उसको सीखूं, मैं बेहतर है कि मैं एक अच्छे मेंटर गाइड टीचर से समझूं आ किसका क्या रास्ता है जिससे कि मैं सफल हो सकूं। तो इसलिए मैं कहता हूं कि जब भी जीवन में हो तो रिएक्शन होगा। मैं बहुत उदाहरण देता हूं। दुनिया में कहते हैं कि पहली बार जब इंजन की नौका बनी थी, पहले तो नौका क्या हाथ से पतवार से पानी निकालना होता है। अब भी देखते हो झील वगैरह में जहां पर्यटन होता है, हाथ से पानी चलाते हैं नौका में। पहली बार जब इंजन की नौका बनी, जिस इंजीनियर के मस्तिष्क में ये आया कि कोई स्वतः स्वचालित कोई नौका बनाई जाए, तो वो अपने काम में लगा हुआ था, नौका बना रहा था। उसके पास से आप जैसा मेरे जैसा कोई साधारण व्यक्ति गुजरा, तो उसने पूछा क्या कर रहे हो भाई साहब? उन्होंने कहा कि ऐसी नौका बना रहा हूं जो अपने आप ही चलेगी। उसने कहा लगता है गड़बड़ हो गया, आज तक तो कभी चली नहीं, देखी नहीं है, ये कैसे चलाएगा? लेकिन वो व्यक्ति अपने काम में लगा रहा जैसे आप अपने काम में लगे हुए हो। और वो निश्चित रूप से करते करते जब उसने नौका तैयार कर ली तो उसने ले जाकर समुद्र में उतारा, तो बहुत भीड़ इकट्ठी हुई। तो सबने एक ही कहा कि आज तक नहीं चली तो नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। उसने नौका को स्टार्ट किया और नौका तेजी से दौड़ने लगी। और जैसे नौका दौड़ने लगी तो सबने एक ही कहा चल गई लेकिन अब रुकेगी नहीं। रिएक्शन, एक्शन के साथ रिएक्शन है। जब तक नहीं चल रही थी तो कह रही थे क्या, और चल गई तो तो आप जीवन में कर लेना चाहिए कोई भी काम, पूरे जीवन में। ये जीवन अपना प्रयोग के रूप में देख लेना, जब भी काम करेंगे तो रिएक्शन होगा। तो पहले तय कर लें, घर से आगे तो रिएक्शन तो होना है, अच्छे भी होंगे बुरे भी होंगे, लेकिन अपने को उन पे ध्यान नहीं देना है। सब चीजें निर्धारित होंगी आप पे, आप क्या करते हो। आपका पहला काम ये था, दूसरा काम ये है। और इस काम की केवल मैं आज एक ही बात करूंगा और ज्यादा बात नहीं करूंगा, क्योंकि आज का सेशन ही सेमिनार का सेशन है। इसमें जो रणनीति के अंदर क्या है कि पेपर को कैसे अटेम्प्ट किया जाए। छह महीने तैयारी की, पेपर देने गए, पता चला हाँ वहां पहुंचे तो हाथ में तो पसीना आने लग गया है, माथे भी पसीना आ रहा था, बार बार पेशाब लग रहा है। ये तनाव के लिए अच्छा होते हैं कि नहीं? मैं उस प्रक्रिया से गुजरा हुआ हूं।
मेरे को समझ में है आपको क्या तकलीफ आने वाली है, उन तकलीफों को कैसे दूर किया जा सकता है। तो वो जो प्रेशर है, जो तनाव है, जो डिप्रेशन है, उसको कैसे दूर किया जाए। आपको अंतिम दिन का जो एग्जाम का जो माहौल है उस माहौल को यहाँ दिया जाए, जिससे आपका जो तनाव पहले दूर हो सके, आपका जो प्रोसेस आगे गुजरना है वो प्रोसेस यहाँ गुजरे। पेपर को कैसे अटेम्प्ट करें, कितने प्रश्न कम से कम कैसे गलत हों, ज्यादा से ज्यादा प्रश्न अटेम्प्ट कैसे करें, कौन सा गुड मटेरियल पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना है। अच्छा, ये तो बहुत महत्वपूर्ण है कि पढ़ना है, इसके साथ ये भी महत्वपूर्ण है कि क्या नहीं पढ़ना है। बहुत से विद्यार्थियों को तो ये नहीं पता रहता है कि पाठ्यक्रम क्या था। कई ने कह दिया तो सिलेबस से ही बाहर आ गया, पहले तो सिलेबस तो समझते, सिलेबस है क्या। तो ये भी जरूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है। उसके साथ ही जब आप देखेंगे कि नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचा जा सकता है, और आपने खूब देखा होगा जब भी आपने परीक्षाएं दी होंगी तो कुछ रिस्क भी लिए होंगे, रिस्क से लेके आंसर भरते हैं ना भाई, कोई प्रश्न का आंसर नहीं आ रहा फिर भी आपने भर दिया तो वो क्या है, रिस्क। कहते जिंदगी में रिस्क नहीं लेना भी अपने आप में सबसे बड़ा रिस्क है। आप जयपुर आए हो ये भी रिस्क है, आप कोचिंग का चुनाव करोगे ये भी रिस्क है, और आपने शुरू में कौन सा डिग्री की है ये भी आपका रिस्क था। हर जीवन पे रिस्क है, तो आप इसे दूर नहीं जा सकते। आपको रिस्क लेने की और आपको रिस्क को सही करने की आप में काबिलियत होनी चाहिए। अच्छा, ये आपने देखा कि आपने जब प्रश्न नहीं आ रहा था तब भी आपने अटेम्प्ट किया, कैसे किया उस प्रश्न को? हनुमान जी का नाम लेके, सरस्वती का नाम लेके भरा, कैसे भरा? उसका भी एक निर्धारित तरीका है, साइंटिफिक है वो, जिसको मैं और सरल भाषा में कहूं तुक्का लगाना। समझ गए होंगे शायद, तुक्का लगाया ना, तुक्का लगाया ठीक हो गया मेरा। तुक्का लगाने की फिक्स पद्धति है, और जब आपके टेस्ट होंगे तो उस समय मेरे सेशन आएगा बीच में, अब तुक्का कैसे लगाएं, आप अपने तरीके से लगा लेना, फिर मेरे तरीके से लगा लेना, और फिर आंसर को आप चेक कर लेना, फिर पता चल जाएगा कि तुक्का कैसे लगाना चाहिए। यानी आधे अधूरे प्रश्न का आंसर भी कैसे सही हो सकता है, ये भी एक प्लानिंग है, स्ट्रेटजी है। तो ये सारे सेशन अपनी रणनीति के हैं, और रणनीति में ये बहुत महत्वपूर्ण है। मैं एक सरल सा एग्जांपल दूं, यदि आपके सामने देखा जाए एक पेपर में 100 प्रश्न आ रहे हैं, आप देखना उस पेपर में से तो लगभग 60 प्रश्न आपको यहां मिलेंगे, जो त्रिभुज का सबसे बड़ा ट्रायंगल है।
और ये रोजाना आप, मैं कहता हूं तीन से चार घंटे यदि पढ़ें आगामी छह महीने तक, तो ये आपका तैयार हो सकता है। ये कक्षा छह से बारह तक की जो पुस्तकें हैं, एनसीईआरटी की, राजस्थान सरकार की जो पुस्तकें एक ही हैं, उनको यदि पढ़ा जाए तो ये आपका मटेरियल तैयार है। चाहे कोई भी एग्जाम दे लेना आप, चाहे आप रीट पात्रता दे लें, मुख्य दे लें, ग्रेड सेकंड दे लें, ग्रेड फर्स्ट दे लें, जूनियर अकाउंटेंट, जहां भी कहीं आता है जो जीके का पोर्शन, तो ये आपके साठ परसेंट तैयार हैं इस सौ में से। अच्छा, ऐसे भी होंगे जिन्होंने एक भी दिन नहीं पढ़ा, वो भी पेपर को देखेगा ये तो मेरे को आ ही रहा था, ये आ रहा था आपको, ये ये प्रश्न थे, ये सिलेक्शन नहीं होगा यहाँ, लेकिन ये जरूरी है कि इनको करना। इससे ऊपर देखो, यहां से प्रश्न कितने लिखे, कितने लिखे, इससे कितने, आधे। टाइम देखो कितना है प्रतिदिन। यदि ये आपने इसको गणित को सही ढंग से समझ लिया, प्रश्न आधे, समय कितना, दुगना। साठ से ऊपर जब प्रश्न करोगे ना पेपर में, इकसठ, बासठ, तिरसठ, हजारों की संख्या में विद्यार्थी बाहर होते जाएंगे। और जब आप पहुंचते पहुंचते जाएंगे, जब पता चला और ये जो तीस प्रश्न है, और सही मायने में कोचिंग का रोल तो यही है, जो सही मायने में कोचिंग का जो रोल है, हालांकि कोचिंग में यहाँ जीरो से शुरू किया जाता है, टॉप लेवल तक पढ़ाया जाता है, लेकिन यहाँ से समय तो हो गया छह से आठ घंटे, छह से आठ घंटे ये हैं आपके, तीन चार घंटे में आप इसको पढ़ सकते हो। ये लगभग आपके सामने मैं कहूँ नौ से बारह घंटे के आसपास का समय हो गया। और आप देखेंगे ना तो आठ से दस प्रश्न यहाँ हैं, हो सकता है पांच प्रश्न हो, सात प्रश्न हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं। और ये प्रश्न आप देखें तो इसका, इस वाले भाग से देखें तो आप देखें छठा हिस्सा है, और समय यहां से आप देखें ना तो तीन गुना लगेगा। तीन गुना समय का मतलब कितना हुआ, नौ से बारह घंटे। और आप पढ़ कितने सकते हो चौबीस घंटे में? यही तो समय है आपके पास, चौबीस घंटे से ज्यादा समय तो है नहीं। दस हो सकता है कोई विद्यार्थी नौ घंटे में पढ़ ले, या आईक्यू तेज है जल्दी पढ़ता है, कोई दस घंटे में पढ़ रहा है, कोई ग्यारह घंटे में पढ़ रहा है। मैं कह रहा हूं नौ से बारह घंटे ये पढ़ेगा तो ये प्रश्न होंगे। और ये वो प्रश्न है जो यूनिवर्सल समस्या है, तो सबके लिए समस्याग्रस्त है। आज तक आपने जितने भी पेपर दिए, क्या सारे प्रश्न आते थे? ईमानदारी से बताओ, आते थे क्या? सभी के सभी आ रहे हो? मान लो सौ का पेपर है तो सौ के सौ ही आ रहे थे क्या? दो चार पांच प्रश्न वो आते हैं जो पहली बार आते हैं, और वो पहली बार आते हैं ना, वो ये प्रश्न है। और ये प्रश्न यूनिवर्सल समस्या है, ये सबके लिए समस्या है। मैं कहूं कि इनको नहीं आ रहे, इनको नहीं आ रहे, मैं कह रहा हूं या किसी को नहीं आ रहे। मैं आपके एक उदाहरण रखता हूं, उससे और अच्छा समझ में आए। आपने महारानी लक्ष्मीबाई का नाम सुना? तलवार चलाती थी, उसकी तलवार का क्या नाम था? किसी को भी पता है तो बता दो आप में से।
मैं बता दूं, मेरे को भी नहीं पता। मेरा उद्देश्य आपका ज्ञान चेक करना नहीं है, मेरा केवल उद्देश्य ये है कि ये यूनिवर्सल समस्या है, किसी को नहीं आते हैं। क्या इस प्रश्न से किसी को समस्या थी? दो मिनट आ जाए, इधर आ जाए मैंने आप। तो इस वाले प्रश्न, ये यूनिवर्सल समस्या है। आपको यदि विद्वान बनना है तो इसको पढ़ना, और यदि आपको सफल होना है तो इसको पढ़ना। अच्छा, विद्यार्थी कोचिंग में आता है तो पहले तो गुरुजी को चेक करता है, गुरुजी को क्या आता है, और बाद में पढ़ना शुरू करता है। तो विद्वान बनेंगे जब तो इस पे रहेंगे, तो लगे तो गा, पढ़ तो रहे हैं, लेकिन केवल ये प्रश्न पढ़े और ये प्रश्न जो सिलेक्शन वाले थे छूट गए। तो मेरा मानना है इसको तो छोड़ें, जहां अपनी नियुक्ति होगी, जहां कोई कुर्सी मिल जाएगी वहां बैठेंगे और फिर इनका अपन आंसर ढूंढ लेंगे। अभी अपन इस पे काम करें और ये अच्छी तैयारी अपन एक सरल रास्ता है जिससे आसानी से तैयारी की जा सकती है। कोई इससे संबंधित कोई प्रश्न है क्या? तो मैं जहां भी भूगोल विषय होगा तो वहां आपके बीच में आऊंगा और फर्स्ट ग्रेड geography का जो बैच है वो कृष्ण जी बताएंगे, तो मैं आपके बीच में रहूंगा। और अपने बीच में ही डॉक्टर लक्की आहूजा मैडम आ गई हैं। और जो मैं ये कहूँ अतिशयोक्ति होगा कि पूरी राजस्थान के अंदर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में यदि कोई मनोविज्ञान पढ़ाने वाली शख्सियत है तो डॉक्टर लकी आहूजा हैं। और पिछले चार पाँच साल से मैं मैडम से जुड़ा हुआ हूँ और हमारा स्वयं का जो कोर्स था वहाँ भी बच्चों को जो geography वाले कोर्स में भी मैडम का विशेष रहा। जो हमारा अभिव्यक्ति क्लासेस Jaipur का जो फर्स्ट पेपर है उसके साथ में हमने साइकोलॉजी को जो रखा है और डॉक्टर लक्की आहूजा मैडम ही रही हैं और बच्चों ने बहुत अप्रिशिएट किया है। और अप्रिशिएट तब किया है कि जब परीक्षा के अंदर इनके प्रश्न आए हैं और तार्किकता से आए हैं। तो मैं आप सबके बीच में डॉक्टर लक्की आहूजा मैडम को आमंत्रित करता हूं। अच्छा, आइए आइए सर। अच्छा, इसी बीच में अपने बीच में तरुण सर हैं जो राजस्थान इतिहास क्लास संस्कृति से आपके बीच में रहेंगे। अच्छा, Rajendra Saran sir, sorry Rajendra Saran sir जो समाजशास्त्र विषय से हैं और सर की कोई क्लास होने के कारण वो आपके बीच में हैं। तो दो मिनट के लिए राजेंद्र सर।
नमस्कार बच्चों। ये क्या है कि गुरु लोगों का आप लोगों के प्रति समर्पण है कि इनको भूगोल के अलावा कुछ नहीं दिखता, याद नहीं रहता, इसलिए मेरा नाम भी भूल गए हैं, साथ साथ काम करते हैं हम लोग, ठीक है। ऐसे ही शायद हो सकता है मुझे भी मेरे साथी का नाम याद नहीं रहे, ऐसे मैडम खड़े हैं। तो कुल मिलाकर के बात क्या है कि ये चीज़ें मायने नहीं रखती है कि किस नाम से संबोधित किया। सबसे बड़ी बात यह है कि आप, आप जो आज लोग यहाँ एकत्रित हुए हो, ठीक है, पिछले हम लोग 10-12 साल से काम कर रहे हैं इस फील्ड में, और सेमिनार में मुझे लंबा चौड़ा ज़्यादा बोलने की आदत भी नहीं है, और आज भी जैसे मैं आपके बीच में उपस्थित हुआ हूँ तो मेरी सामने 11 बजे क्लास है, समय क्लासेस में लाइव क्लास भी है, अब 2-3 मिनट बचे हैं शायद। तो मोटी मोटी बात यही है जी कि मेरी तरफ से आप लोगों को यही कहना है कि मेरा नाम जैसे सर ने बताया कि राजेंद्र सारण, और मैं सोशोलॉजी से lecturer हूँ और अभी मेरा वाइस प्रिंसिपल में भी हो चुका है, और सर का के साथ में लंबे समय से हम लोगों ने काम किया है, और इसको तो मैंने देखा है पहले। हाँ, तुम्हारी कोई बहन है क्या? एक ही है, देखा होगा कहीं पहले, पढ़ी हो क्या कोचिंग में? कहाँ पे? आपने ऑनलाइन भी कहीं काम किया है किसी प्लेटफॉर्म पे? बस वहीं देखा है मैंने, हाँ वहीं देखा है। हाँ, ये मैडम भी थी, आप भी थी। हाँ हाँ, मुझे नहीं जान पा रहे हो, हाँ मैंने आपको जान लिया। <clears throat> तो परिचय मेरा हो गया है, और सबसे बड़ी बात यह है कि आज तक का ट्रैक रिकॉर्ड यही है कि कभी हमारी तरफ से ऐसा कोई अन्याय नहीं हुआ कि जिससे बच्चे जो है वो यहाँ हमसे पढ़ने के बाद में ऊपरी मन से या मन से किसी भी तरीके से हमें कोसे या हमें दोष दे। कहने का भाव यही है कि अगर आप लोग हमें जिम्मेदारी दोगे तो उस जिम्मेदारी को हम बखूबी निभाएंगे। वो एक अलग बात है कि ये, ये जो लगभग आपके सामने टीम खड़ी है, लगभग लगभग सारे जो हैं गवर्नमेंट सर्वेंट है, तो एक थोड़ा सा एक अलग तरीके का ट्रैक रहेगा, बस वही एक कमजोरी है और कोई नहीं है। बाकी जो जिम्मेदारी हमें मिलेगी उसको हम बखूबी निभाएंगे, और पढ़ने के बाद में आपको ही लगेगा कि कमी हमारी थी, सर की तरफ से, स्टाफ की तरफ से कोई कमी नहीं थी।
हो सकता है एग्ज़ाम देने से पहले आप लोगों को लगे कि क्या पढ़ा रहे हैं, कैसे पढ़ा रहे हैं, वो एक अलग बात हो सकती है, लेकिन हम लोग क्या है कि बीच बीच में कड़वी दवाई भी देते हैं, पीनी पड़ती है, लेकिन इलाज पक्का कर देते हैं हम, मीठी दवाई नहीं देते हैं। दवाई हमारे पास क्या होती है, कड़वी होती है, जिससे आपका क्या है, इलाज होता है। तो बस विश्वास दिलाने के लिए आप लोगों के बीच में उपस्थित हुआ हूँ कि अच्छी टीम है, अच्छा काम करते हैं, और जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत रिकॉर्ड है, भाई साहब ने भी अच्छे रिजल्ट दिए हैं। मैं तो सिर्फ इतना दावा कर सकता हूँ कि फर्स्ट ग्रेड में school lecturer में मैंने सिंगल सीट पर भी एक सिलेक्शन दिया है राजस्थान में। 2016 की जो भर्ती थी उसके अंदर टोटल शायद लगभग 10-11 सीट थी सोशोलॉजी से, और उसमें जनरल लेडीज़ की एक ही सीट थी और फोर्थ रैंक लेकर के आई थी। जोधपुर गुड्डा बिश्नोईयान में पोस्टेड है लड़की प्रियंका शर्मा नाम से, तो अब शायद वो जयपुर आ गई है ट्रांसफ़र करके। और पिछली जो भर्ती थी, पिछला जो रिजल्ट आया था उसमें राजस्थान की जो पहली, दूसरी और तीनों जो रैंक थी फर्स्ट ग्रेड की, वो तीनों रैंक मेरे मार्गदर्शन में हुई है। मैं इतना विश्वास दिला सकता हूँ। ये रिकॉर्ड है, आप कहीं भी चेक कर सकते हो, आप उन स्टूडेंट से बात कर सकते हो। तो मैं अपने आप में मानता हूँ कि इस उम्र तक जो मैंने मुकाम हासिल किया है, सपना होता है किसी का भी, हमारे विद्यार्थी हैं वो आगे बढ़े, हमेशा शिक्षक जो है वो ये सोचता है कि हमारे विद्यार्थी वो आगे बढ़े, कामयाब हो। लेकिन मैं ईश्वर का धन्यवाद देना चाहूँगा कि मुझे ईश्वर ने इस उम्र में जो एक सपना होता है टीचर का, वो मेरा पूरा किया है कि राजस्थान की मैंने पहली, दूसरी और तीसरी तीनों रैंक मैंने मैंने दी है। और टोटल कुल मिला के बत्तीस में से आठ सिलेक्शन जो है मैंने अकेले ने दिए हैं पूरे राजस्थान में। हालांकि सोशोलॉजी से ज़्यादा सीटें आती नहीं हैं, लेकिन फिर भी रिकॉर्ड मेरा बहुत क्या अच्छा है। धन्यवाद। ठीक।
ऑन है माइक ना सेट हो सर। हेलो, ओके आवाज? हाँ जी, हम्म, ठीक है। गुड मॉर्निंग सभी को। कैसे, बढ़िया है सब? कितने कम की आवाज निकली है देखो। अरे बढ़िया नहीं हो क्या? यस, चलो, थक गए हो? सुनने की क्षमता है? पक्का है? थोड़ी कम है आवाज, तो नहीं आई अच्छी वाली।
आराम से कंफर्टेबली थोड़ा सा ही बोलूँगी, ज़्यादा नहीं बोलूँगी, डोंट वरी, ठीक है। क्यों कम बोलने का रीज़न ये है कि सुखवीर सर आपको अच्छी अच्छी चीज़ें आपके एग्जाम के बारे में ऑलरेडी बता के चले गए, पेपर में क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है। स्ट्रेटेजी को लेकर के KULDEEP सर ने आपको लगभग सब कुछ बता दिया है, ठीक है। जो यहाँ चीज़ें चल रही थी वो हम भी देख रहे थे, स्क्रीन पर सुन रहे थे, तो कुछ सर ने छोड़ा नहीं स्ट्रेटेजी को लेकर के, तो ठीक है, वो चीज़ आपको क्लियर हो गई है। अब सर ने मुझे इंट्रोड्यूस कराने के लिए कुछ बातें बोली थी, ठीक है। अब तुमको यकीन हो तो बढ़िया बात है, नहीं हो तो थोड़ी रिसर्च करना, ठीक है। किसी किसी को होता है ना, नहीं वो तो आप पढ़ाते हो यहाँ पर अभिव्यक्ति में इसलिए बोला सर ने तो, ठीक है, शक तो हो ही सकता है ऐसा, उसमें क्या है कि आप तो एक ही उसके हो, यहाँ पे कोचिंग में पढ़ाते हो तो सर तो आपको ही अच्छा बोलेंगे और किसी को क्यों बोलेंगे। तो उसके लिए थोड़ी सी जाकर के रिसर्च करना। अब रिसर्च के लिए हमारे पास क्या माध्यम है, तो दो पांच माध्यम होती हैं कि आप पिछले कुछ एग्जाम्स में जो आपके आ, हम कहें साथी अगर कोई जानते हो, सेलेक्ट हुए हो, ठीक है, उनसे कोई डायरेक्ट कांटेक्ट हो अगर, तो नाम के लिए पूछ सकते हो कि ये मैडम को जानते हो क्या, ठीक है। हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलेंगे जानते हैं, <laughs> ठीक है, फिर भी ग्रेड वन का बच्चा ज़्यादा जानता है, ऐसा नहीं है ग्रेड थ्री और ग्रेड टू वाले नहीं जानते हैं, वो भी जानते हैं। किस लिए जानते हैं कि हाँ, रीज़न ये कि मैम जो पढ़ाती है ऑथेंटिक पढ़ाती है, एक ही बात जानते हैं, ठीक है, कि मैम जो पढ़ाती हैं किसी को बुरा भी लग सकता है कि नहीं बहुत बढ़िया तो नहीं पढ़ाती, हंसाती तो नहीं है खूब क्लास में, ठीक है, लेकिन जो पढ़ाती हैं क्वेश्चन वहीं से आते हैं और ऑथेंटिक पढ़ाती हैं, ठीक है। मैं खुद को इतना ही आपके सामने जो प्रेजेंट करना चाहूँगी वो यही है कि मेरा बैकग्राउंड साइकोलॉजी का रहा है, ठीक है, एज अ सब्जेक्ट मैंने बीएससी से साइकोलॉजी पढ़ा, ठीक है, बीएससी में बॉटनी जूलॉजी के साथ साइकोलॉजी था। अब क्योंकि साइंस से थी तो अप्रोच थोड़ा सा साइंस वाला जब आ जाता है ना, अपने चीज़ों को रीजनिंग से समझने का, एनालिटिकल वे में करने का, या चीज़ों को विश्लेषण से करने का, ऐसा नहीं है कि ह्यूमैनिटीज़ वाले बच्चों में ये नहीं होता है, होता है, ठीक है, ये ऑफेंड मत होना इस चीज़ को लेके। लेकिन थोड़ा सा साइंस वालों का टेम्पर ही उस तरीके का हो जाता है, उसका सोच विचार का तरीका ही थोड़ा साइंटिफिक हो जाता है। तो साइकोलॉजी को एज ए साइंस पढ़ना, जो मैं बात बता रही वो क्या है कि मनोविज्ञान ऐसा विषय है जो दोनों में पढ़ा जाता है, ह्यूमैनिटीज में भी और साइंस में भी, विज्ञान में भी पढ़ते हैं उसको, बीए भी होता है साइकोलॉजी में और बीएससी भी होता है, एमए भी होता है, एमएससी भी होता है, ऐसे कुछ सब्जेक्ट और भी हैं, ठीक है। जो डिफरेंस आता है वो क्या आता है कि कुछ टीचर्स उसको बिल्कुल ही आर्ट बना देते हैं, साइकोलॉजी को पढ़ाते हुए क्या बना देते हैं, एक आर्ट बना देते हैं, सिर्फ अपनी कला दिखाते रहते हैं क्लास में, तो वो कलाएं तो मैं दिखाऊंगी नहीं तुमको, ठीक है। As a science to the point आपके सिलेबस में जो है, तो मैं आपको क्या दूंगी कि हाँ आपकी क्लास में बैठने से हमको क्या मिलेगा, फुल सिलेबस कवरेज। और फुल का मतलब एक्चुअल में फुल होता है। आप लोग जब सिलेबस उठाते हो, ठीक है, कुछ यूनिट में आपका सिलेबस डिवाइड होता है। ग्रेड थ्री में आपके अभी वाला जो मेन वाला पेपर था दस यूनिट हैं, ठीक है। ग्रेड टू में आपके आठ यूनिट में सिलेबस डिवाइड किया हुआ है। ग्रेड वन में आपको तीन सेक्शन करके डिवाइड किया हुआ है सिलेबस, ठीक है। आप जब पढ़ते हो तो आप सिर्फ उतना पढ़ोगे अधिगम, अर्थ, परिभाषा, सिद्धांत। अर्थ में क्या-क्या पढ़ना है, इसका अर्थ हम पूरा कैसे समझ पाएंगे, परिभाषाएं पढ़े तो कितनी पढ़ें, ठीक है, और सिद्धांत पढ़े तो कहाँ तक कौन-कौन से पढ़े, पचास सिद्धांत आ चुके हैं अब तक अधिगम के, ठीक है। उसके लिए गाइड काम आता है, एक टीचर की हेल्प चाहिए होती है। आप लोग इतने समझदार हो कि आप लोग किताबें पढ़ सकते हो, आप में से हर बच्चा खुद किताब पढ़ के चीजों को जान सकता है, इतना तो आप पढ़ चुके हो। लेकिन कंपटीशन में एक गाइड की नीड क्यों पड़ती है, हम क्यों कहते हैं कि हाँ हम आपको सपोर्ट कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं। सिलेक्शन तुमको ही लेना है। मैं ये बात कभी नहीं कहती कि मेरे उस एग्जाम में उतना सिलेक्शन है, मैं इसको एक्सेप्ट ही नहीं करती। सिलेक्शन बच्चा खुद लेता है, आपको ही लेना है सिलेक्शन। अगर आपने पास होना है तो आपकी मेहनत ही अंतिम आपको साथ देगी। हम आपको एक गाइडेंस देते हैं, उससे आपको थोड़ी सी मदद मिलती है, ठीक है, एक सपोर्ट मिलता है, एक सही डायरेक्शन मिलता है। अगर वो नहीं मिलता तो बच्चा खो जाता है। सेल्फ स्टडी जैसे हम बात कर रहे थे, सर बता रहे थे उस टाइम पर, सेल्फ स्टडी से भी सिलेक्शन हो सकते हैं अगर आप दिशा ना भटको तो। अगर आप सही दिशा समझ पाओ कि इस सिलेबस में जो लाइन लिखी हुई है उसमें चीजें कहाँ तक पढ़नी है, क्वेश्चन कैसे बन सकता है, अब तक जो क्वेश्चन आए उनमें ट्रेंड कैसे चेंज हो रहा है, अगर कोई बच्चा ये सारी चीजें खुद कर सकता है और उस लिमिटेड टाइम में, खास बात यह कि कर तो आप में से हर कोई सकता है, लेकिन समय आपके पास निश्चित ही होता है, सिलेबस बहुत सारा होता है, एग्जाम के लिए निश्चित समय तक हमें पढ़ना होता है, तो वहां एक गाइड का रोल आता है, वो रोल हम प्ले करते हैं, ठीक है। तो मैं ये नहीं कह रही कि भाई मैंने सिलेक्शन दिए हैं, हाँ संस्थान ने सिलेक्शन दिए हैं, वो इम्पोर्टेंट बात है, ठीक है। या मेरे से पढ़ के अगर बच्चे तीस प्रश्न के लिए पढ़ के गए और एग्जाम में जाके कहते हैं कि हाँ मैम आपने पढ़ाया उसमें से ही थे प्रश्न, मेरे लिए वो ही है संतुष्टि। बच्चा ये नहीं कहता कि मैम प्रश्न कहाँ से आ गया, आप जो पढ़ा रहे थे वो तो कुछ और ही था और जो आप के हमने एग्जाम में देखा वो कुछ और ही था। ये मिसमैच देखने को आपको कभी भी नहीं मिलेगा। तो जो रिसर्च करने को मैं कह रही थी वो रिसर्च यही करो, बुक के बारे में पता करो, थोड़े यूट्यूब, फेसबुक, ये समय होता है सोशल मीडिया, बाद में मत करना, अभी खूब खोजो ढूंढो कि हाँ कौन ऑथेंटिक पढ़ाता है, किसके क्वेश्चन अच्छे से आ रहे हैं, किसका मटेरियल अच्छा है, करो सेल्फ सर्च करो, सिर्फ हमारी बात मत मानो। क्यों? अगेन साइंटिफिक टेम्पर यही कहता है, सिर्फ किसी के कह देने से हम तो बेचने आए हैं कोई सामान, ये मान लो, अगर ऐसा हो, हर कोचिंग वाला सेमिनार करेगा और अपनी खूबियां बताएगा, आपको उनको चेक करना है। अब वो खूबियां सच भी हो सकती हैं, जैसे हमारी सच है, मैं तो यही बोलूंगी, ठीक है, लेकिन वास्तव में वो सच है या नहीं है, ये किसको चेक करना है, आपको चेक करना है, ठीक है। तो आप अपने लेवल पे जस्टिफाई होने चाहिए कि हाँ, एक्स पर्सन ने ये बात बोली है, उस टीचर ने ये बोली है, तो कहाँ तक, किस हद तक सच बोली है या गलत बोली है। कुछ अपन ट्राई कर सकते हैं पता करने का, तो कुछ चीजें मिलेंगी तुमको, ऐसा नहीं हो सकता कि चीजें गायब हो जाएंगी, पास्ट चीजें निकल के आएंगी, कौन आंसर की बनाता है, कितने आंसर सही आते हैं उनमें से, कितने टीचर्स के ही गलत हो जाते हैं, कौन प्रूफ देता है जब एग्जाम के बाद में अगर कोई की में आंसर गलत आ जाता है तो प्रूफ देने के लिए कौन टीचर सामने आता है, तुमको खुद पता चलेगा कि हाँ यहाँ पर मैडम का ही नाम क्यों आ रहा है, ठीक है। तो वो डिफरेंस अपने आप ही पता चल जाएगा कि पढ़ा तो बहुत सारे लोग रहे हैं, लेकिन हम यहाँ क्यों पढ़े, तो कुछ तो एडिशनल मिलना चाहिए। ये सपोर्ट एडिशनल मिलेगा, आप कभी गलत चीज इस क्लास से पढ़ के नहीं जाओगे। इन केस ह्यूमन एरर भी हुई, ह्यूमन एरर होती है ना कि 1932 बोलना था, मेरे मुंह से 1922 निकल गया इन केस, तो मैं अगले दिन आकर के बोलती हूँ, क्योंकि मैं खुद भी अपनी क्लास सुनती हूँ, देखती हूँ, मेरे नोटिस में जैसे ही आया तो मैंने आपको बताया, या आप में से किसी ने कह दिया मैडम ये तो आपने किताब में तो 1922 लिखा हुआ है, यहाँ पर आपने क्लास में 1932 बोल दिया, ये दोनों मिसमैच कैसे? तो मैं उसी टाइम पर रेक्टिफाई करूंगी कि सॉरी बच्चों, ये मेरी एरर हुई है, इसको आपको सुधार करना है। ये एक्सेप्टेंस जिस टीचर में है ना, और मैं मानती हूँ हर टीचर में होनी चाहिए, आप भी टीचर हो, आप में से कुछ लोग यहाँ टीचर बनने जा रहे हो, हम मशीन नहीं हैं, हम इंसान हैं, ठीक है। मशीनों से भी गलतियां हो जाती हैं, हम तो क्या हैं, इंसान हैं। तो अगर आपसे क्लास में, छोटी से छोटी क्लास में या बड़ी से बड़ी क्लास में गलती से भी कोई गलती होती है और आपको जैसे ही पता चलता है, आपको वो गलती स्वीकार कर लेनी चाहिए। वो ही टीचर वास्तव में बड़ा टीचर या अच्छा टीचर हो सकता है, ठीक है। यहाँ एक चीज मैंने आपको बताई कि हम आपको फुल सिलेबस कवरेज देंगे, टू द पॉइंट, एग्जाम में जितना पूछा जाना है उससे ज्यादा भी नहीं दूंगी। मुझे उससे ज्यादा साइकोलॉजी आती है, क्यों? क्योंकि मैं पीएचडी हूँ साइकोलॉजी से, मैंने साइकोलॉजी पढ़ाया है सालों तक, मैंने कॉलेज में एमएससी के बच्चों को पढ़ाया है, पीएचडी को गाइड किया है, मैंने अनऑफिशियली ऑफिशियली दोनों तरीके से किया है, ठीक है। तो मुझे तो बहुत सारा साइकोलॉजी आता है, तुम्हारे काम का उतना नहीं है, मैं तुमको वो नहीं पढ़ाऊंगी जो तुम्हारे काम का नहीं है। ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल कुछ टीचर्स की ये भी आदत हो गई कि मैं तुम्हें ये बताता हूँ कोई नहीं बताएगा। अरे भाई कोई क्यों बताएगा, सिलेबस में ही नहीं है तो। बात समझ आ रही है? कोई एक टॉपिक उठा के मैं तुमको ये पढ़ाऊंगा जो तुमको कोई नहीं पढ़ाएगा, सिलेबस में ही नहीं है तो क्यों पढ़ा रहा है, टाइम क्यों वेस्ट कर रहा है बच्चों का। तो मैं वो भी नहीं करूंगी कि आपको एक्स्ट्रा ही साइकोलॉजी पढ़ा दूं, बिल्कुल जितना आपके सिलेबस में होना चाहिए उतना ही पढ़ाया जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, जब हम बात करते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस की, अभ्यास प्रश्न या प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस एक लेवल के होंगे। होता क्या है, अगेन आपके अनुभव पता नहीं है या नहीं, मैंने कुछ लोगों के टेस्ट देखे। अब ये हम करते हैं, हम मार्केट का हिस्सा हैं, कोचिंग मार्केट का, दूसरों का कंटेंट देखना, दूसरों के टेस्ट देखना, किस लेवल के टेस्ट दे रहे हैं, ये हर टीचर करता है, ठीक है। ये नहीं कि नकल करने के लिए ही करेगा हर टीचर, ये देखने के लिए कि हाँ बाकी लोग किस लेवल तक जा रहे हैं। मैंने बाय चांस कुछ लोगों के टेस्ट देखे थे, वो टेस्ट इतने लो लेवल पर थे या तो, ठीक है, या कुछ लोग आउट ऑफ द सिलेबस जाकर के क्वेश्चन दे रहे हैं बच्चे को डराने के लिए। वो दोनों ही चीजें अगर हो रही है तो बच्चे के साथ गलत हो रहा है। आपका जो पेपर आता है, या तो कुछ पेपर में अपने कितने क्वेश्चन आते हैं साइकोलॉजी के, थर्टी आते हैं, या फिर जैसे ग्रेड टू में कितने आए ट्वेंटी, और इस वाले ग्रेड वन में भी कितने क्वेश्चन आए थे, ट्वेंटी ही आए थे, ठीक है। पहले ये थर्टी आते थे ग्रेड वन में, रीट में थर्टी आते हैं, ग्रेड थ्री में दस ही आए हैं, तो दस बीस तीस ये क्वेश्चन रहते हैं। जब भी आपका पेपर बनता है एक डिफिकल्टी लेवल मेंटेन किया जाता है, पेपर का कठिनता स्तर जो है उसको मेंटेन किया जाता है, ठीक है। अब कठिनता स्तर कैसे मेंटेन करते हैं कि अगर तीस क्वेश्चन आते तो फिफ्टीन क्वेश्चन तो एवरेज आते हैं, लगभग बारह से पंद्रह क्वेश्चन कैसे आएंगे एवरेज। हर बच्चा जो पढ़ के गया है, असल में पढ़ के, जिसने टाइम पास नहीं किया है, पढ़ के गया है, ठीक है, वो इन बारह से पंद्रह क्वेश्चंस को आसानी से हल कर लेता है, ठीक है। अगर हम थर्टी क्वेश्चन की बात करें तो लगभग फिफ्टीन क्या हो गए, बिल्कुल एवरेज हो गए। उसके बाद के ये मान लो लगभग दस क्वेश्चन होते हैं अबव एवरेज। बचे हुए जो पांच क्वेश्चन होंगे वो रियल में डिफिकल्ट होते हैं। अब ये पांच वेरी करता है, कभी तीन ही देंगे, कभी चार देंगे और कभी कितने देंगे, पांच देंगे, ठीक है। कहानी जो है सारी इधर की है, ये पंद्रह तो सब करेंगे, गारंटी देती हूँ मैं इस चीज की। ये पंद्रह किसी भी टीचर से पढ़ के चल जाओ, किसी किताब से पढ़ के चल जाओ, इन तीस में से पंद्रह लगभग सब करते हैं, ठीक है। जो भी दिमाग लगा के पढ़ रहा है, बारह से पंद्रह क्वेश्चन तो सबको ही आ जाएंगे। फिर जो सिलेबस कवरेज पे जा रहा है असल में, वो इन दस को भी लगभग कर पाएगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी नहीं आएगी, ठीक है, लेकिन वो अटेम्प्ट करने में रेडी होगा कि हाँ दस में से आठ उसने इन वाले भी अटेम्प्ट किए, उसको कॉन्फिडेंस है। ये बनाते हैं असली सिलेक्शन का आधार, ठीक है। अगर पांच डिफिकल्ट क्वेश्चन हैं, ठीक है, आपने पांच में से तीन अगर आते हैं ना डिफिकल्टी लेवल वाले जो क्वेश्चन हैं, तो आप साइकोलॉजी के कारण तो सिलेक्शन में नहीं रुक सकते। बट खेल क्या आता है कि कंपटीशन एग्जाम एक मैनेजमेंट का खेल है, सिर्फ पढ़ाई का खेल नहीं है।
ओवरऑल सेल्फ मैनेजमेंट का और कंटेंट मैनेजमेंट का खेल है। जिसने सेल्फ मैनेजमेंट भी रखा और प्रॉपर कंटेंट मैनेजमेंट भी रखा, वो इनमें से या तीन है तो लगभग दो उसमें से कर लेगा, पांच है तो तीन या चार उसको आ जाएंगे सही। इन दोनों का खेल है। ये अच्छा बच्चा अच्छे टीचर से पढ़ रहा है, अच्छी बुक से पढ़ रहा है और प्रॉपर लेवल पर उसने किया है, तो वो यहाँ तक भी पहुंचता है। यहाँ पर आपकी जो प्रैक्टिस है ना क्वेश्चंस की, कि आपने कितने प्रश्न हल करें, कितने तरीकों के प्रश्न हल करें, कैसा कैसा प्रश्न किसी टॉपिक से बन सकता है, वो आप एग्जाम से पहले कितना कवर करके गए हो, वो यहाँ पर कहानी बनाता है। आप इन डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर पाते हो। एंड कंपटीशन का लेवल आप अभी सभी जानते हो, सारी लाइब्रेरियां फुल रहती हैं। ऐसा नहीं कि बच्चे पढ़ नहीं रहे, बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं, बट बात वही आती है डायरेक्शन की। कभी-कभी बच्चे भटकते हैं, गलत किताबें पढ़ रहे हैं, ठीक है, गलत तरीके के लेवल के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, बहुत आसान में ही खुश हुए जा रहे हैं। जैसे मैंने बताया ना कि एक टीचर एक्स वाई जेड हैं, वो देते हैं या देती हैं प्रश्न ऐसे जो हर बच्चा उसकी क्लास का बीस के बीस प्रश्न हल कर दे, ऐसे क्वेश्चन देते हैं या देती हैं, तो बच्चे राजी हैं, हाँ साइकोलॉजी हो गया, बट एग्जाम में उस लेवल के क्वेश्चन अगर तीस आने तो सिर्फ कितने आएंगे उसमें से बारह से पंद्रह ही आएंगे। एग्जाम में जाके उसको धक्का लगता है कि यार मेरे को तो पंद्रह ही आ रहे हैं, पंद्रह की तो हवा ही नहीं लग रही, कहाँ से आए हैं ये, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। तो हमें हर लेवल के क्वेश्चंस को सोच के प्रैक्टिस करनी है और इनमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपकी हेल्प करते हैं। और क्या हेल्प करता है, तो मैं मेरी बताऊं तो मैं खुद क्वेश्चंस बनाती हूँ। अभी पिछले ग्रेड थ्री के एग्जाम के लिए भी मैंने खुद ने अपने आप से लगभग हजार क्वेश्चन तैयार किए थे, ठीक है। टाइम देना पड़ता है, ये सच है, और वो टाइम और मेहनत जो टीचर खुद करता है ना, उसके बच्चे हमेशा संतुष्ट रहते हैं, उनको समस्या आती नहीं है। आप सिर्फ एक बार तैयार हो गए कि मैंने दो हज़ार ग्यारह में पढ़ाना शुरू किया कोई टीचर ने, ठीक है, और तब उसने पूरा, तब दो चार जो किताबें थी तब पढ़ लिए, क्वेश्चन कर लिए, अब वो अपडेशन ही नहीं कर रहा है कंटेंट में, ठीक है, कोई अपडेशन नहीं है, कोई नए क्वेश्चन वो खुद बनाने की कोशिश नहीं कर रहा है या नहीं कर रही है, तो बच्चा पूरी तरीके से संतुष्ट नहीं हो सकता, ठीक है। ये दो चीजें रहेंगी। क्लास में कैसा रहता है, तो अभी मैं जो बातें कह रही हूँ समझ आ रही है या नहीं आ रही है? आ रही है, ऐसे ही हम पढ़ते हैं, ठीक है। दूसरी बात, आपको बिल्कुल फ्री रहोगे बीच में पूछने के लिए कि मैडम ये बात दोबारा बताओ, मुझे अच्छा लगता है क्लास में कोई ना बोले और क्लास में चार बार बच्चे टोके कि मैम ये वाली बात वापस बताओ ना, मैम ऐसा है तो ऐसा क्यों होता है, उस दिन तो आपने ऐसे कहा था। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हाँ तुम असली में पढ़ रहे हो। वो क्लास क्या इंडिकेट करती है कि बच्चे असल में पढ़ रहे हैं, सिर्फ बैठ करके सुन नहीं रहे हैं। और मुझे असल में पढ़ने वाले बच्चे चाहिए कि हाँ यहाँ आए, इंटरैक्ट करें, अपने डाउट्स अगर हैं तो उन डाउट्स को अच्छे से पूछें। कोई भी कॉन्फ्लिक्ट लगता है पढ़ाने में कि नहीं उस दिन तो आपने ये बात इसके नाम से बोली थी, फिर ये मिक्स कैसे हो गया, तो वो तुम क्लास में ही पूछ लो ना, बाद में बैठ के जब अपनी सेल्फ स्टडी करोगे तब तो और कंफ्यूजन्स आएंगे, पर क्लास में ही साथ के साथ कवर करते चलो उन कंफ्यूजन्स को, वो बेस्ट होता है, ठीक है। तो ये मैं आपको दूंगी। बाकी बात करें आपको मोटिवेशन देने की, आप ऑलरेडी मोटिवेटेड हो, मुझे पता है तुम यहाँ चल के आए हो, ठीक है। जो बच्चा यहाँ आज चल के आया है, एक सेमिनार अटेंड कर रहा है, समझना चाह रहा है कि हाँ कैसी किस कोचिंग में क्या फैकल्टी है, क्या पढ़ाते हैं, यानी आप प्रिपेयर्ड हो, आपने रास्ता अपना शुरू कर दिया है, ठीक है। मंजिल पर पहुंचने के लिए जो रास्ता है उस पर चलना आपने शुरू कर दिया है, ठीक है। तो आपके जो ड्रीम है, जिसका ग्रेड थ्री के लिए है, ग्रेड टू के लिए है या ग्रेड वन के लिए, उसके लिए पहला स्टेप ही होता है गोल डिसाइड करना, ठीक है। वो गोल अगर आपने डिसाइड कर लिया है तो एक ये बात है कि जो इनविजिबल है उसको विजिबल करने के लिए पहला स्टेप क्या होता है, टू डिसाइड द गोल, ठीक है। यानी जो अभी तक अदृश्य है वो आने वाले समय में आपके लिए सत्य होगा, उसे सच्चाई बनाने के लिए, उसे विजिबल बनाने के लिए सबसे पहली चीज है अपना लक्ष्य निर्धारित करना। और मैं ये मान के चलती हूँ कि आप सभी अपना लक्ष्य निर्धारित कर चुके हैं, ठीक है। अब जो एक कंफ्यूजन आता है, प्रैक्टिकल बात हम करते हैं कि जिसके पास जॉब है वो तो चलो सेकंड ग्रेड है तो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करने आया है, या ग्रेड थ्री है तो ग्रेड वन की तैयारी करने आया है, वो तो क्लियर है मामला। लेकिन जिसके पास जॉब नहीं है आज के समय, ठीक है, वो बोलेगा कि मैम मुझे तो ग्रेड थ्री की भी तैयारी करनी है, टू की भी करनी है और वन की भी करनी है। करनी है कि नहीं करनी? ठीक है, कि जो जो दो भर्तियां पास आएंगी, मेरे को तो मान लो टू और थ्री आ रही है नजदीक में, वन और टू आ रही है, तो मुझे तो एक कंबाइंड अप्रोच चाहिए, ठीक है, मुझे तो उस हिसाब से बताओ आप कि क्या सॉल्यूशन दोगे आप। तो साइकोलॉजी का सॉल्यूशन तो मैं दूंगी। क्यों? रीजन ये है, यहाँ मैच है आपके सिलेबस में साइकोलॉजी में लगभग अस्सी परसेंट, किस किस में, ग्रेड टू और ग्रेड थ्री में, ठीक है। जब हम बात करते हैं ग्रेड वन की, इनसे मैच जो आता है वो इसका लगभग पचपन टू सिक्सटी परसेंट ही आता है, ठीक है। सिलेबस के मैच की बात कर रही हूँ मैं, ये कॉमन सिलेबस है, मतलब तीनों एग्जाम में लगभग पचपन साठ परसेंट तो क्या है सिलेबस कॉमन है, ठीक है। इन दोनों में जो कॉमन है वो ज्यादा है, लगभग अस्सी परसेंट कॉमन है। ये थोड़ा सा अलग है कि इसमें पैंतीस परसेंट चालीस परसेंट आपको बिल्कुल अलग पढ़ना पड़ता है, ठीक है। अब एक कंबाइंड अप्रोच अपने लेवल पे भी आप तैयार कर सकते हो। मैं तुमको जिस दिन शुरू करूंगी, अगर आप डिमांड करोगे तो मैं बाकायदा टॉपिक्स बता दूंगी कि ये ये टॉपिक्स ग्रेड टू और थ्री में बिल्कुल कॉमन है। अब क्योंकि हम हैं नौकरी वाले अधिकतर लोग, ठीक है, मैं जैसे मेरी बत, मेरी बताऊं तो हम उतना समय नहीं दे पाते हैं जितना जो एक डेडिकेटेडली टीचर प्राइवेट ही कोचिंग में ही पढ़ा रहा है, ठीक है। तो जहाँ पॉसिबिलिटी है कॉमन टॉपिक को पढ़ाने की, तो मैं तो प्रेफर करूंगी इस चीज़ को कि भैया मैं एक घंटे में ही इन कॉमन चीज़ों को पढ़ा लूँ, ठीक है। तो उसको इशू बनाना ही नहीं है आप लोगों को, ये आपके समझ की बात है कि जब मैडम कह रही है कि इसमें और इसमें और इसमें ये टॉपिक कॉमन है तो उसको इशू क्यों बनाना है। आपको फिर साथ बैठ करके पढ़ने में कोई इशू आना ही नहीं चाहिए। वो मेरी समस्या, वो कोचिंग की समस्या नहीं है, वो डायरेक्टर की समस्या नहीं है। मैं समय उतना ही दे सकती हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ कि ये पचपन साठ परसेंट अगर कॉमन है तो या तो इन दोनों को साथ बिठा लूँ या इनके साथ इनको बिठा लूँ, तो मेरा समय मैं थोड़ा जितना मिल रहा है उसी में मैनेज कर पाऊँ, ठीक है। तो यहाँ इस बात को मैं पहले ही क्लियर कर दूँ, क्योंकि होता क्या है बाद में आप बोलो कि मैडम जैसे ग्रेड वन के लिए जो आता है खासकर बच्चा, ग्रेड टू वालों के साथ कैसे साइकोलॉजी की क्लास लगा दी हमारी, ठीक है, प्रैक्टिकली ये उनको थोड़ा सा रहता है। भैया जो कॉमन है उसी में लगाएंगे, जो तुम्हारा चालीस परसेंट अलग है, पैंतालीस परसेंट अलग है, उसमें थोड़ी उसको क्यों बैठाएंगे हम। सेकंड ग्रेड वाले ने फीस सेकंड ग्रेड की दी है, उसको चालीस परसेंट एक्स्ट्रा क्यों दे दूंगी मैं, कोई नहीं देने वाला है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, मेरे समय की बाध्यता के कारण जो कॉमन कंटेंट है उसको हम कॉमन क्लासेस में कवर करेंगे, ठीक है। आप में से किसी को पर्टिकुलरली साइकोलॉजी के रिगार्डिंग कुछ पूछना है? I am trying to provide the printed notes this time, ठीक है, but they will be handwritten notes, ठीक है, of some previous batch. I am just asking a student to write them down, ठीक है। स्टार्ट कर दिया है उसने लिखना, उसी को हम प्रिंट करवा देंगे आपको। उससे होगा क्या, टाइम थोड़ा सा सेव होगा, ठीक है, थोड़ा सा। हाँ, ऐसा नहीं कि क्लास में कुछ लिखोगे ही नहीं, आपको एडिशनली चीजें यहाँ पर भी लिखाई जाएंगी, ठीक है। तो एक कंबाइंड अप्रोच होगी दोनों चीजें की, कुछ प्रिंटेड कंटेंट मिलेगा, कुछ चीजें आपको यहाँ पर क्लास में लिखाई जाएंगी, ठीक है। उसका एक बड़ा रीजन है कि मैं पूरा सिलेबस पढ़ाती हूँ, मैं आपको छोड़ूंगी नहीं कि हाँ चलो ये तो खुद ही पढ़ लेंगे। ऐसा कोई रेयर कोई चीज़ होगी, मैं कहूँगी ये तो रटने की चीज़ है, सिलेबस में दो या तीन चीज़ें हैं जहाँ मैं कहूँगी कि बेटा इसमें तो एक टेबल रटनी है, ये तुम रट के आना कल, ठीक है। ऐसी दो तीन चीज़ें आएंगी, मैं खुद बोलूँगी कि ये टेबल रट के आना कल, उसके अलावा हर चीज़ क्लास में पढ़ाई जाएगी। तो वहाँ एक टाइम मैनेजमेंट करते हुए हम प्रिंटेड कंटेंट की भी हेल्प लेंगे और हम जो क्लासरूम राइटिंग है उसको भी साथ में लेके चलेंगे। Anyone else?
Timing will be decided by the management. आप लोग अगर जॉब में हो तो वो मैं भी हूँ, तो साइकोलॉजी क्लास के टाइमिंग तो डेफिनेटली उसके अकॉर्डिंग ही होंगे, <laughs> ठीक है ना। और कोई बेटा कुछ पूछना है? कुछ नहीं पूछना? अरे ऐसे कुछ और ही पूछ लो, मैडम के बारे में पूछ लो, बहुत इंटरेस्ट होता है बच्चों को तो। मैडम ऐसे बताओ आपके बारे में। देखो मैं सोच के आई थी कि आज मैं क्लास में एक शायरी सुनाऊंगी, बच्चों को बड़ा इंटरेस्ट होता है, ठीक है, लेकिन फिर सुनाए क्या? मुझे याद नहीं रहती शायरी, मुझे पूरी साइकोलॉजी याद रहती है। समस्या ये कि मुझे साइकोलॉजी तो पूरी याद रहती है, कुछ भी नहीं भूलती मैं, पर शायरी मैं भूल गई। तो ऐसा है कि शेरो शायरी सुनने वाली बात है, तो क्लास में अपन उसको सुनने की कोशिश करेंगे, बीच में तुमको जगाने के लिए। जब पिछली बार मैं ट्राई किया, एक दो बार जोक सुनाए थे, मैं कहा यार जिस दिन ज्यादा टॉपिक ऐसा आ जाता है ना कॉम्प्लेक्स वाला कभी कभी, तो उस दिन ह्यूमर चाहिए होता है थोड़ा सा, तो मैं जोक्स याद करके आई। बट होता है क्या, कुछ लोगों के साथ इंटेलिजेंस अलग अलग टाइप का होता है। मेरे साथ ये प्रॉब्लम है कि मुझे ये शेरो शायरी, जोक्स, ये सब बस मैंने सुना और गया, इधर से आया और इधर से गया, यहाँ पर टिकता नहीं है मेरे। और सब्जेक्ट टिक जाता है आराम से, सब्जेक्ट में कोई इशू नहीं आता है कि हाँ मैं भूलूं सब्जेक्ट, नहीं, पढ़ लिया तो पढ़ लिया। सोशियोलॉजी के सर आपसे बात करके गए हैं, तो ये भी बता दूं जिनको नहीं पता है कि मैं भी सोशियोलॉजी से लेक्चरर हूँ, ठीक है। एंड लास्ट टाइम जो ग्रेड वन एग्जाम हुआ था, इससे अर्लियर वाला, वहाँ पर मेरी सिक्स्थ रैंक थी ऑल ओवर राजस्थान, ठीक है। ऑल्दो मेरा मूल विषय क्या है, साइकोलॉजी है, ठीक है ना। मूल विषय साइकोलॉजी मैंने बताया, बीएससी किया, एमएससी किया, पीएचडी किया साइकोलॉजी से। जस्ट मैंने एमए किया ग्रेड वन एग्जाम देने के लिए। तो ऐसे तुम में से भी कोई हो तो घबराना नहीं है बेटा, जब ठान लो कि शुरू करना है उस दिन ही शुरू हो जाते हो। मैंने जस्ट एमए किया सोशियोलॉजी से, क्योंकि साइकोलॉजी में ग्रेड वन वैकेंसीज आती नहीं है, ठीक है। और यहाँ तक कि असिस्टेंट प्रोफेसर में भी हम ढूंढते रह जाते हैं कोई है क्या वैकेंसी, ठीक है। तो एमए किया और एमए करते ही जस्ट मेरे एग्जाम ग्रेड वन का आया और मेहनत करी, अच्छी वाली मेहनत करी, and I got six rank, ठीक है। तो ये वाली इम्पॉसिबिलिटी तो किसी को मत मानना कि नहीं लोग तो इतना टाइम से पढ़ रहे हैं, मैं अब पढ़ूंगा तो कैसे होगा, या ग्रेड वन कैसे टारगेट करूं, या ग्रेड टू में इतना कॉम्पिटिशन है, ग्रेड थ्री में तो इतना हो जाता है। कोई समस्या की बात नहीं है, ठानना है बस तुमको, ठीक है, कि हाँ ये मुझे करना है और उसके लिए सही प्रकार से आपको चलना है, ठीक है। अब क्योंकि मैं जितना सोचा था उससे ज़्यादा बोल गई हूँ, ठीक है, तो मैं बाकी जो स्टाफ है उनको भी बुलाना चाहूँगी, बुला लीजिए आप सबको, ताकि उनसे आप एक बार रूबरू हो ले, उनसे भी मिल ले, बाकी टीचर्स जो आपको पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। और किसी को कुछ याद आ रहा है पूछने के लिए? देख के सुना दूं क्या शायरी? सुननी है? मैं शॉक्ड हूँ कि मुझे याद ही नहीं रही।
चलो एक एक असली वाली देख के सुनाऊंगी मैं। आ जाओ सर आप तब तक। हाँ और सुन तो लो, कह रहे हो हाँ फिर सुने नहीं। ये प्रैक्टिकल शायरी है, लेकिन मैं शायरी भी प्रैक्टिकल सुनाती हूँ, ठीक है। नहीं खाई ठोकरें सफर में तो, नहीं खाई ठोकरें सफर में तो, मंजिल की अहमियत कैसे जानोगे, मंजिल की अहमियत कैसे जानोगे, अगर नहीं टकराए गलत से तो, अगर नहीं टकराए गलत से तो सही को कैसे पहचानोगे, ठीक है। तो अब तुम गलत से जो टकरा के आए हो वो तो आज सही को पहचान जाओगे, ऐसी मुझे आशा है, ठीक है। बाकी लोग सर आ जाए आप लोग। Thank you.
रुक जाओ नहीं। नमस्कार भाई सभी को। सबसे पहले तो आपके अपने अभिव्यक्ति परिवार में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं कि आप लोगों ने इस बाजार में आज कुछ क्षण के लिए अभिव्यक्ति को चुना, इसका मैं तहे दिल से आभारी हूं। अभी मैं जो शिक्षकगण हैं जो आपको बाद में पढ़ाएंगे उनका एक एक करके मैं परिचय करवा रहा हूं, तो आप थोड़ी देर के लिए शांति बनाए रखें। हम आपके समय का ख्याल रखते हैं और आपका समय ज़ाया नहीं करते हुए कम शब्दों में अपनी बातों को ख़त्म करेंगे। तो मैं सबसे पहले बी एस राजावत सर हैं, बुलाना चाहूँगा, इकोनॉमिक्स लेंगे अपने बीच में।
हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, जोर से बोलो। देखिए दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर बी एस राजावत और इकोनॉमिक्स वाला पेपर मैं आपको देखता हूं, इकोनॉमिक्स पढ़ाता हूं। दोस्तों, व्यक्ति है, उसकी दिशा है वही दशा को निर्धारित करती है। तो आपकी दिशा सही होनी चाहिए, दशा अपने आप सही हो जाएगी। और जो विद्यार्थी है उसके लिए दिशा होती है कोचिंग संस्थान और अध्यापक। अगर सही अध्यापक और सही संस्थान का चयन आपने किया है तो आपकी 50% जो सफलता है वो पहले ही सुनिश्चित हो जाती है। आजकल आप देख रहे हैं इकोनॉमिक्स में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो डाटाबेस क्वेश्चंस आ रहे हैं, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये डाटा ही विद्यार्थी का गणित बिगाड़ते हैं और मैं आपका ये गणित नहीं बिगड़ने दूंगा। Thank you.
धन्यवाद सर।
इसी कड़ी में मैं इतिहास के सिरमौर भाई साहब दीपक करोल को आप सबके सामने आमंत्रित करता हूं।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आपके टीचर्स ग्रेड में जो हिस्ट्री सब्जेक्ट रहेगा, इंडियन हिस्ट्री, तो काफ़ी फर्स्ट ग्रेड में तो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है आपके, तो वो मैं आपको पढ़ाऊंगा। और
Sir Deepak Karol sir history subject जो आपका आता है वो लेंगे, और जो फर्स्ट पेपर में जो हिस्ट्री का सबसे बड़ा रोल है, जो पंद्रह पहले पंद्रह परसेंट आए थे, अब की बार जो फर्स्ट ग्रेड में वो लगभग बीस परसेंट आए थे हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर के मिला के। तो सर खड़ा रहेंगे। <laughs> तो दीपक सर आपके सामने रूबरू हो ही चुके हैं। इसी कड़ी में सुनील सर जो कि पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट लेंगे, जो सेकंड पेपर होता है फर्स्ट ग्रेड में, इनके साथ ही रहेंगे श्री सुखबीर चौधरी सर। प्लीज लो लो ना,
कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, आप ही कर दो। नमस्कार। आपने अपना जो ये अमूल्य समय दिया है व्यक्ति के लिए, तो मैं आपका फिर से एक बार तहे दिल से अभिनंदन करता हूँ। और मैं तो हमेशा एक बात कहता हूँ कि इस कर्म भूमि पे श्रम सभी को करना पड़ता है, रब सिर्फ लकीरें देता है, रंग हमें भरना पड़ता है, रंग हमें भरना पड़ता है। हंस तो दो यारो कम से कम थोड़ी बहुत। और पॉलिटिकल साइंस वाला जो पार्ट है, मैं हूँ और एक सुखबीर जी है। सुखबीर जी कठे आ जाओ सर, एक, एक बार फिर आ जाओ यारो,
वो आ चुके सर, रूबरू हो चुके।
ठीक है।
इसी क्रम में हमारे साथ श्री चंद्रभान चौधरी जी जो कि संस्कृत वाला जो पोर्शन आएगा वो लेंगे। सर आज वैसे भी सुल्तान लुक में लग रहे हैं, आओ सर।
नमस्कार दोस्तों। हालांकि बहुत सबके लिए मेरा सब्जेक्ट उपयोगी नहीं होगा, लेकिन बड़ा काम का सब्जेक्ट है। जो संस्कृत से हैं उनके लिए मैं आपके बीच अभिव्यक्ति परिवार में उपस्थित रहूँगा। मेहनत आपको करनी है। संस्थान कोई भी हो आपका मार्गदर्शन कर सकता है, आपको रास्ता दिखा सकता है, लेकिन अंततोगत्वा आपको ही चलना है। और जब तक यहाँ से चलोगे ना तब तक सिर्फ चलोगे, और जिस दिन यहाँ से चलोगे उस दिन जीत जाओगे। तो जुनून सबसे बड़ी चीज होती है। ये नहीं सोचना है कि कल क्या होगा, ये सोचना है आज क्या करना है। आज पे जाओ, सफलता निश्चित मिलेगी। मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं आपके लिए। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। इसी क्रम में हिंदी साहित्य के लिए हमारे बीच में उपस्थित हैं श्री अखिलेश शर्मा जी। सर का जोरदार स्वागत एक बार।
नमस्ते साथियों, शुभ प्रभात। हिंदी का विद्यार्थी हूँ और विगत 10-15 साल से आप सब आपके अग्रज बंधुओं के साथ मेल मिलाप होता रहा है। मैं चाहूँगा कि आप एक मानसिकता के साथ में अपनी तैयारी शुरू करें कि ग्रेड सेकंड और ग्रेड फर्स्ट, इन दोनों में आपको पहली क्लास से लेकर के पीजी स्तर तक की चीज़ें सीखनी है। ये कहना तो लाजमी नहीं है कि आप इनको नहीं जानते, लेकिन एग्ज़ाम के दिन तक उनको बरकरार रखना अपने साथ, तो वहाँ पर एक मार्गदर्शक की, एक ट्यूटर की, एक टीचर की कहीं ना कहीं उपयोगिता हमें नज़र आती है। तो उस क्रम में हिंदी साहित्य के लिए मैं आपका साथ दूंगा, आप मेरा साथ देना, क्योंकि ताली दोनों हाथों से बजती है। और बार-बार मैं तो इन्हीं शब्दों का प्रयोग करता हूं जब भी किसी संस्थान में बुलाया जाता है। अभी कृष्णा सर ने बुलाया, इनको धन्यवाद कि उप-, उपयुक्त पात्र मुझे समझते हैं हिंदी के लिए कि पूरी धरा भी साथ दे तो और बात है, पर तू जरा भी साथ दे तो और बात है। और चलने को तो एक पांव से भी चल लेते हैं लोग, मगर दूसरा भी साथ दे तो और बात है। धन्यवाद आप सभी को, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके भावी जीवन के लिए। Thank you so much.
इसी क्रम में इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए मैं सुनील सर को आमंत्रित करूंगा कि दो मिनट आएं और बच्चों को उद्बोधित।
मार्कर देना एक मिनट के लिए बस। इस अभिव्यक्ति की गहराई में, इस जयपुर शहर की तन्हाई में ये टीचर तुमसे कुछ कह रहा है, समझो इन फिजाओं की चुभन को। आज फिर से टीचर का एक पोस्ट तुम्हें याद कर रहा है, आज फिर से टीचर का एक पोस्ट तुम्हें याद कर रहा है। Thank you very much. सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा और बहुत शॉर्ट में कहूँगा, हर जगह आती है, हर जगह देखना है आपको, सिर्फ इतना ही देख लें क्या लिखा हुआ है ये, challenge dash life in Antarctica is very difficult. और एक और सेंटेंस लिख करके मैं आपको पूर्ण विराम दूंगा। Sachin Tendulkar got dash life in the sixteenth over. बात इतनी सी है, लाइफ is a challenge, जीवन एक चुनौती है। जीवन ये किसका है? आपका, हमारा, सबका है। ये जीवन पूरे 800 करोड़ लोगों का है। इसका मतलब ये जीवन संज्ञा जो है वो अगण्य है। अगण्य संज्ञा से पहले कोई आर्टिकल नहीं आता है। हर ग्रेड में, हर एग्जाम में आपको देना है। फर्स्ट ग्रेड में भी 5 क्वेश्चन भी आएंगे तो उसमें ये क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा। सेकंड ग्रेड में और फर्स्ट ग्रेड में पेपर में भी आपके स्कीम में ये क्वेश्चन है। Life in Antarctica is very difficult. ये जीवन कहाँ है? ये 800 करोड़ लोगों का जीवन जो विश्व के जितने भी महादेश, महाद्वीप है और राष्ट्र संघ के मान्यता प्राप्त जितने भी देशों में ये जीवन है, ये उनसे बिल्कुल अलग सुदूर उत्तरी ध्रुव में अंटार्कटिका, केवल अंटार्कटिका की सरहद का जीवन है। इसका मतलब ये पर्टिकुलर है। यहां लगाएंगे आप, the life in Antarctica is very difficult. और लास्ट क्वेश्चन है, Sachin Tendulkar got dash life in the sixteenth over. ये एक्चुअली जीवन नहीं है, ये जीवन है, ये भी जीवन है, और ये यहां पर है जीवन दान। जब ये जीवन दान है तो ये गण्य संज्ञा है, और गण्य संज्ञा हमेशा आपके अनिश्चित में एक वचन आर्टिकल लेती है। Sachin got a life in the sixteen over. Sachin को सोलहवें ओवर में एक जीवन दान मिला। ज्यादा ज्यादा सिर्फ एक ही चीज कहना चाहूंगा, हर एक चीज आपको सदृश दिखेगी, समान दिखेगी, पर कहीं ना कहीं कंपटीशन में कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं कोई थोड़ा सा भेद होगा, और उस भेद के साथ आप पार प-, पा जाना, उस भेद को समझ लेना, आपको आपकी ज्वाइनिंग, आपकी मंजिल आपको मिल जाएगी। चंद शब्दों के साथ कहना चाहूंगा, मैं भी पढ़ सकूं अभिव्यक्ति में, मुझ पर इतनी इबादत सी कर दे, मैं रह न पाऊं कृष्ण यादव की अभिव्यक्ति के बिना। ए खुदा, तू मुझे एक लेक्चरर और टीचर के पोस्ट की आदत सी कर दे, तू मुझे एक लेक्चरर और टीचर के पोस्ट की आदत सी कर दे। Thank you very much for the day.
बहुत बहुत धन्यवाद सर। इसी क्रम में मैं राकेश जी को बुलाना चाहूँगा। राकेश जी भी इंग्लिश विषय से ही हैं। राकेश जी।
Thank you very much. First of all आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं इस वजह से क्योंकि आप अभिव्यक्ति के अंदर पधारे। देखिए सारे गणमान्य लोग बोल रहे हैं, दो चार शब्द में भी बोलना चाहूँगा। बेसिकली देखिए आपका जो डेस्टिनेशन है, आपकी जो मंजिल है, हर इंसान जो तय करता है अपने दिल से वो पहुंचता है। लेकिन एक फ़र्क क्या होता है, फ़र्क ये होता है कि अगर आपको सही रास्ता मिल जाए, अगर आपको सही स्ट्रेटेजी मिल जाए, तो मंजिल तक का जो रास्ता होता है वो थोड़ा सा आसान बन जाता है। जब आपने डिसाइड कर लिया अपने लाइफ में कि मुझे अपनी लाइफ के अंदर ये टारगेट लेना, तो मिल जाएगा निश्चित रूप से। लेकिन आप ये भी याद रखें कि चंद्रगुप्त तभी महान सम्राट बनता है जब उसको चाणक्य जैसा गुरु मिलता है। और हम ये नहीं कह रहे कि हम चाणक्य, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि अगर एक सब्जेक्ट का जो मास्टर होता है, सब्जेक्ट का जो, अ, विशेषज्ञ होता है, आपको वो चीज़ बता सकता है कि एग्जाम के अंदर क्या आता है, क्या पूछा जाता है। हर एक टॉपिक के अंदर कुछ कोर एरिया होता है, जैसे अभी सर ने बताया था। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये नहीं है कि आपको क्या पढ़ना है, बल्कि ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि आपको क्या छोड़ना है। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अ, ट्वेंटी सेंचुरी के एक फिलोसोफर हुए जिनका नाम है जॉन डेवी, अमेरिकन, और उनका सेंटेंस मुझे बड़ा शानदार लगता है, education is not the preparation for life but education is life in itself.
तो याद रखना, बहुत सारे लोग तब शुरुआत करते हैं जब आपके पास में वैकेंसी डिक्लेयर हो जाती है, उसके बाद में आप हड़बड़ाहट के अंदर तैयारी करते। ये एक सही वक्त आपके लिए जब आपके पास में एक समय है, इसका आप बिल्कुल पूरी तरह से इसकी महत्वता को समझे। और निश्चित रूप से जब आपके साथ वाले लोग तैयारी नहीं कर रहे तब आपके लिए बेहतरीन समय है कि आप अपने आप को तैयारी के अंदर झोंक दो, क्योंकि जो समय अभी आपको ये खालीपन महसूस हो रहा ना, इस खालीपन को जिस दिन आपने भर दिया ना, उस दिन जब एग्जाम का टाइम आएगा ना, तब वो आपका समय होगा रिवीजन का, और वही समय, वही समय आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और वही तैयारी आपको एग्जाम के अंदर सफलता दिलाएगी। और दूसरी बात, क्योंकि, अ, मैं खुद सेलेक्टेड हूँ, इसलिए मैं आपको एक छोटी सी बात कहूँगा कि सिलेक्शन के लिए जो मार्केट के अंदर एक अफवाह फैलाई जाती है कि बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होने की ज़रूरत है या फिर बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत है, मैं इस चीज़ से बिल्कुल अग्री नहीं करता। अगर आपने जिस एग्ज़ाम जो आपका टारगेट है, अगर आपकी आपने उसकी स्ट्रेटेजी समझ ली, आपने उसका सिलेबस समझ लिया, आपने उसमें आए हुए क्वेश्चंस को समझ लिया और प्रीवियस ईयर में जितने भी एग्जाम्स हुए अगर आपने उनको निकाल लिया, तो फिर एग्जाम के अंदर सफलता पाना इतना मुश्किल नहीं है जितना कि आपको बताया जाता है। अपनी क्षमताओं के पे विश्वास कीजिए, अपनी जो कैपेसिटीज़ है उनके ऊपर विश्वास कीजिए और यकीन मानिए कि जब आप डिसाइड करते हो कि मुझे अपनी लाइफ के अंदर बहुत कुछ करना है, तो ये जो एग्ज़ाम आप दे रहे हो ना, ये आने वाले समय में आपको लगेगा ये थोड़ा सा छोटा है, मेरी क्षमता इससे बहुत ज़्यादा है। अपने आप की क्षमताओं को आंके, अपने आप को समझे, अपनी वैल्यू को आंके, तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। और मैं इस चीज़ के लिए आपको अभी आश्वासन दिलाना चाहूँगा कि यहाँ पर जितनी भी जो टीम है जो आप देख रहे हो, ये पूरी तरह से अपने विषय को लेकर डेडिकेटेड है। एक बार आप आए, क्लास को आप अटेंड करें, फिर आपको फ़र्क महसूस होगा कि बाकी कोचिंग्स और अभिव्यक्ति के अंदर क्या फ़र्क है। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
इसी क्रम में तरुण सर को मैं आमंत्रित करता हूं, कला व संस्कृति सर।
मॉर्निंग एवरीबॉडी। क्या रोते रोते बोल रहे हो तुम लोग, हैं? मतलब भूख लगाई या थोड़ा जोश तो दिखाओ, क्योंकि मैं आप लोगों को बधाई देने वाला हूँ। मैं आपको बधाई देने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो गुड मॉर्निंग के बाद जोश से कर लो जरा, कुछ कुछ रोते हुए कुछ कुछ हंसते हुए। चलिए, तो सबसे पहले तो बधाई के पात्र हैं आप लोग आपके सिलेक्शन के लिए। अब आप कहेंगे साहब बधाई, सिलेक्शन कैसे? आधा सिलेक्शन तो आपका हो ही गया, क्योंकि कुछ लोग अभी इंतज़ार कर रहे हैं, घर बैठे हुए हैं, वैकेंसी आएगी, नोटिफिकेशन आएगा, नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, फिर कहेंगे साहब डेट कब आएगी, तो उनका सिलेक्शन कभी होना नहीं। तो आपकी आधी सफलता तो पूरी हो चुकी है। रही बात आधी सफलता की, तो वो आपकी मेहनत पर निर्भर करता है, हमारी गाइडेंस पर निर्भर करता है। ठीक है, तो बधाई के पात्र हैं आप सब लोग। तो लग जाइए आज से ही गाइडेंस के लिए, हमारी पूरी टीम आपके साथ में है।
मेहनत आपके हाथ में है, गाइडेंस हमारे हाथ में है। यहाँ कोई नहीं कहेगा आपको कि हम आपका सिलेक्शन करवा देंगे, हम कोई, हम कोई सिलेक्शन नहीं करवा सकते आपका, पॉसिबल ही नहीं है। हम कहें आपका सिलेक्शन करवा देंगे, आप हमें, होता है कई जगह इस, इस तरह का भी मामला कि साहब आप जो है ना बॉन्ड पे साइन कीजिएगा, एक लाख रुपए दो लाख रुपए रखिएगा, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो वेल एंड गुड, नहीं तो जो आपके पैसे वापस लौटा दिए जाएंगे और आपको एक लाख रुपए और दिए जाएंगे। इस तरह का भी ऑफर चलते हैं बहुत सारे। तो जब आप मेहनत करेंगे ही नहीं तो सिलेक्शन कहाँ से पाएंगे? आपके तो पौ बारह है, सिलेक्शन हुआ तो बहुत अच्छी बात, नहीं हुआ तो एक लाख रुपए तो मिल ही जाएंगे। तो इसलिए कोई किसी का सिलेक्शन नहीं करवा सकता, डिपेंड करता है आप पर। हम आपको गाइड करेंगे, we are not teachers, we are not faculties, हम आपके गाइड्स हैं। और गाइड क्या काम करता है? गाइड का काम क्या होता है? सही रास्ता दिखाना। तो हम सही रास्ता दिखाने वाले हैं। वेल एक्सपीरियंस यहाँ पर सभी जितने भी शिक्षकगण हैं या कह लीजिए गाइड्स हैं, वो आपको गाइड करेंगे और उस मार्ग पर अगर आप हमारा हाथ पकड़ कर चले तो निश्चित रूप से सफलता आपको डेफिनेटली मिलेगी मिलेगी, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं। मेरा मानना एक है कि हर साल सिलेक्शन तो होते हैं ना, हर साल सिलेक्शन होते हैं नहीं होते? इस बार भी होंगे। तो जिनका सिलेक्शन होता है क्या वो एलियंस हैं? अरे भाई कहीं दूसरे ग्रह से आए हुए प्राणी हैं क्या? वो भी हम जैसे ही प्राणी हैं, वही हाड़ मांस के बने हुए। अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते? अगर ये धारणा आपके मन में है तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिल जाएगी। कहीं भी अगर आपको लगा कि पता नहीं मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, कुछ स्टूडेंट पूछते हैं कि सर मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, मुझे थोड़ा डाउट है, तो मैं उसको कंफर्मेशन लेटर दे देता हूं, तेरा सिलेक्शन नहीं होगा। अरे डाउट किस बात का कर रहे हो भाई? मेहनती हो आप, मेहनत आप करोगे, गाइडेंस प्रॉपर आपको मिल रही है, तो फिर संशय किस बात का? तो मेहनत कीजिएगा, हमारी गाइडेंस में आपको सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। बाकी चीज़ तो आपको सब लोग बता ही चुके होंगे। Thank you very much, thank you.
धन्यवाद सर। इसी क्रम में अनूप सर geography से।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखो दोस्तों, आप सब लोग किसान परिवार से आते हैं। किसान परिवार का मतलब ये नहीं कि सबके ज़मीन ही हो, किसी के ज़मीन है किसी के नहीं है। यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं आप लोग, तो पहला उद्देश्य तो आपका पढ़ाई होना चाहिए। अभिव्यक्ति परिवार है आप लोगों के लिए। हमने हमेशा विद्यार्थी हित में काम किया है, हमेशा। और मैं हमेशा एक ही बात कहता हूं विद्यार्थियों को कि शायद ही ऐसा किसी कोचिंग का डायरेक्टर होगा जो हमेशा बच्चों के हित में काम करता हो। अगर दो बच्चे जाकर भी हमारे डायरेक्टर साहब को कहते हैं कि साहब हमारे इस चीज़ में ये दिक्कत आ रही है, इस प्रकार से करवाएं, तो हम निश्चित रूप से उसके लिए तैयार होते हैं। मैं इनके लिए धन्यवाद देता हूं कि ये हमेशा बच्चों की सुनते हैं, अध्यापक की नहीं सुनते। खैर, दोस्तों, अभी आप लोगों का रीट का पेपर हुआ, आप यकीन नहीं करेंगे, हम उस दिन आए, सब लोग इकट्ठा थे, हम ऑफिस के अंदर बैठे थे। उस टेस्ट सीरीज के अंदर जो हमने टेस्ट सीरीज चलाई थी उसमें से 80% क्वेश्चन आपके टेस्ट सीरीज में से आए थे। वो भी तो एक्सपर्टी बना रहे ना। देखो 100% हम पढ़ाते हैं, 100% आप लोगों को याद नहीं होता, ये हम भी समझते हैं, लेकिन इतना जरूर हो जाता है कि आप लोग सिलेक्शन के नजदीक पहुंच सकते हैं, क्योंकि आपके सामने जयपुर की सर्वश्रेष्ठ टीम खड़ी हुई है। दोस्तों, मैं तो खुद ही सर से पढ़ता हूं साहब, आपको क्या झूठ बोलूं, हमारे तो गुरुजी खड़े हैं आपके सामने, Kuldeep जी सर, ठीक है। और हमेशा मैं आप सर से पूछ लो, कभी भी मैंने ये जताया हो कि मैं एक अध्यापक हूं, मैं एक आपके तरह स्टूडेंट की बात ही सर से हमेशा गाइड लेता रहता हूं। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों से यही निवेदन है कि आप जयपुर में पधारे हैं तो जयपुर में आप इस बार सिलेक्शन लेकर ही जाएं और अपना मोटिव बनाएं, आप निश्चित रूप से सफल होंगे। भगवान श्री नारायण कृपा पर बनी रहे, माता सरस्वती आप सबको नौकरी लगाए। धन्यवाद दोस्तों।
इसी क्रम में हमारे बड़े भाई साहब अशोक जी, जो कि मैथ की जो गुत्थियां बहुत आसानी से सुलझाते हैं, आइए अशोक सर।
नमस्ते भाई। देखो, पिछले 20 साल से मैं गणित पढ़ा रहा हूँ और आप यकीन मान के चलो जो भी पढ़ाया वही आता है। जिसने भी हमारे संस्था में, हमारे डायरेक्टर सर के निर्देशन में, हमारे अध्यापक के निर्देशन में क्लास से लिए, उनको 100% सफलता मिली है। अगर कोई व्यक्ति यहाँ पे रीट की क्लास लियो तो आप पूछ लेना, सारे के सारे मैथ्स के क्वेश्चन वही आए हैं जो हमने पढ़ाए हैं। धन्यवाद।
अब हमारे जूनियर अकाउंटेंट व कॉमर्स वाले गुरुजी काफी देर से मुस्कुरा रहे हैं, रमन जैन सर, आइए सर।
आप सभी को मेरा प्यारा प्यारा नमस्कार। नमस्कार में एनर्जी थोड़ी कम है, नाश्ता हमने भी नहीं किया, समझ रहे हैं ना सर आप? फिर से कर लेते हैं एक बार। सभी को नमस्कार। आप में से कितने लोग कॉमर्स वाले हैं, जरा वो हाथ ऊपर करें पहले। कॉमर्स वाला कौन कौन है? सर मेरी प्रजा नहीं है सर। अच्छा, जूनियर अकाउंटेंट के लिए कौन कौन इंटरेस्टेड है, वो हाथ ऊपर करें। अरे दो चार तो ऊंचे कर लो, झूठे ही कर लो, एक विश्वास तो रहेगा। चलिए खैर, मैं जूनियर अकाउंटेंट में एक सब्जेक्ट आता है अकाउंट्स और एक सब्जेक्ट है ऑडिट, ये दो सब्जेक्ट टीच करता हूँ। 2013 में लास्ट वैकेंसी थी, उसके लिए मैंने काफ़ी पढ़ाया, काफ़ी लोगों के साथ अपने एक्सपीरियंस को, अपने काम को शेयर किया और ऊपर वाले का आशीर्वाद माने या मेहनत माने, पिछले एग्ज़ाम में अकाउंट्स और ऑडिट में से 50 क्वेश्चन आने थे, उसमें से 49 क्वेश्चंस मेरे पढ़ाए हुए सिलेबस में से थे, मेरे नोट्स में से थे। और पिछली वैकेंसी में करीब करीब 500 सेलेक्शंस मेरे पास हैं जूनियर अकाउंटेंट से। और शायद ही आज जयपुर में ऐसा कोई डिपार्टमेंट होगा जहां मेरा पढ़ाया जूनियर अकाउंटेंट ना हो।
ये मेरे अकेले की मेहनत नहीं है, मैं मेरे निश्चय के बारे में बात कर रहा हूँ। जहाँ मेरी टीम थी, जहाँ मेरे लोग थे, मेरे साथी थे, उन सब ने पूरी मेहनत करी और एक अच्छा सिलेक्शन दिया। और इस बार भी मैं उम्मीद लगा रहा हूँ करीब करीब पाँच हज़ार वैकेंसीज होगी और उसके लिए मैं फिर से इस बार उसी धमाके के साथ काम करूँगा, पूरी मेहनत के साथ काम करूँगा और एक अच्छे सिलेक्शंस दूंगा। तो जो लोग अभी तक जूनियर अकाउंटेंट के लिए नहीं है वो भी तैयार रहें, क्योंकि जूनियर अकाउंटेंट केवल कॉमर्स वालों के लिए नहीं होता है। पिछली वैकेंसी में कॉमर्स, नॉन कॉमर्स, हर स्ट्रीम के लोगों ने एग्ज़ाम दिया और आप यकीन माने ज़्यादा सिलेक्शन उन लोगों का था जो नॉन कॉमर्स थे, क्योंकि नॉन कॉमर्स वाला उसको सीरियस होकर पढ़ता है, कॉमर्स वालों को लगता है वो चीज़ें उनको आती है, जबकि एग्ज़ाम का पैटर्न अलग होता है, पूछने का तरीका अलग होता है, बातें अलग होती हैं। तो मेरी कोशिश पूरी पूरी यही होती है कि मैं उन लोगों को अच्छे से अच्छा मटेरियल दे सकूं, अच्छी से अच्छी बातें उनके साथ शेयर कर सकूं, एक ऐसा ज्ञान उनको दे सकूं जो एग्ज़ाम में उनके काम आए। बाकी उनकी मेहनत है। आपके उज्जवल भविष्य के लिए मैं बहुत शुभकामनाएं आपको अभी से देता हूं और उम्मीद लगाता हूं कि आप हमारे साथ जुड़ेंगे, हमें अपनी सेवा आपको देने का मौका देंगे। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
इसी क्रम में नवीन सर आए। सर
नमस्कार, मैं सी एस नवीन अग्रवाल और मैं फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स और जूनियर अकाउंटेंट में बिजनेस मेथड या बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है वो सब्जेक्ट लेता हूँ। अब बात आ रही है कि जब आ, यहाँ पे अकाउंटेंट के बच्चे नहीं हैं या फर्स्ट ग्रेड के नहीं हैं, हाँ, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ और आपकी सफलता अभिव्यक्ति परिवार के साथ सुनिश्चित करता हूँ और मानता भी हूँ। और जो वैकेंसी है, वैकेंसी है जो कॉमर्स की है, बात उसके बियॉन्ड भी अगर करूँ तो आपको ये जो स्टेज मिल रहा है पूरे जयपुर में, उसके आधार पे मैं आपकी सफलता को और अच्छा मानता हूँ। धन्यवाद।
काफी देर से साहिल सर भी बोलने का इंतजार कर रहे हैं। साहिल जी प्लीज, ऐसा ना समझे कि मुझे सबसे लास्ट में बुलाया गया है, ये मेरा प्यार है।
सबसे पहले तो मैं माँ वीणा पाणी को नमन करता हूँ और जो मेरे शिक्षा जगत के जो विद्वान हैं इनको मैं सादर प्रणाम करता हूँ। और यहाँ विराजमान सभी जो आने वाले भविष्य के जो सितारे हैं उनको मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैंने एक चीज़ महसूस करी है काफ़ी देर से, मेरे सभी साथीगणों ने आप लोगों में ऊर्जा का संचार तो इतनी मात्रा में भर दिया है कि मेरे हिसाब से बेरोज़गारी कहीं दूर दूर भी नज़र नहीं आएगी। परंतु मेरा मानना ये ऐसा है, अगर जीवन में हंसी खुशी नहीं हो और चेहरे पे मुस्कुराहट नहीं हो तो मेरे हिसाब से शायद उपलब्धि का कोई महत्व नहीं है। तो आप लोग जीवन में एक तो हंसी खुशी को पहले लाओ, क्योंकि अगर मुस्कुराएंगे नहीं तो मान लो जीवन में कितनी बड़ी उपलब्धि हासिल कर लो उसका क्या महत्व है।
आप बहुत खूबसूरत हो आप फूल की तरह, बहुत खूबसूरत हो आप फूल की तरह, खुद को दुनिया की नज़र से बचाया करो। आंखों में काजल लगाना ही काफ़ी नहीं है, गले में नींबू मिर्च भी लटकाया करो। अब जाके लगने लगा है कि ऐसा होने वाला है। अब मुझे थोड़ी सी उम्मीद बढ़ी है कि कहीं ना कहीं खुशी आने वाली है। और ये वाकई में सही है। मैंने कई बार ऐसे ऐसे शिक्षार्थी देखे हैं जो इतने दुखी होके हम आ जाते हैं। कई बार तो महिलाओं का जो जीवन अब बड़ा संकट वाला है, वो इसलिए कहना पड़ता है मुझे सारी बातें क्योंकि ससुराल पक्ष में बच्चों का जीवन, पति की जीवन भर की ताने बाने, सास ससुर की बातें, सामाजिक दर्पण का तमाम विडंबनाओं से ग्रसित होने के बाद यहाँ आकर भी मुरझाए से बैठते हैं, तो शायद कितनी तकलीफ होती होगी। और मेरा जीवन में एक ही विश्वास है, हमारे पढ़ाने से आपको सफलता मिले या न मिले, बेरोजगारी के सपने आने बंद हो जाएंगे, बस इतना ज़रूर कहूँगा। और एक दिन ऐसा होकर रहेगा। और ताली शायद इतनी बढ़िया टीम है आदरणीय कृष्ण जी सर के निर्देशन में, और आप लोगों की तालियां वाकई में बेहद कमज़ोर है, इसके लिए भी हम आभारी आपके। एक बार जोरदार ताली बजाए आप लोग। जीवन में कभी सुख दुख तो कभी खुशी गम होता है, जीवन में कभी सुख दुख तो कभी खुशी गम होता है, और ताली वे लोग बजाते जिनके हाथों में दम होता है। धन्यवाद।
तो अभी मैं इनसे थोड़ी बात कर लेता हूँ, आप सभी ने कर ही ली है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। इसकी आवाज़ नहीं आ रही क्या? कौन है? थोड़ी आवाज़ बढ़ा दे भाई इसकी, थोड़ी सी बढ़ा दे। बढ़ा दी क्या? और बढ़ा।
रिलैक्स हो जाओ, मैं कोई ना तो पढ़ाता हूँ, है ना, ना कोई और बात है, है ना। एक तो मैं एक बार फिर से धन्यवाद देना चाहूँगा आपका कि आपने सभी गुरुजनों को बहुत शांति से सुना, उनका भी हौसला बढ़ाया और खुद का भी बढ़ाया, ठीक है। देखो अभी तक तो सारी मार्केटिंग हो रही थी, है ना, क्या कि आपकी हम उम्र का हूँ, शकल से बड़ा दिखता हूँ, मेरी उम्र तीस एक साल है, हाँ, आकार अदरक की तरह हो रहा है, ठीक है, समझे आप लोग। आपकी हम उम्र हूँ, आपके दर्द जानता हूँ, है ना। मैं भी इस Jaipur शहर में एक अधिकारी बनने आया था, अधिकारी तो नहीं बन पाया, लेकिन पहले जब हम कोचिंग करते थे तो एक कोचिंग लाल कोठी चलती थी, तो मैं और मेरा एक दोस्त बैठे बैठे क्या चाय पी रहे थे। मैंने कहा कितनी बेरोजगारी है, है ना, और कहीं सही दिशा नहीं मिल रही, तो हमने एक सही दिशा में प्रयास किया, ये हमें लगता है, क्योंकि अपन सभी लोग गांव से हैं, हाँ या ना, और अपनी माँ को डाकण कोई नहीं बताता है, बताता है? अरे हाँ या ना, नहीं बताते ना, तो हम अपनी बुराई कभी नहीं करेंगे। लेकिन एक बार मैं एक कंपनी में गया था, वहाँ एक लिख रखा था बहुत अच्छा डायलॉग, हमारी अच्छाई बाहर बताएं और हमारी कमी हमें बताएं, जिससे हम सुधार सकें। देखो गलती इंसान से होती है, मैं भी एक इंसान हूं, कई बार ऊपर नीचे चीजें हो जाती हैं, लेकिन इतना दावा करता हूं, जो टीम आज आपको बता दी, ठीक है, मैं आपको कोर्स बताऊंगा चार महीने में, क्योंकि ये आप लोगों की एक सोच है कि जैसे ही आपको पांच महीने बता देते हैं, यहाँ सब लगभग फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की तैयारी करने वाले बैठे हैं, कुछ दो चार विद्यार्थी रीट के हैं, बाकी सब ये आप सौ एक सौ दस के आसपास बैठे हैं। तो मेरे हिसाब से सब फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की तैयारी करने वाले हैं। मैं लिख के दे दूं और आपको पता है सिलेबस इतना भारी भरकम है कि पांच महीने से पहले कोर्स नहीं हो सकता, ठीक है। तो आप लोगों को जैसे हम पांच महीने बोलते हैं ना, तो आपको ऐसा लगता है कि मेरा एक लाख तो खर्चा ही हो गया पीजी का। फीस से नहीं घबराते हो तुम लोग और परेशान हमें करते हो कि जी हॉस्टल में आठ हजार और आप हमसे पच्चीस हजार रुपये फीस ले रहे हो फर्स्ट ग्रेड की। भाई मैं जितना तू रहने आया है या बहन जितने तू रहने आई है उससे कम पैसे ले रहा हूं। आपका प्राथमिक काम है पढ़ना, आप उसमें कटौती कर रहे हो। पांच महीने से पहले आप अपनी आत्मा पे हाथ रख के पूछो कि कोर्स हो सकता है क्या। कोर्स तो हो जाएगा दो महीने में भी, लेकिन फिर एग्जाम में प्रश्न नहीं मिलेंगे, फिर गुरुजियों की शेरो शायरी याद आएंगी। कोर्स तो हो जाता है, नोट्स बांट के करवा देंगे।
मैं कभी भी अपनी प्रशंसा नहीं करता। देखो, अपन सब हिंदू धर्म से हैं, कोई हो सकता है मुस्लिम धर्म से हो, कोई किसी और से हो, अपना सबका एक इष्ट देवता होता है, होता है कि नहीं होता? कुल देवता जिसको आप बोलते हो। अरे हाँ या ना, बोल नहीं रहे हो यार, मैं मैं बोले जा रहा हूं। आपकी कसम, मैंने सुबह से पानी पिया, खाना मैंने भी नहीं खाया है। तो मुझे पता है आपके पीजी में खाना स्टार्ट हो गया, जिनके पास पीजी है और जिनके रूम है उनको बनाने की व्यवस्था शुरू हो गई है, है ना। तो लास्ट पंद्रह से बीस मिनट, ठीक है। अपना एक इष्ट देवता होता है, सभी गुरुजन अच्छा पढ़ाते हैं, सभी कोचिंग वाले अच्छा पढ़ाते हैं, बशर्ते अपन उनके साथ कितनी मेहनत कर रहे हैं। हमारे हाथ में ऐसा कोई जादू होता तो मैं कहीं अधिकारी बन जाता है पानी की बोतल में कुछ मिला के। अरे हाँ या ना, हम एक अच्छी कोशिश कर सकते हैं तुम्हारे साथ। और एक हिंदी मूवी में गाना भी है, आपने सुना हो तो पता नहीं आप सुनते हो कि नहीं सुनते हो, कि तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूं मैं, है ना। हम आपके साथ एक अच्छी मेहनत कर सकते हैं, एक अच्छे गाइड के रूप में काम कर सकते हैं। सभी गुरुजियों ने बहुत काम की बातें बताई, ठीक है, रोज बताएंगे, लेकिन रोज उनको बताएंगे जो हम पे विश्वास करेंगे। मैं आज चैलेंज के साथ कह रहा हूं कि आज के दिन जयपुर में अगर मेरे से कहीं बेहतरीन टीम हो तो आपका वहां स्वागत है, मैं आपके साथ चलने को तैयार हूं। लेकिन ये एक विश्वास का विषय है और बजरंग बली मैं हूं नहीं कि सीना चीर के दिखा दूं श्री राम यहां बसते हैं। अरे दिखा सकता हूं क्या? क्योंकि विश्वास पे दुनिया कायम है और विश्वास हमें करना पड़ेगा। मैं ये कहता हूं कि आप हमारी बातों में बिल्कुल भी ना आए, क्योंकि मैंने थोड़ी देर पहले क्या कहा था कि अपनी माँ को डाकण कोई नहीं बताता है। आप जो लोग पढ़ के गए हैं उनसे पूछें, एक शिकायत बताएंगे छोटी सी जो मैं आपको कह चुका कि हम कोर्स का नाम काउंटर पे क्या लेते हैं कि साढ़े तीन से चार महीने में हो जाएगा, लेकिन वो कोर्स होता है पांच से छह महीने में। क्योंकि जब टीचर यहां पढ़ाता है तो वो, मैं ये कहता हूं सर कि पर्सन सारे यहां से आने चाहिए, चाहे टाइम चालीस घंटे की बजाय पचास घंटे ले लो, तो फिर टाइम बढ़ता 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 चला जाता है। इसमें मेरी गलती नहीं है, इसमें विद्यार्थी आपको कह देंगे जो बाहर मिलेंगे, टीम एक नंबर है, पढ़ाते बहुत अच्छा, लेकिन चार महीने का नाम लेके छह महीने बुलाते हैं। पहले बता रहा हूं मैं, जो हमारी कमी है मैंने पहले आपके सामने रख दी, तो वो मेरी मजबूरी है। चार महीने में भी करा देंगे। देखो तुम इस रूम में बैठोगे, फीस दोगे, मैं चार महीने में आपको फ्री करूंगा और नए बच्चे आएंगे, मेरे तो पैसे आएंगे, हाँ या ना? लेकिन हमारा टारगेट पैसा कमाना नहीं है। है कहीं ना कहीं से आपके पैसे से हमारा घर भी चलता है, क्योंकि आर्थिक युग भी है। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि मैं सेवा ही कर रहा हूं यहां, लेकिन उसके साथ ये कि लोगों का तो ये टारगेट है कि भीड़ बुला लो, भीड़ बुला लो। मेरा एक हमेशा सिद्धांत रहा कि एक विद्यार्थी सफल होगा तो उससे गांव में दस लोग पूछते हैं तूने कहां से पढ़ाई की थी, तो मैं तो एक को पास करा दूंगा तो दस अपने आप आ जाएंगे। तो मेरा ध्यान उन लोगों पे रहता है कौन कौन पास होगा। ऐसा नहीं कि उनका कोई सेक्शन अलग से बांट देते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी मेरा दिमाग काम नहीं करता, मेरे पास संसाधन नहीं है, मैं तो गरीब हूं, है ना। ये अपने मन में है कि मैं गरीब हूं। इस क्लास में लगभग दो सौ की कैपेसिटी है, सबको वही गुरुजी पढ़ाने आएंगे। पास होंगे दो सौ में से पचास, ये अधिकतम रेशियो है। कई कोचिंग वाले कहते हैं कि हम दो सौ में से ढाई सौ पास करा देंगे। बोले वो कैसे? बोले दो सौ तो यहाँ पढ़ रहे हैं और पचास हमारे नोट्सों से पढ़ेंगे। ये एक सात्विक सत्य है कि रिजल्ट बीस से पच्चीस परसेंट ही रहता है। ये कड़ा सत्य है, इसको आप दिल में बैठा लो। और वो बीस से पच्चीस परसेंट रिजल्ट वो है कि अगर वो कोचिंग नहीं करेंगे तो भी पास होंगे। वो अपनी एक रेगुलरिटी के लिए कोचिंग करने आते हैं। मानते हो कि नहीं ये बात? तो फिर इन संसाधनों का रोना क्यों रोते हैं अपन कि मेरे पास संसाधन नहीं है? उपयुक्त संसाधनों से काम चलाओ। इस क्लास में जो पच्चीस परसेंट रिजल्ट आएंगे, जो पचास साठ विद्यार्थी पास होंगे, वो वो हैं जो घर जाके मेहनत करेंगे। उनको कोई अलग से टीचर पढ़ाने थोड़ी आएगा। आधे तो मेरे भाई बहन ऐसे हैं, बैग को यहाँ से ले गए, ऐसे कैसे पैक रख दिया, कल उठा के लाना है, पढ़ के जाना है। ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। हम बेसिकली वहां से पढ़ाते हैं, जैसे डॉक्टर लक्की मैडम है, एस एस यादव सर की माताजी आज बीमार थी इसलिए आ नहीं पाए, ठीक है। S S Yadav sir education management वाला पार्ट लेंगे, लक्की मैडम साइकोलॉजी वाला पार्ट लेगी। आप कहीं भी देखना, मैडम की अभी हिंदी ग्रंथ अकादमी से किताब आई है, सब जो पढ़ाने वाले हैं वो लगभग लगभग सिलेक्टेड लोग हैं और सफलता ही सफल होने के राज बता सकते हैं कि सफलता कैसे ली जा सकती है। एक दिन में गुरुजी ने कहा कि कुछ पढ़ाएं क्या? मैंने कहा कि एक दिन में ना तो ये चेक कर सकते कि अपन कैसा पढ़ाते हैं, कर सकते हो क्या? मैं यहां खड़े होकर एक दावा कर रहा हूं, वैसे हम फीस तीसरे दिन ले लेते हैं, पहले पांच सौ रुपये से रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, दो दिन डेमो देते हैं क्योंकि डेमो की तुम्हें आदत पड़ी हुई है, तीसरे दिन फीस ले लूंगा पूरी, ठीक है। फिर भी अगर बीस दिन तक ये लगे कि हमने गलत जगह एडमिशन ले लिया तो मेरे केबिन में आना, कोई रोक टोक नहीं, लोगों की तरह नहीं बाउंसर खड़े रहते हैं ना, सीधे आना, गुरुजी मेरे समझ में नहीं आई और मेरे को एक कमी और बता के जाना क्या समझ में नहीं आया जिससे मैं आगे सुधार कर सकूं। बीस दिन तक तो मैं जिम्मेदार हूं, बीस दिन में तो समझ जाओगे हम कैसा पढ़ाते हैं, इतना तो मौका खूब होता है, हाँ या ना? तो जहां भी पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, क्योंकि बजट में जब भी आप कल एक फेसबुक पर व्हाट्सएप पे कटिंग चल रही थी, फर्स्ट ग्रेड की चौवालीस सौ चौवालीस पदों पे भर्ती, सेकंड ग्रेड की बारह सौ पदों पे दिखा रखी थी, इससे डबल भर्ती आएंगी, मैं कह रहा हूं आपसे, वादा कर रहा हूं। अभी भर्तियां बढ़ के आएंगी, ये तो अभी इसलिए दिखाई है कि अभी पूरा डीपीसी भी हुई, नई स्कूल भी क्रमोन्नत करेंगे, ये नई स्कूल भी खोल रहे हैं, तो वैकेंसी डबल ही है। तो अभी से आप तैयारी में जुट जाओगे तो पाँच छह महीने आपको तैयारी में चाहिए चाहिए। स्टूडेंट हमेशा ये सोचता है कि एग्जाम डेट आगे बढ़ जाए, क्यों? क्योंकि उसकी तैयारी नहीं होती। तो आज आप पहले दिन से आए हो, मुझे इतना विश्वास नहीं था कि आप इतनी संख्या में आ जाओगे। मैं घर से सोच के आया था तीस चालीस ही आएंगे, है ना, लेकिन आप उम्मीदों से ज़्यादा आ गए, ये मेरे लिए खुशी की बात भी। और हमारी टीम में भी आज जोश था कि जैसे एक सेशन काल होता है ना, अभी रीट के बाद में एक नया सेशन चला है ये, तो उन्होंने कहा कि आज हम अग्रणी अग्रणी कॉलम में खड़े हैं, आगे आगे खड़े हैं, तो आगे भी आगे रहेंगे। किसी से पूछ लेना, अगर टीम के बारे में कोई हल्की बात करे, कोई ये कह दे जिस गुरुजी का नाम दिया था और पढ़ा कोई दूसरा रहा है, तो आप कहीं भी एडमिशन ले लेना। मैंने जो मोटी मोटी कमजोरी थी वो आपको बता दी, तो उसमें मैं थोड़ी सी माफी चाहूंगा और उसके लिए आप भी थोड़े से तैयार रहें, क्योंकि सिलेबस इतना लंबा है। ठीक है, कल से अपने बैच स्टार्ट है, मैं टाइमिंग बता दूं, आपको बोलने का पूरा मौका दूंगा। ठीक है, कोई किसी को किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना हो तो आपके लिए दस मिनट का एक प्रश्न काल रहेगा, उसमें आप पूछ सकते हैं। उससे पहले मैं थोड़ी सी जानकारी दे दूं आपको। फर्स्ट ग्रेड का फर्स्ट ग्रेड का जो फर्स्ट पेपर है वो कल से नया बैच स्टार्ट होगा, टाइमिंग रहेगा बारह से चार। अब कुछ लोग कहेंगे गुरुजी सुबह का शुरू नहीं होगा, है ना। मैं अच्छा विद्यार्थी उसी को मानता हूं जो शाम का बैच ज्वाइन करता है, उसका एक कारण है। सुबह जो आप सुनते आए हो आज तक कि सुबह पढ़ाई का माहौल अच्छा रहता है, है ना। सुबह आप रूम पे बैठ के पढ़ो, जो ये वो सोने वाला टाइम है ना आपका रूम का खाना खाने के बाद, वो मैं आपका एंगेज कर रहा हूं यहाँ, जो आपकी सही दिशा में ऊर्जा लग सके। बारह से चार फर्स्ट पेपर स्टार्ट होगा। सब्जेक्ट में हम geography, history, polity, हिंदी और इंग्लिश ये बैच स्टार्ट कर रहे हैं। इनका टाइमिंग है वो सवा चार से सात बजे तक का रहेगा। फीस की बात करूं तो फर्स्ट पेपर की जो फीस है वो हमारी है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, जिसके साथ साइकोलॉजी इंक्लूड है, ठीक है। सेकंड पेपर में साइकोलॉजी नहीं पढ़ाई जाएगी। इसकी जो फीस है वो सोलह हज़ार रुपये है। अगर कोई दोनों करना चाहता है तो फीस है पच्चीस हज़ार रुपये, ठीक है। टाइम मैंने बता दिया, फीस मैंने बता दी। पाँच सौ रुपये में पहले रजिस्ट्रेशन होगा, दो दिन आप डेमो लेके देख सकते हो, अगर समझ में आए तो तीसरे दिन फीस डिपॉजिट करवा देना, अन्यथा अपने पाँच सौ रुपये बाइज्जत लेके जाना और एक कमी बता के जाना कि हमें ये कमी है जिससे हम उसको सुधार सकें, ठीक है। कुछ टेक्निकल समस्याएं हमारे साथ हैं, मैंने पहले बताया था कि जितने भी लोग आपको पढ़ाने आएंगे वो लगभग लगभग गवर्नमेंट lecturer या गवर्नमेंट प्रिंसिपल हैं। हालांकि मेरे को ये बात बोलनी नहीं चाहिए, लाइव क्लास चल रही है, तो ये आप जल्दी ना करें कि सर ये क्लास अभी लगा दो, ये बाद में लगा दो, क्योंकि गुरुजियों के पास जब छुट्टी होगी तो उपलब्ध टाइम दे पाएंगे अपने को। उससे पहले आपकी क्लासें चलती रहेंगी, तो उसके लिए आप मेरे को छेड़छाड़ ना करें, क्योंकि ये आदत हो जाती है। तो मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, क्योंकि जब अपन एक बस में सफ़र करते हैं तो अपन ने जैसे मान लो बै रोड से चले या भरतपुर से चले या गंगानगर से चले, जयपुर की टिकट ले ली, अपन कभी ड्राइवर को नहीं पूछते कि स्पीड बढ़ा, ब्रेक मारने, कम करनी है कि ज़्यादा करनी है। हमें यह है कि बस में बैठ गए, टिकट ले ली, अपने को मंजिल तक पहुंचा देगा, है ना। तो आपको मंजिल तक पहुंचा दिया जाएगा, हालांकि आप मैनेजमेंट में दखलंदाजी ना करें, ठीक है, क्योंकि मजबूरी मैंने बता दी है, ठीक है। फर्स्ट ग्रेड वालों की क्लियर। सेकंड ग्रेड जीके का जो बैच है फर्स्ट पेपर, वो सुबह आठ से बारह रहेगा, फीस दस हज़ार रुपये रहेगी। सब्जेक्ट अभी हम तीन ही चला रहे हैं, हिंदी, एसएसटी और इंग्लिश। इसकी फीस चौदह हज़ार रुपये है। दोनों अगर कोई करते हैं तो फीस बीस हज़ार रुपये है।
ठीक है, अभी इसका फर्स्ट पेपर ही चला रहे हैं अपन लोग। सब्जेक्ट है वो अगले बुधवार से, यानी उन्नीस बीस बाईस तारीख से, बाईस तारीख से हम इसका सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, हिंदी, एसएसटी और इंग्लिश। ठीक है, सेम प्रोसेस है, पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस। रीट वालों के लिए फाउंडेशन बैच कल सुबह आठ बजे से ही चलेगा। जो फीस है वो फाउंडेशन बैच की फर्स्ट लेवल की तो रहेगी बीस हज़ार रुपये और सेकंड लेवल की बाईस हज़ार रुपये रहेगी। टाइमिंग आठ से बारह है। मैंने फीस बता दी है, बैच बता दिया। अब अगर आपका किसी को इससे संबंधित, किसी गुरुजी से संबंधित, किसी फैकल्टी से संबंधित कोई बात पूछनी हो पूछ सकते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे अपन। बेझिझक होके पूछो, मन में कोई शंका नहीं होनी चाहिए। सर आप बैठ जाओ ना, आप क्यों खड़े हैं प्लीज। ये सोच रहे हैं कि ये बोलेंगे, हाँ मैं समझ गया आप माइक देने के लिए खड़े हुए हैं, लेकिन ये ये सोच रहे हैं कि गुरुजी कुछ बोल रहे हैं। किसी का कोई प्रश्न नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है? कुछ ही नहीं है, क्यों? हाँ जी सर। सर मैं मैथ नहीं पढ़ाता हूँ, अपन वो ही सब्जेक्ट पढ़ाते हैं जो अपने हाथ में होते हैं, जिनकी अपने पास एक अच्छी टीम होती है। ठीक है, इसलिए जिसमें अपना अच्छा हाथ नहीं है अपन नहीं चलाते हैं। मैथ के लिए आप कहीं और देखें प्लीज, जीके के लिए मैं सर्वश्रेष्ठ हूं अभी तो। आगे पूछ रहे हैं? हाँ मैडम, सब्जेक्ट क्या है? हिस्ट्री कल से स्टार्ट है। मैंने सेकंड ग्रेड के लिए बताया कि ये अपने बाईस तारीख से स्टार्ट है, बाकी सभी अपने।
चालू है।
हाँ तो सवा चार बजे आओ आप सेकंड पेपर के लिए। ऐसा कोई जरूरी नहीं कि आप जो फर्स्ट पेपर करो तो सेकंड नहीं कर सकते, अकेले सेकंड भी कर सकते हैं। बिल्कुल नया बैच है सर। संस्कृत की किसके लिए? सेकंड ग्रेड के लिए। आप मेरे से बाहर पता कर लेना, सेकंड ग्रेड का बैच नहीं चलाएंगे अपन, संस्कृत का सिर्फ ये। देखो रिजल्ट वहां से आता है। देखो मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, जिसमें अपन बेस्ट है वही करना चाहिए, किसी की लाइफ के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। तो जो अच्छे गुरुजी हैं बाजार में उनसे पढ़ो आप। हालांकि सेकंड ग्रेड में मेरी गुरुजी से बात हो रखी है, तो चंद्रभान जी आए थे, खुद वो lecturer हैं, तो हो सकता है हम बैच चला दें। तो अभी आप बाईस तारीख तक होल्ड रहे हैं एक बार।
अपन राजस्थान के निवासी हैं, अरे इसको बंद करना। अपन राजस्थान के निवासी हैं, यहाँ अकाल, मानसून और आरपीएससी का एग्जाम कब हो जाए किसी को ही नहीं पता है। पता है क्या? है कोई श्योरिटी? सर मेरे पास वो अक्षय कुमार वाला आइडिया नहीं कि एक आइडिया जो बदल दे आपकी दुनिया। मैं कुछ भी नहीं कहूंगा, हालांकि एग्जाम शायद सात आठ महीने के आसपास करवा देंगे, ऐसी संभावना है। बाकी आगे मैं कुछ बोलूंगा नहीं, लाइव क्लासें चल रही हैं, वो तो आवाज तो जाएगी।
हाँ सर, ये फर्स्ट ग्रेड हिस्ट्री का कब से चलेगा बैच?
जी सर, कल से ही चलेगा सर।
कल से ही।
जी सर।
तो इसका टाइम आपने चार से सात बताया है, तो महीने भर बाद ये नहीं हो कि आप उसको बारह से चार कर दो।
जी सर, चार से सात ही चलेगा सर।
तो हम भी क्या है, अध्यापक हैं।
संडे, संडे वाले दिन, एक मिनट सर, संडे वाले दिन विशेष क्लासों का प्रावधान रहता है, संडे की छुट्टी नहीं रखता हूँ, वो थोड़ा सा ध्यान रखिए।
हाँ हाँ हाँ। बाकी जब भी अपने पाँच छः महीने क्लासें चलेगी तो यही टाइम रहेगा।
चार से सात ही।
हाँ, तो क्या हम भी स्कूल में पढ़ाते हैं अध्यापक हैं। हाँ।
हाँ फिर अरे सर मैं समझता हूँ, इसलिए शाम का टाइम रखा है। बारह से चार ही तो है इवनिंग, तो बारह बजे से तो इवनिंग हो जाती है। तो मैडम आप दोनों एक साथ कैसे पढ़ेंगे? भाई दोनों तो एक साथ नहीं पढ़ सकते ना, सवा चार से सात तो सब्जेक्ट स्टार्ट हो गया। और किसी का geography फर्स्ट ग्रेड कल सवा चार बजे से सर, संभव नहीं है। मैंने क्या कहा, जो पढ़ाने आ रहे हैं वो तो स्कूलों का टाइम अभी चेंज हो जाएगा। और अगर वैकेंसी जल्दी आ गई, अब की बार उम्मीद है कि अपन फर्स्ट ग्रेड में सबसे ज़्यादा विद्यार्थी पिछली बार भी पढ़ाए थे, अब की बार भी पढ़ाएंगे, तो हो सकता चल जाए, लेकिन अभी तो एक महीने तो शायद नहीं चलेगा सर। और किसी का कोई प्रश्न नहीं है? मैंने कहा बीस मिनट तो लूंगा, अभी तो तीन मिनट बाकी है मेरे पास। हम्म, अब सुने, फीस एक बार ले ली जाएगी आपसे, बीस दिन तक की मैं जिम्मेदारी दे रहा हूं, यहां खड़ा होके आपसे ये नहीं पूछा जाएगा क्यों लेके जा रहे हो, ठीक है, लेकिन आपको ये बताना होगा कि क्यों लेके जा रहे हैं, मैं नहीं पूछूंगा भाई। हमें कमी, जो कोई कमी हो सुधारें तो क्या ना, ठीक है। बीस दिन के बाद में अगर आप फीस रिफंड मांगेंगे तो शायद मुश्किल है, क्योंकि बीस दिन में आप सब लोगों को देख लेंगे, यहाँ का कल्चर भी आपको समझ में आ जाएगा। यूनिट वाइज टेस्ट रहेंगे आप लोगों के, जैसे राजस्थान भूगोल एक यूनिट है तो उसके तीन से चार टेस्ट रह सकते हैं। जैसे राजस्थान हिस्ट्री का पोर्शन है उसके सात से आठ टेस्ट रह सकते हैं, यूनिट वाइज टेस्ट रहेंगे, ठीक है। उसके बाद में जैसे ही एग्जाम डेट आ जाती है, सुन रहे हो मेरी बात, एग्जाम डेट आते ही अपन टेस्ट सीरीज शुरू करते हैं, जो 15 से 20 के बीच में आपकी टेस्ट सीरीज रहेंगी, जो इसी फीस में इंक्लूड हैं। कोचिंग की तरफ से नोट्स दिए जाएंगे, ऑनलाइन ऐप दिया जाएगा जो एग्जाम तक चलता रहेगा, ठीक है। और एक बैग भी आजकल एक नया प्रचलन चल गया, वैसे मैं देता नहीं था, लेकिन लोगों ने कहा सर बैग क्यों नहीं देते हो, तो इससे तो हमारा प्रचार होता है, लेकिन पहले मैं इसको नहीं मानता था। फिर लोगों ने कहा सर एक बैग तो दे दिया करो, तो मैंने कहा चलो आप बैग लेने आए तो बैग भी दे देते हैं, है ना। यानी कि स्टूडेंट, दूसरी बात, आज आप काउंटर पे जाते हो या क्लास में बैठे हो, आज आप मेरे से एक बात पूछेंगे कि सर आप टेस्ट तो लोगे ना, मैं आज आपको वादे के साथ कह रहा हूं कि इतने टेस्ट लूंगा कि तुम देने नहीं आओगे, लेकिन तुम देने आ जाना। यानी जब मैं क्लास में जब टेस्ट लेता हूं तो लगभग 200 विद्यार्थी बैठे रहते हैं, समझ रहे हो मेरी बात। और जब वो धीरे धीरे टेस्टों की प्रक्रिया शुरू होती है ना, जब उस क्लास में 50 बच्चे, 60 बच्चे, 70 बच्चे, देखो हर टीचर 100% देने की कोशिश करता है लेकिन नहीं दे पाता है, समझ रहे हो मेरी बात को। तो जो क्लास में थोड़ा बहुत जो मैटर छूट जाता है तो टीचर ही उसको पेपर को तैयार करता है, तो वहां वो परसेंट डाल देते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि आपकी कोई भी कमजोरी ना बचे, ठीक है। फिर भी अगर आप नहीं समझो तो आपकी इच्छा है, ठीक है। मेरी इच्छा तो नहीं है, लेकिन आप बाजार का ट्रेंड चल रहा देना पड़ेगा। उसका कारण बता देता हूं आपको। जिस दिन ऑनलाइन कोर्स दे दिया, और मान लो क्लास अपनी जिसका सुबह 7 बजे से है, सुनना मेरी बात, एक छोटी सी बात सुनना, मैं ऑनलाइन की थोड़ी कटाक्ष कर रहा हूं। तो आदमी सोचता है यार आज नींद नहीं खुल रही, रूम पे बैठ के ही देख लेता हूं कि क्लास रूम से डायरेक्ट लाइव तो आ ही रही है। तो उससे आदमी क्या कि ऑफलाइन क्लासों से कट जाता है। देखो सर, ये जो देश है ये मूर्ति पूजा का देश है, मानते हो कि नहीं मानते? खाटू श्याम जी की आरती रोज मोबाइल पे यूट्यूब पे आती है, लेकिन लोग दर्शन करने जाते हैं ना। ऑनलाइन से मैं ज़्यादा नहीं कर रहा, अपन एक फीस का रेशियो लेके चलते हैं, फीस कम है। मैंने एक नया ट्रेंड देखा, लाइब्रेरी है ना, लाइब्रेरी भी चल गई Jaipur में, हर गली में 10 लाइब्रेरी हैं। आप कोई झालावाड़ से आए, कोई भरतपुर से आए, कोई कोटा से आए, कोई भरतपुर बहरोड से आए, कोई गंगानगर से आए, आपने एक 6000 का रूम लिया या पीजी लिया। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, बहुत प्रैक्टिकली बात है। एक रूम में कितने कोने होते हैं? चलो बहुत अच्छी बात है, एक बार मैंने सीईटी के बैच में पूछ लिया तो उन्होंने गिनने शुरू कर दिए। तो 4 रूम हैं, एक रूम में कितने लोग रहते हैं? 2 या 3। 3 कोनों में अलग अलग कुर्सी लग जाए तो मेरे हिसाब से पढ़ने में कोई समस्या नहीं है। अब मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। लाइब्रेरी में आप बैठ के पढ़ रहे हो, 100 सीट तो कम से कम एक लाइब्रेरी में रहती है, हाँ या ना?
तो उधर से कोई आएगा कोई जाएगा, आपका आधा सा ध्यान तो गेट पे लगा रहता है। मानते हो कि नहीं मानते हो? आधे से एक नेट चलाने जाते हैं, और मेरे जैसे जो गरीब हैं वो ये सोचते हैं गर्मी का दौर आ रहा है, लाइब्रेरी में एसी मिल जाएगी तो मेरे आठ सौ रुपये का बिल बच जाएगा, आठ सौ तो उधर भी देने ही है। मानते हो कि नहीं मानते हो? जब तुम घर से दो सौ किलोमीटर यहां चल के आ गए, फिर समझ रहे हो आप? लेकिन एक ट्रेंड है बाजार में, ऐसे एक लाइव का भी ट्रेंड चल रहा है। बाकी सर मैं नहीं मानता, जैसे हम भी मूवी वूवी देखने के शौकीन होते हैं, तो जैसे मैंने ऊट, नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम का सब वो सब्सक्रिप्शन ले रखे हैं, लेकिन आज तक मैंने एक घंटे ज़्यादा कोई मूवी नहीं देखी। तो मैं ऑनलाइन ही कटाक्ष नहीं कर रहा, कह रहे हैं सर ऑनलाइन की क्लास के बारे में मत बताओ, बहुत सारे कह रहे हैं। आज अपन जो बातें यहाँ देखो ना, तो सर कोई क्लास में बातें बता सकते हो ऑनलाइन में, आप भी समझते हो, क्योंकि हजारों की संख्या में स्टूडेंट रहते हैं। ऑनलाइन का विरोध नहीं कर रहा, एक लॉकडाउन में माध्यम आया था कि पढ़ने का, बाकी ऑनलाइन भी अच्छा ही है मानो तो। है, है किसी का कोई प्रश्न नहीं है तो जाओगे? हैं? एक छोटी सी बात मेरी ध्यान से सुनना, मैं फिर कह रहा हूं। हाँ भाई साहब बोलो ना प्लीज। मैंने क्या कहा, एक लठ लाना और मेरा माथा फोड़ जाना, जिससे औरों के साथ धोखा नहीं हो। भाई तेरे साथ धोखा हो गया तो दूसरों के साथ क्यों होना दे, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। खत्म कर दुकान किसी बात को, टंटाई खत्म कर यार। और कोई बात? अकाउंटेंट के लिए सर अभी बैच स्टार्ट करेंगे, क्योंकि देखो अभी आप एक ले हो, बाकी बैच स्टार्ट करेंगे। आपके नंबर हमने लिख रखे हैं, आपको सूचना दे देंगे। आप जीके के पेपर में आना चाहो कल से आ जाओ। हाँ मैं वही तो कह रहा हूँ, सेकंड पेपर के लिए हमने आपके नंबर नोट इसीलिए करवाए थे बाहर। अब आप लोगों के लिए मैंने एक किताब की व्यवस्था कर रखी है। जैसे आप बाहर जाओगे तीन लोग मिलेंगे आपको, एक फर्स्ट ग्रेड का, एक सेकंड ग्रेड का, एक थर्ड ग्रेड का। तो सीढ़ियों से बाहर जाओगे वो आपको एक साइकोलॉजी किताब देंगे, जो मैंने वादा किया था वो तो देना ही, ठीक है। तो मैं लास्ट में अपनी बात खत्म कर रहा हूं। सफलता किस्मत से नहीं मिलती, मेहनत से मिलती है। फूल यूं ही नहीं खिला करते, बीज को दफन होना पड़ता है। समझ रहे हो? हम आपके साथ एक अच्छी कोशिश करेंगे, ये मैं आशा करता हूं और मैं पूर्ण विश्वास दिला रहा हूं और आपको भी विश्वास दिला रहा हूं कि मैं आपके विश्वास पे खरा उतरूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Geography के जो विद्यार्थी हैं, एक सेकंड के लिए, जो geography सब्जेक्ट के जो विद्यार्थी हैं वो दस मिनट के लिए यहीं बैठे रहें, बाकी लोग आराम से खाना खा सकते हैं, हम भी खाना खाएंगे।